ओके बच्चों, very welcome to all of you. आइए फटाफट हम लोग हैं लेक्चर नंबर 14 के ऊपर। आज का एक नया टॉपिक चालू करना है, आपको याद होगा तो यहां तक का मैं सबसे पहले आपको फटाफट रिवीजन करवा देता हूं और रिवीजन करवाने के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले वापस से असेसमेंट के चार्ट के ऊपर जाइए। असेसमेंट के चार्ट से हमें रिवीजन करना होगा। घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही सबसे पहले सेल्फ असेसमेंट टैक्स भरा जाएगा। सेल्फ असेसमेंट टैक्स भरने के बाद क्या करना होगा, रिटर्न ऑफ इनकम भरना होगा। रिटर्न ऑफ इनकम के बाद होगा समरी असेसमेंट, जो होगा 143(1, जहां पे arithmetical error, incorrect claim, disallowance of losses, disallowance of deduction if return is filed after the due date and audit expenses जो मेंशन होंगे ऑडिट रिपोर्ट के अंदर में, वो चीज आपको क्या करनी होगी, डिसअलाउ करके आपका टोटल इनकम या लॉस कंप्यूट करना होगा। यस और नो। समरी असेसमेंट के बाद एओ डिसाइड करेगा असेसमेंट करना है या नहीं करना है। अगर उसको असेसमेंट करना है तो अब उसको चाहिए रहेगा डॉक्यूमेंटेशन, या कुछ लोगों से वो रिटर्न फाइलिंग करवाएगा। जिनसे वो रिटर्न फाइलिंग करवाएगा उनको एक नोटिस देगा 142(1) 1, और कुछ लोगों से इंफॉर्मेशन चाहिए होगी, वो इंफॉर्मेशन आएगी 142(1) 2 के तहत। यस और नो। आगे बढ़ेंगे, ये इंफॉर्मेशन उसे समझ में आई, ये इंफॉर्मेशन उसे समझ में नहीं आई। अगर ये इंफॉर्मेशन उसे समझ में आ गई तो फिर तो असेसमेंट होना है 143(3 के अंदर में। By giving a notice under 143(2 आपको असेसमेंट किया जाएगा, आपकी टोटल इनकम और लॉस कंप्यूट किया जाएगा, अमाउंट पेबल और रिफंड डिटरमाइन ड्यू किया जाएगा। यस और नो। ये तो तब की बातें कर रहे हैं जब हम जिंदगी बहुत हसीन चल रही है, असेसी रिटर्न भर रहा है, सारे कंप्लायंसेस हो रहे हैं। दूसरा सिचुएशन, अगर वो रिटर्न नहीं भरता, एक एक रास्ता उसको रिटर्न भरने का नोटिस आ सकता है, दूसरा रास्ता उसको रिटर्न भरने का नोटिस नहीं आ सकता। लेट्स से अगर पहला रास्ता अपनाते हैं हम लोग कि उसको रिटर्न भरने का नोटिस आता है, रिटर्न उसने भरा ठीक है, नहीं भरा तो क्या हो सकता है, बेस्ट जजमेंट असेसमेंट, या डायरेक्टली भी उसका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो सकता है अंडर सेक्शन 144 के अंदर में। 144 के अंदर में इनकम सिर्फ बढ़ती है, इनकम कम नहीं हो सकती। याद आ रहा है आपको? जो भी होगा इसके बाद ऑर्डर निकलेगा और ये होगा demand order under section 156। Demand order finally क्या किया जाएगा, पे किया जाएगा। इसके बाद क्या होता है, अगर आपको एओ का असेसमेंट ऑर्डर पसंद आया बहुत अच्छी बात है, अगर आपको एओ का असेसमेंट ऑर्डर पसंद नहीं आया तो तीन रास्ते हैं न्याय पाने के, appeal, revision, rectification. Yes और नो। पहला है रेक्टिफिकेशन। रेक्टिफिकेशन 154 के अंदर में होता है if there is a mistake apparent from record. अगर मिस्टेक अपीरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है तो किसी भी तरह का इंटीमेशन या किसी भी तरह का ऑर्डर क्या हो सकता है, रेक्टिफाई हो सकता है। यस और नो। रेक्टिफिकेशन 4 साल के अंदर में किया जा सकता है, within 4 years from the end of financial year in which order ought to be rectified was pass. Rectification वो करता है जिसने क्या किया हो, ऑर्डर पास किया हो।
क्या आपको याद है? अच्छा जी, इसके बाद दूसरा था अपील। पहला अपीलेट अथॉरिटी सीआईटी अपील, 30 डेज के अंदर में अप्लाई करना होता है, फॉर्म नंबर 35 के अंदर में अप्लाई करना होता है, और ये एप्लीकेशन करने के बाद सीआईटी अपील क्या करते हैं, अपने डिसीजन देते हैं। 246 ए में अपीलेबल ऑर्डर लिखे हुए हैं, 248 के अंदर में उसका प्रोसीजर एंड मैकेनिज्म लिखा हुआ है, एंड अकॉर्डिंगली 251 के अंदर में इसके पावर्स दिए गए हैं। फिर हम लोगों ने बात करी आईटीएटी जो 252 से लेकर 255 तक के वर्क करता है। 252 में आईटीएटी का कॉन्स्टिट्यूशन दिया है, 253 के अंदर में अपीलेबल ऑर्डर दिए हैं, 254 के अंदर में आईटीएटी के ऑर्डर पासिंग के पावर है, एंड 255 के अंदर में प्रोसीजर होगा कि किस तरीके से आईटीएटी अपना डिसीजन प्रोवाइड करेगी। 260A, 260B, 261 high court and supreme court के अंदर में अपील की बात कही गई है। 268A आपसे बात करता है कि बॉस मॉनेटरी लिमिट डिपार्टमेंट के लिए लागू की जाएगी। ये आपका पूरा अपील था। साथ ही साथ में हमने ये भी देख लिया कि इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 147 से लेके 153 तक के कैसे होता है। 153 एक मेजर सेक्शन था जो हम लोगों ने देखा था, अलग अलग केस में टाइम लिमिट क्या होता है। 153 1 से लेके 153 6 तक के असेसमेंट कंप्लीट करने के अलग अलग टाइम लिमिट दिए थे कि नॉर्मल असेसमेंट में टाइम कितना होगा, सेट असाइड करके अगर फ्रेश असेसमेंट डायरेक्ट की गई है तो टाइम लिमिट कितना होगा, एंड कोर्ट का कोई ऑर्डर आया होगा, हाई कोर्ट का कोई ऑर्डर आया होगा और ऐसे केस में अगर इफेक्ट देना होगा आपको किसी ऑर्डर का तो उसका टाइम लिमिट कितना होगा। यहां तक कि हमने इतनी सारी बातें करी है। आज हम बात करने वाले हैं तीसरे टॉपिक के ऊपर, दैट इज रिवीजन। तीसरा टॉपिक मींस तीसरा grievance redressal mechanism revision, yes और नो। अगर आप मॉड्यूल के अंदर में जाएंगे तो मॉड्यूल के अंदर में आपको अपील और रिवीजन दोनों एक ही टॉपिक मिलेगा। असेसमेंट प्रोसीजर एक टॉपिक मिलेगा जिसमें रेक्टिफिकेशन भी कवर होगा, और मॉड्यूल का एक और टॉपिक आपको मिलेगा अपील एंड रिवीजन। तो ये अपील एंड रिवीजन दोनों साथ साथ में दिए हैं, लेकिन हमने इसे अलग अलग किया हुआ है because of very obvious reason, क्योंकि इनके पावर एंड प्रोसीजर बिल्कुल अलग अलग होते हैं। फाइनेंस एक्ट 2020 के तहत क्या कोई अमेंडमेंट है? आंसर इज नो, ना 263 में ना 264 में। याद दिला देता हूं, रिवीजन दो ही सेक्शन वाला चैप्टर है, इसीलिए आज ही शुरू होकर आज ही खत्म हो जाएगा। 263, 264। इसके पहले आपको समझना होगा ये मैकेनिज्म वर्क कैसे करता है। फाइनेंस एक्ट 20 से कोई अमेंडमेंट नहीं है तो आप यहां पे रिलैक्स हो सकते हैं, इसीलिए आप देखेंगे कि यहां पे सब्जेक्टिवली कोई चेंज नहीं है, यस और नो। अच्छा जी, टॉपिक वर्क कैसे करता है? Let me first start with this chart. Again एक और चार्ट। सर आपको बस इजी करने के लिए हर जगह मैंने चार्ट दिया है, चाहे वो कोई भी मॉड्यूल हो, कहीं पे भी हो, हर जगह आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से आपका वर्किंग होगा। दो सेक्शन है 263, 264। सबसे पहले यहां पे आइए नीचे, ये वाले पार्ट पे चार्ट के 263, 264, यहां आओगे तो आपको समझ जाएगा दो सेक्शन है। 263 क्या होता है? 263 क्या होता है? 263 होता है सुमोटो बाय डिपार्टमेंट। याद रखिएगा असेसी कभी 263 नहीं करेगा, असेसी कभी 263 के लिए अप्लाई नहीं करेगा, असेसी कभी भी 263 के लिए अप्लाई नहीं करेगा। ये सुमोटो बाय डिपार्टमेंट होगा, हमेशा डिपार्टमेंट ही इसे ओपन करेगा और ये हमेशा सुमोटो बाय डिपार्टमेंट ही होगा, डिपार्टमेंट द्वारा ही किया जाएगा, बराबर है। दूसरी बात, यहां इनकम आपकी हमेशा या तो सेम रह सकती है जितनी भी कंफर्म हुई है एओ द्वारा, या हो सकता है ये आपकी इनकम बढ़ा दे, लेकिन आपकी इनकम कम बिल्कुल नहीं की जा सकती। 263 में हमेशा इनकम बढ़ेगी, 263 में हमेशा इनकम बढ़ेगी। तो पहला ये डिपार्टमेंट द्वारा होगा, दूसरा इसमें आपकी इनकम हमेशा क्या किया जाएगा, बढ़ेगी ही। इसका टाइम लिमिट है मैक्सिमम 2 इयर्स। जो रिविजन होना है ये मैक्सिमम 2 इयर्स के अंदर में हो सकता है। मैक्सिमम कितने इयर्स के अंदर में हो सकता है? 2 इयर्स के अंदर में हो सकता है। 263 में जैसे ही आपकी इनकम बढ़ाई, 263 में जैसे ही आपकी इनकम बढ़ाई, अगर आपको इस ऑर्डर को अग्रीव्ड होगा क्या? ऑब्वियसली एसएससी के लिए तो अग्रीव्ड ऑर्डर ही होगा। तो क्या इसके खिलाफ आप कहीं जा सकते हैं क्या? यस, आप जा सकते हैं। सर कहां? आईटीएटी। पर सर आपने तो बोला था कि या तो आप अपील के रास्ते पे जाएंगे या तो आप रिवीजन के रास्ते पे जाएंगे। Yes, first grievance redressal mechanism में वही होगा, या तो आप अपील में जाएंगे या तो रिवीजन में जाएंगे। अपील भी कौन सा? 264, 263 नहीं, कौन सा? 264 में जाएंगे आप। अब 263 तो उनने सुमोटो किया, डिपार्टमेंट ने आपकी इनकम बढ़ाई, इस ऑर्डर से अगर आप अग्रीव्ड है तो आप कहां जाएंगे? आईटीएटी में जाएंगे। इसीलिए आप देखिए जब पिछले चैप्टर के अंदर में, पिछले चैप्टर का फर्स्ट पेज खोलिए, अपील का चार्ट बना हुआ है, वहां आप देखेंगे हमने रिवीजन के अंदर में दो चीजें बनाई हुई है। अगर आप ध्यान से देखेंगे हमने रिवीजन के अंदर में क्या किया है, दो चीजें बनाई हैं। एक रिवीजन 263, 264, 263 को हमने एरो करके क्या किया है, आईटीएटी में जोड़ा है। दिख रहा है आपको? 263 को हमने कहां जोड़ा है, आईटीएटी में जोड़ा है, जिसका मतलब 263 since it is income increasing order, hence आपको अगर अग्रीव्ड फील हो रहा है तो आप इसके खिलाफ आईटीएटी में जा सकते हैं। तो क्या 263 के ऑर्डर के खिलाफ अपील पॉसिबल है? यस पॉसिबल है। So it is suo motu by department, income will always increase, maximum time is 2 years. Appeal जो है पॉसिबल है। ये अपील किसको पॉसिबल है? यहां पे आप प्लीज लिख लीजिए, ये अपील पॉसिबल है आईटीएटी को। अपील कर सकते हो? यस कर सकते हो। किसको कर सकते हो? आईटीएटी को ये अपील की जा सकती है। इनफैक्ट अगर आप सेक्शन 253 पढ़ोगे तो ये एक अपीलेबल ऑर्डर है, जाके देखिएगा वहां पे 263 लिखा है, 264 नहीं लिखा है, तो ये एक अपीलेबल ऑर्डर भी है आईटीएटी के सामने। अच्छा जी, यहां पे doctrine of partial merger approved किया गया है। Sir doctrine of partial merger कहीं पड़ा पड़ा सा लगता है। हाँ, अगर कोई मैटर अपील के अंदर चला गया है तो फिर वो रिवीजन के अंदर में लिया जाएगा नहीं, तो डॉक्ट्रिन ऑफ पार्शियल मर्जर है, मतलब जो मैटर अपील के अंदर में डिस्कस हो चुका है उसको छोड़ के बाकी मैटर 263 के अंदर में उठाए जा सकते हैं। समझ में आई बात? अब आते हैं 264। ये है असेसी के लिए बना हुआ एक सेक्शन। किसके लिए बना हुआ है बोलो? असेसी के लिए बना हुआ है। इसे सुमोटो बाय डिपार्टमेंट भी हो सकता है और एन एप्लीकेशन मेड, मतलब डिपार्टमेंट 264 खुद के भी कर सकता है या फिर इसके लिए एक एप्लीकेशन भी की जा सकती है। कुछ बातें जो प्रैक्टिस से आपको लेकर आता हूं।
264 का जो एप्लीकेशन होता है ये आज भी ऑफलाइन एप्लीकेशन होता है, ये ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं है, ये ऑफलाइन एप्लीकेशन है, आपको ऑफलाइन ही करना होता है। बहुत ही फ्यू केसेस 264 के अंदर में जाते हैं, स्पेसिफिकली वो केस जहां अपील रिजेक्ट हो गया 30 दिन के बाद, कंडोनेशन ऑफ डिले देने के बावजूद भी अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते, so we are rest with only one case and that is 264। सिर्फ और सिर्फ तभी हम 264 में जाते, अदरवाइज कोई भी आप अपने बॉस से भी पूछेंगे तो वो आपको कभी सलाह नहीं देगा कि 264 के अंदर में जा, राइट, क्योंकि वो सीधा डेड एंड बनता है, सीधा डेड एंड बनता है। मैं आपको बताता हूं कैसे। तो पहला 264 सुमोटो भी हो सकता है, एप्लीकेशन के थ्रू भी हो सकता है। दूसरा, यहां आपकी इनकम, यहां आपकी इनकम कम हो सकती है, मेरी इस वर्ड को ध्यान दीजिए, होगी ही ऐसा नहीं बोला मैंने, 263 में धमक से बोला था आपकी इनकम बढ़ेगी बढ़ेगी। 264 में मैं ऐसा नहीं कहता, 264 में मैं ऐसा कहता हूं कि आपकी इनकम कम भी हो सकती है या एओ ने जो असेस करी है ऑलरेडी बढ़ाई है वह बढ़ भी सकती है। तो जरूरी नहीं है यहां पे आपकी इनकम कम हो ही, हो सकती है, ये एक पावर है। गेटिंग इट? अच्छा जी, इसको मैक्सिमम टाइम कितना है सर? 1 ईयर का मैक्सिमम टाइम है और इसके खिलाफ कोई अपील पॉसिबल नहीं है। 264 एक प्योर डेड एंड है, वापस से रिपीट कर दूं, 264 एक प्योर डेड एंड है, इसके खिलाफ कुछ भी पॉसिबल नहीं है सर। हालांकि एक चीज पॉसिबल है, अगर स्टिल आपको अग्रीव्ड फील हो रहा है, आप अपील तो नहीं कर सकते आईटीएटी में, बट स्टिल आपको एक पावर है 264 के ऑर्डर के अगेंस्ट में। आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपके साथ बहुत ज्यादा गलत हो रहा है तो one of the option available to you is file a writ petition to high court. High court में जाके आप रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं। मैं वापस चाहूंगा आप अपील वाले पेज पे आए, जहां से अपील चालू किया था नोट्स में, इसी नोट्स में जहां पे अपील चालू किया था वहां पे सबसे पहले आए। वहां पे आप देखेंगे वहां पे सीआईटी में दो सेक्शन लिखे थे, 263, 264। आप ध्यान से देखेंगे 263 को हमने आईटीएटी में जोड़ा और 264 को हमने हाईकोर्ट के अंदर में जोड़ा। 264 को हमने हाईकोर्ट के अंदर में जोड़ा क्योंकि 264 टेक्निकली एक डेड एंड है, 264 के खिलाफ कोई अपील पॉसिबल नहीं है और अगर जाना भी है तो हाईकोर्ट में जाना होगा, वो भी रिट पिटिशन लेकर के। और केस तभी सस्टेन कर पाएगा जब it is a substantial question of law, it is a substantial question of law. अब क्या होता है, लोग अपील क्यों प्रेफर करते हैं as compare to revision? There is a very simple logic. First, when you go to CIT appeal, the case could be of a matter of fact or could be of a matter of law. Case could be accepted. Even if you do not win at CIT appeal, again at ITAT the question could be at a question of law, could be at a question of fact. So you can again go to, you know, appeal and ask for the second, uh, you know, relief, which was not given by CIT appeal. So that's why you, you take at least two steps. But when you go to, you know, CIT for the purpose of revision under 264, there is no second step. The order of C, uh, CIT is full and final. And only if it is a substantial question of law, then and only then you will go to High Court. Otherwise, you will not go to High Court. This is why many in the many time in the office you go to an appeal, but you go into a revision. You don't go to a रिवीजन। चलिए मेरे साथ साथ फटाफट एक बार 263, 264 रिवीजन के दो सेक्शन, 263, 264। 263 में इनकम बढ़ेगी ही, 264 में इनकम कम हो सकती है। 263 डिपार्टमेंट सुमोटो करता है, 264 सुमोटो भी हो सकता है, एप्लीकेशन के थ्रू भी हो सकता है। इसके लिए 2 इयर्स का टाइम है, इसके लिए 1 ईयर का टाइम है। गेटिंग इट और नॉट। यहां पे पार्शियल मर्जर वर्क करता है, लेकिन 264 में टोटल मर्जर वर्क करता है। सर 264 में टोटल मर्जर वर्क करता है मतलब मान लीजिए एओ ने क्या कर दिया, कोई पर्टिकुलर ए बी क्या कर दिया, लेट्स से डिसअलाउ कर दिया, इसके खिलाफ इसके खिलाफ अगर 264 फाइल किया गया तो याद रखें जो दूसरा मैटर है ए और बी में से सिर्फ बी के लिए किया गया, क्या ए के लिए ए के लिए 147, 154 हो सकता है? Answer is no. 264 total merger promote करता है, जिसका मतलब ये होता है कि एक बार मैटर 264 के लिए गया तो वो पूरा का पूरा मैटर सीधा सीआईटी के साथ मर्ज हो गया, एंड हेंस इसलिए भी हम 264 में जाने से डरते हैं। अच्छा जी सर, कुछ और बातें, अभी हम सिर्फ आउटर लाइनिंग बना रहे हैं चैप्टर की, अभी एक एक वर्ड को हम और डिटेल में पढ़ेंगे, नहीं तो आपके मन में अभी से डाउट आएंगे सर 2 ईयर कहाँ से, 1 ईयर कहाँ से। शांति रखिए, अभी मैं सिर्फ चैप्टर की आउटर लाइनिंग क्रिएट कर रहा हूं कि ये चैप्टर में क्या क्या है। Further sir, after 263 264 is possible? Answer is no. But after 264 263 is possible. मेरी इस बात को बहुत अच्छे से याद रखिएगा, 263 के बाद 264 पॉसिबल नहीं है, पर 264 के बाद 263 पॉसिबल है। इस बात को याद रखिएगा, इस बात को बस याद रखिएगा। वापस से एक बार कह रहा हूं, 263 के बाद 264 पॉसिबल नहीं है, पर 264 के बाद 263 पॉसिबल है। समझ में आई बात? आइए अब 263 प्रैक्टिकली डिपार्टमेंट में वर्क कैसे करता है, आओ बच्चों तुम्हें सिखाऊं। इस चार्ट पे आ जाओ जो रिवीजन के पहले दिया है, revision in income tax by Vijay Sarda. ये मेरे पर्सनल चार्ट है, मैंने बनाए हुए चार्ट है, कोई और बुक में आपको देखने को नहीं मिल सकते। इनफैक्ट अगर आपके कोई दोस्त होंगे उन्हें ये चार्ट बताइए और उनको बोलिएगा फिर मजा लेने के लिए, फिर आप उनकी मजा ले सकते हैं। उनको बोलना बेटा तूने स्मार्ट डिसीजन लिया या नहीं लिया, check it out. AO assessment करता है। 263 वर्क कैसे करता है? 263 डिपार्टमेंट द्वारा सुमोटो होता है। ये सेक्शन लाने के पीछे एक बहुत अच्छा लॉजिक था। जब हायरार्की बना रहे थे, हायरार्की बना रहे थे इनकम टैक्स की, that is CCIT, CIT, JC, ACDC, AO, yes और नो। तो एओ का वर्क कौन चेक करेगा? कुछ एओस के ऊपर एक सीआईटी एज अ बॉस रखा गया।
ऐसा हो सकता था कि you know जो एओज है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज कर जाए रेवेन्यू को लेकर के, तो इनका वर्क रैंडमली चेक करने का पावर दिया गया सीआईटी के हाथ में। और सीआईटी को कभी भी अगर ऐसा लगे दैट एओ ने कॉम्प्रोमाइज किया है या एओ का जो ऑर्डर ये एरोनियस है या prejudicial to the interest of revenue है, एरोनियस है and prejudicial to the interest of revenue है, तो ये 263 में वो ऑर्डर को क्या कर देगा, रिवाइज कर देगा और पेबल निकाल देगा। So practically how it is work, सबसे पहले असेसिंग ऑफिसर असेसमेंट करेगा। It may be an assessment under 143, 144, 147 और 153 ए, जो असेसमेंट के चार सेक्शन है। असेसमेंट करने के बाद असेसमेंट करने के बाद एओ अपनी असेसमेंट रिपोर्ट अपने बॉस को दिखाएगा, दैट इज सीआईटी अपील, कि सर मैंने इस मंथ के अंदर में इतने सारे असेसमेंट कंप्लीट किए हैं। अब जितने भी असेसमेंट उसके तरफ से आए हैं, लेट्स से मैं एक सीआईटी हूं और मेरे अंदर पांच एओ है, पांच एओ को एक मंथ का टारगेट दिया था, लेट्स से हम लोगों ने टारगेट दिया उनको सितंबर का, तो सितंबर में इसने 20 किए, इसने 15 किए, इसने 10 किए, इसने 8 किए, ऐसे इनने सब किए और मेरे पास रिपोर्ट लाके दी कि इन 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 असेसीज का हमने क्या किया, ऑडिट किया है, हम लोगों ने असेसमेंट किया है। ठीक है साहब। अब मैं एज अ सीआईटी क्या करूंगा, मैं एज अ सीआईटी उन केसेस में से कोई भी रैंडम केस सिलेक्ट कर सकता हूं। अग्रीड, बिल्कुल सही। तो मैं उसमें से एक हाथ फाइल को निकालूंगा और चेक करना शुरू करूंगा। तो यहां से सीआईटी दो चीजें देखेगा। सीआईटी यहां तो यहां से चेक करेगा रिपोर्ट को, या तो उस चेक रिपोर्ट को चेक नहीं करेगा, क्योंकि सीआईटी भी बहुत बिजी होता है, अप्रूवल वाले काम सीआईटी के पास होते हैं, विड्रॉल ऑफ अप्रूवल वाले सीआईटी के पास होते हैं। याद होगा तो सीआईटी को अलग अलग कोर्ट के हियरिंग में भी जाना होता है, तो बहुत लिमिटेड स्कोप होता है। जिनका चेक नहीं किया उनके लिए मैटर यहीं पे खत्म हो गया। मान लिया कि एओ ने जो असेसमेंट किया सही किया, मैटर ओवर। पर एओ ने अगर चेक किया, सॉरी सीआईटी ने अगर चेक किया द रिपोर्ट ऑफ एओ, तो वो दो चीजें देखेगा। एक, he found that something is prejudicial to the interest of revenue. वो ये चेक करेगा कि क्या एओ ने जो ऑर्डर पास किया वो सही किया या नहीं किया, बराबर है। और उसको ऐसा लगा कि ये एओ ने जो ऑर्डर पास किया ये एरोनियस है। फॉर एग्जांपल, एरोनियस मतलब क्या, फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर डिडक्शन मिलना ही नहीं चाहिए था, नया नया कोला कोला एओ आया था, उसने डिडक्शन दे दिया, एरोनियस हो गया। प्लस इस वजह से रेवेन्यू को प्रिजुडिशियल भी हो गया, क्योंकि रेवेन्यू का इनकम कम हो गया, रेवेन्यू मतलब department. So erroneous and prejudicial to the interest of revenue, वो 263 में रिवीजन ओपन कर देगा। So if he find prejudicial to the interest of revenue, कहीं पे भी अगर उसको ऐसा लगा कि ये एरोनियस है, prejudicial to the interest of revenue है, what he will do, he will apply 263 and CIT will revise the order. AO का जो ऑर्डर पास हुआ था वो अब क्या करेगा, रिवाइज कर देगा। दूसरा, हो सकता है उसने केस ओपन किया, देखा एओ ने सारा बराबर काम किया है, सारा कुछ सही किया है, मैटर खत्म। अगर उसको प्रिजुडिशियल कुछ नहीं मिला, 263 में कुछ नहीं होगा, game over, no order, nothing nothing nothing, game over, पूरा का पूरा असेसमेंट यहां पे क्लोज सीआईटी द्वारा।
समझ में आई बात? तो एओ असेसमेंट करेगा, असेसमेंट करके रिपोर्ट सीआईटी के पास देगा। सीआईटी उसमें से रैंडमली कुछ जो उसको सही लगता है वो केस उठाएगा, चेक करेगा प्रीजुडिशियल है नहीं है, प्रीजुडिशियल नहीं है मैटर ओवर, प्रीजुडिशियल अगर है तो 263 लाया जाएगा। 263 के बाद अपना ऑर्डर वो रिवाइज करेगा। 263 के अंदर में दो बातें होंगी, दो बातें होंगी, असेसी ने एक्सेप्ट किया, असेसी ने रिजेक्ट किया। अगर असेसी ने एक्सेप्ट किया कि हाँ थैंक यू, आपने जो किया सीआईटी मैं मान रहा हूं, मेरे को नहीं लड़ना है, वो पे करेगा, मैटर ओवर। अगर असेसी को ऐसा लगता है कि यार 263 में ओपन करके एओ ने तो अलाउ किया था, सीआईटी ने डिसअलाउ कर दिया, नहीं ये ये मैं नहीं मानता सीआईटी का ऑर्डर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर उसको पसंद नहीं आ रहा 253 के अंदर में चले जा, आईटीएटी के पास चले जा। क्या तुम्हें याद है ये ऑर्डर अपीलेबल ऑर्डर है, किसको? आईटीएटी को। 253 is a appealable order before ITAT. तो अगर आपको 263 में कभी भी ऐसा अग्रीव्ड फील हुआ कि सीआईटी ने आपके साथ धोखा किया है, सीआईटी ने आपके साथ गलत किया है, आपको बिल्कुल आईटीएटी में जाने का हक है। यह है पूरी पैरोडी। 263 ऐसे वर्क करता है प्रैक्टिकल लाइफ में। वापस से बताइए, एओ क्या करेगा? असेसमेंट करेगा, जो भी सेक्शन में असेसमेंट करना है। इसके बाद ये अपनी रिपोर्ट किसको देगा? बॉस को देगा। बॉस कौन है? सीआईटी। सीआईटी उसमें से रैंडमली कुछ लोगों को सिलेक्ट करेगा, बराबर है। जिनको सिलेक्ट नहीं किया उनका मैटर वहीं खत्म, जिनको सिलेक्ट किया उसके बाद क्या देखेगा? Is it erroneous and prejudicial to the interest of revenue और not? If not game over. If it is prejudicial 263 open करेगा, इनकम को रिकम्प्यूट करेगा, आपकी लायबिलिटी रिकम्प्यूट करेगा, आपके सामने ऑर्डर देगा। ऑर्डर आपने एक्सेप्ट किया नहीं किया, ऑर्डर अगर आप लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया पे कर, मैटर ओवर कर। ऑर्डर अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया, आप अग्रीव्ड फील कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है साहब, जाइए ना आईटीएटी के पास जाइए, रास्ता ओपन है आपको, बिल्कुल ओपन है। पर आपने पूरा सिचुएशन देखा, 263 डिपार्टमेंट ने सुमोटो किया। आते हैं 264 को समझने के लिए। 264 वर्क कैसे करता है, understand, let us understand 264 work कैसे करता है। सर असेसी ने रिटर्न फाइल किया, रिटर्न फाइल करने के बाद इसके ऊपर असेसमेंट हुई, इसके ऊपर क्या हुई? असेसमेंट हुई। असेसमेंट जो भी सेक्शन में 143, 144, 147, 153 ए और सी जैसा भी हुआ। ए असेसी को क्या, असेसी ने क्या किया? ऑर्डर रिसीव कर लिया। अब ऑर्डर रिसीव करने के बाद, ऑर्डर रिसीव करने के बाद अगर कभी भी असेसी को ऐसा लगता है that this order is prejudicial to the assessee, assessee को लगता है कि उसके साथ गलत हुआ है, तो वो 264 के अंदर में एप्लीकेशन कर सकता है। किसको एप्लीकेशन करेगा? सीआईटी को एप्लीकेशन करेगा। किसके ऑर्डर के खिलाफ? एओ के ऑर्डर के खिलाफ सीआईटी को जाएगा, बॉस के पास जाएगा, बोलेगा देखिए आपका एओ कैसा है, ये एओ इसने मुझे डिडक्शन देना चाहिए था, नहीं दिया, आप ऑर्डर रिवाइज कीजिए।
नया नया आया है, उसे समझ नहीं रहा, बताइए इसे मैं हूं कौन, ऑर्डर रिवाइज कीजिए। तो सर इस तरीके से 264 वर्क करता है। चेक कीजिएगा, डिपार्टमेंट में रिटर्न फाइल किया, एओ डिड असेसमेंट, अपना ऑर्डर दिया, assessee feel aggrieved, he may choose appeal, revision, rectification. Suppose, suppose there is no mistake apparent from record, appeal उसने चूज नहीं किया, then he has to opt for 264। And CIT may, यहां मे लिखा है, मस्ट नहीं, may reduce the liability. CIT liability reduce कर सकता है, करेगा ही, इस बारे में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है। गेटिंग इट और नॉट? इस चार्ट को बस एक बार और, एक बार और पूरा ध्यान से देखें। डन सर, आइए मेरे साथ चलते हैं 263 पे। बहुत छोटे छोटे से सेक्शन है, बहुत इजी सेक्शन है, बस वर्डिंग्स थोड़े से ज्यादा पढ़ने पड़ेंगे। तीन सब सेक्शन है कुल मिला के 263 के अंदर में, साथ साथ में तीन एक्सप्लेनेशन आपको मिलेंगे। सबसेक्शन 1 क्या कहता है? सबसेक्शन 1 बता रहा है पावर किसका, सीआईटी या प्रिंसिपल सीआईटी का, किस रिस्पेक्ट में आपकी इनकम को चेक करने, आपके असेसमेंट ऑर्डर को चेक करने, एओ ने जो ऑर्डर किया है, असेसमेंट ऑर्डर किया है, उसको चेक करने का पावर 263 सबसेक्शन 1 के अंदर में लिखा है। दूसरी बात क्या चेक किया जा सकता है, वो है सिर्फ रिकॉर्ड्स। रिकॉर्ड्स मतलब कौन से रिकॉर्ड्स? रिकॉर्ड्स मतलब वही रिकॉर्ड्स जो असेसमेंट के टाइम पे यूज हुए हुए वही रिकॉर्ड्स होंगे, कोई अदर रिकॉर्ड्स के बारे में बात नहीं हो रही है। दूसरी बात, रिवीजन जो हो सकता है ये सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं। Point to be noted. Revision जो हो सकता है ये सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं हो सकता। रिवीजन जो हो सकता है ये सिर्फ ऑर्डर का हो सकता है, इंटीमेशन का नहीं हो सकता। हेंस स्टॉप। जब हम असेसमेंट पढ़ रहे थे, 143 पढ़ रहे थे, 143 पढ़ रहे थे, तो 143 पढ़ते वक्त हमने देखा था इंटीमेशन के खिलाफ क्या हो सकता है, अपील हो सकता है, रेक्टिफिकेशन हो सकता है, रिवीजन नहीं हो सकता क्योंकि ये ऑर्डर में नहीं आता। सो 263 के पर्पस के लिए इंटीमेशन को नहीं किया जा सकता, यहां सिर्फ एओ का ऑर्डर रेक्टिफाई किया जा सकता है। एंड सिंस इंटीमेशन सिस्टम करता है तो यहाँ पे इंटीमेशन कवर नहीं है, सिर्फ एओ के असेसमेंट ऑर्डर्स कवर्ड है। अच्छा जी सर, क्या कर सकते हैं? एओ कंफर्म कर सकता है, इंक्रीज कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है ऑर्डर को, लेकिन किसी भी केस में 263 में आपकी इनकम कम नहीं हो सकती, इस बात को आपको याद रखना पड़ेगा। आइए वर्ड पढ़ते हैं। द प्रिंसिपल कमिश्नर और कमिश्नर मे कॉल, एक मिनट, पहला बात डायरेक्ट सुमोटो लिखा है यहाँ पे, और एसएससी नहीं लिखा है। यहाँ और एसएससी होता तो हम भी अप्लाई कर पाते, यहाँ सिर्फ दो नाम लिखे हुए हैं, पीसीआईटी और सीआईटी, जिसका मतलब क्या है मेरे बाबू, सुमोटो। कोई अगर चाहे तो बाकायदा अपना एक पेन ले, पेन लेकर के यहां पे लिख दे सुमोटो।
So the PCIT or CIT may call for and examine the records. May call for and examine the records. Record मतलब क्या? Existing record. मतलब क्या यहां पे कोई हियरिंग होने वाली है? नहीं, यहां कोई हियरिंग नहीं हो रही है, वो सिर्फ जो रिकॉर्ड पड़े होंगे। आपके मन में सवाल आना चाहिए, सर रिकॉर्ड उसको कहां से मिलेंगे? अरे क्यों नहीं मिलेंगे, एओ ने असेसमेंट पास किया है, जिस असेसमेंट के बेसिस पे रिकॉर्ड पास किया है वही रिकॉर्ड बोलेंगे बॉस अपने किसको, जूनियर को, कि मेरे को वो रिकॉर्ड लाके दिखा जिसके बेसिस पे तूने ये असेसमेंट किया है। सर एओ के पास ये रिकॉर्ड कहां से आए होंगे? अरे नालायक, एओ के पास ये रिकॉर्ड कहां से नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे। असेसमेंट के से बेसिस पे किया होगा, या तो 143(2 के तहत क्वेश्चनर में इंफॉर्मेशन मंगाया होगा, या 142(1)(2 के तहत इंफॉर्मेशन मंगाया होगा, इंफॉर्मेशन तो होगी, या फिर बेस्ट जजमेंट असेसमेंट के बेसिस पे जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट की होगी वो इंफॉर्मेशन ला करके दे, या फिर 148 के तहत जो इंफॉर्मेशन मंगाई होगी वो इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी, तो इंफॉर्मेशन तो होगी, इसीलिए हम वही रिकॉर्ड मंगाएंगे जो एओ ने यूज किए होंगे। वापस से इस लाइन को पढ़ते हैं, शायद कुछ बाहर आ जाए। The CIT may call for and examine the record of any proceeding under this act and if he consider that any order passed, any order passed therein by AO. एक मिनट, यहां पे वर्ड क्या लिखा है? ऑर्डर लिखा है, यहां पे लिखिए नॉट इंटीमेशन। हम किस बारे में बात कर रहे हैं? हम ऑर्डर के बारे में बात कर रहे हैं, इंटीमेशन के बारे में बात नहीं कर रहे। And if he consider that any order passed by AO is erroneous insofar as prejudicial to the interest of revenue. Stop. कुछ बातें हमारे बिल्कुल दिमाग लगाने लायक। पहला, रिकॉर्ड में क्या-क्या आएगा। दूसरा, ऑर्डर पास्ड में क्या-क्या आएगा। तीसरा, कब हम इस ऑर्डर को एरोनियस कहेंगे, कब हम इस ऑर्डर को prejudicial to the interest of revenue कहेंगे। यहां मेरे पास और डीप में जाने के लिए वर्ड मिल गए। पहला, रिकॉर्ड मतलब क्या, दूसरा, ऑर्डर पास मतलब कौन सा ऑर्डर होना चाहिए, तीसरा, कब उस ऑर्डर को मैं एरोनियस कहूंगा, in so far as prejudicial to the interest of revenue. एक मिनट, अब ये क्या मतलब हुआ, ये क्या, ये क्या नया वर्ड है जिंदगी में, इन सो फार एज। इसके लिए केस है, हम आगे पढ़ेंगे। फॉर द टाइमिंग आप इसे लिखिए एंड। इन सो फार एज का जो मीनिंग है, इसका मीनिंग है एंड। एक केस हुआ था सिर्फ इन चार वर्ड को एक्सप्लेन करने के लिए, इन सो फार एज, जिसको लॉ ने कहा कि in so far as has to be readed as and. और ये एंड क्यों रेफर हुआ, इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको अभी दे देता हूं।
फॉर द टाइमिंग आप सिर्फ और सिर्फ ये अज्यूम करें कि यहां पे एरोनियस लिखा है। अगर ये ऑर्डर एरर वाला होता, मिस्टेक होती इसमें, तो आपको 263 की जरूरत क्या थी? आप सीधा 154 में जाके इस एरर को सुधार देते। यानी अगर प्रॉब्लम में सिर्फ एरर है, समझ में आई बात, ऑर्डर में सिर्फ एरर है, so there is a mistake जो 154 के तहत रेक्टिफाई हो सकता था। दूसरा वर्ड क्या लिखा है? दूसरा वर्ड लिखा है इनसोफार एज प्रीजुडिशियल। अगर प्रीजुडिशियल होता, लॉजिक लगा, अगर सिर्फ प्रीजुडिशियल होता तो मेरे भाई, अगर प्रीजुडिशियल होता तो आप 147 ओपन करके भी काम कर सकते थे ना, वहां पे भी तो आपका रेवेन्यू इफेक्ट हो रहा था, इनकम एस्केप हो रही थी, prejudicial to the interest of revenue, 147 से भी काम कर सकते थे। सो, अगर सिर्फ एरर वाला होता 154 यूज होता, अगर प्रिजुडिशियल होता 147 यूज होता। अगर एरर भी है और प्रिजुडिशियल भी है तो इसके पावर कहां थे? 263 लाने की एक और वजह। तो सर जरा ध्यान से सुनिए, ये जो एक पेज मैंने यहां पे रखा है, यहां पे डालिए। अगर सिर्फ एरर होता आप 154 यूज कर सकते हैं। If there is a prejudicial to the interest of revenue आप 147 यूज कर सकते हैं। आपको अगर एरर मिले प्लस प्रीजुडिशियल मिले, इस केस में 263 वर्क करता है। और इसीलिए आप देखेंगे इन तीनों में एक ही कंसेप्ट यूज होता है, पार्शियल मर्जर। ये मैंने पहले भी बताया था, आज आपको फिर से एक बार बता रहा हूं। और इसीलिए इन तीनों में पार्शियल मर्जर भी यूज होता है, जहां पे अगर लेट से ए और बी मैटर है, बी वाला मैटर अपील के अंदर में चला गया, ए मैटर के लिए, बचे हुए मैटर के लिए क्या रेक्टिफिकेशन हो सकता है? हाँ। 147 हो सकता है? हाँ। 263 भी हो सकता है? हाँ। सिर्फ वही मैटर जो अपील में नहीं गया। बढ़ेंगे और आइए, सो, वापस से वर्ड पढ़ते हैं, शायद कुछ मिल जाए। द पीसीआईटी और सीआईटी may may call and examine the records, records का मतलब क्या, ढूंढना पड़ेगा, of any proceeding under this act, जो प्रोसीडिंग हो चुकी है, and if he consider that the order passed by the AO, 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 AO का जो ऑर्डर पास किया हुआ है is erroneous in so far as prejudicial. In so far को कैसे रीड करना है, एंड बोल के रीड करना है। So erroneous and prejudicial to the interest of revenue, he may after giving an opportunity of being heard. एक मिनट, OOBH देना जरूरी है, नहीं तो 263 वैलिड नहीं। He may after giving OOBH and after making or causing to made such inquiry as it deems necessary. Word देखिएगा सर, क्या कोई एडिशनल ग्राउंड के अंदर में सीआईटी जा सकता है जो एओ ने कंसिडर ही नहीं किया?
हाँ, यही लाइन तो वही चीज शो कर रही है, यही लाइन तो वो चीज शो कर रही है। And may such inquiry as it deem necessary, यानी CIT can go to additional grounds, बिल्कुल एडिशनल ग्राउंड्स पे जा सकता जो असेसमेंट के अंदर में नहीं भी कवर की गई थी वो, इसीलिए तो बोल रहे हैं ना गलती सुधार रहा है, error. So he can opportunity of being heard after making or causing to be made such inquiry as deemed necessary, pass such order thereon as circumstances of the case justify. जो ऑर्डर सही लगता है वो ऑर्डर पास करेगा, इंक्लूडिंग एनहांसिंग इनकम आपकी बढ़ा सकता है जो एओ में एओ ने असेस की थी उससे भी बढ़ा सकता है। मॉडिफाई बट नॉट रिड्यूस, याद रखें वो मॉडिफाई कर सकता है पर रिड्यूस नहीं हो सकता, मॉडिफाई कर देगा जिसका इफेक्ट मॉडिफाई द असेसमेंट और cancelling the assessment and direct fresh assessment. Stop, आओ ऊपर एक और पॉइंट याद कर, set aside and direct fresh assessment. Set aside करके फ्रेश असेसमेंट डायरेक्ट करने का पावर सीआईटी को है क्या? 263, answer is yes. Sir CIT appeals को है क्या? Section 246A to 251, answer is no. याद होगा तो CIT appeal fresh assessment direct नहीं कर सकता क्योंकि वो बॉस नहीं है। ITAT under section 252 to 255, yes, क्योंकि आईटीएटी के पास वो सारे पावर है जो इनकम टैक्स अथॉरिटी के पास है, कर सकता है fresh assessment direct. High court, supreme court 260A to 261, yes, यानी सीआईटी अपील को छोड़ करके, सीआईटी अपील को छोड़ करके हर अथॉरिटी जो एओ ने असेसमेंट करा है उसको हटा के फ्रेश असेसमेंट डायरेक्ट करने बोल सकती है। ये चार्ट बना लीजिए, आप मेरे को जरूर थैंक यू बोलेंगे, मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि कई मल्टीपल क्वेश्चन का एक साथ चार्ट बनाया आपने।
देखिए सर एक्सप्लेनेशन में इतना टाइम लगता है और मैं एक पैराग्राफ रीड कर रहा हूं करीब आधी घंटे से। रीड कीजिए सर वापस, शायद कुछ नया मिल जाए। पूरा पैराग्राफ मेरे साथ और लाउडली रीड कीजिए। आपके कमरे में कोई भी बैठा, आपके घर में कोई बैठा, आसपास में जो भी बैठा हो, और कोई नहीं बैठा हो तो बॉटल को सामने रखने का, बॉटल को सामने रख के बोलने का, सुन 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 सुन, द पीसीआईटी और सीआईटी मे कॉल, मे कॉल, खुद से होके बुलाएगी, समझ रहा है तू, may call and examine the record. Record मतलब क्या, पढ़ना पड़ेगा। If of any proceeding under this act and if consider that any order passed therein by AO is erroneous insofar as prejudicial, कैसे रीड करेंगे, erroneous and prejudicial to the interest of revenue, he may after giving an opportunity of being heard pass such order as he deemed necessary, including क्या क्या कर सकता है, enhance कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है, लेकिन मॉडिफाई में रिड्यूस वर्ड नहीं है, मॉडिफाई मतलब चेंज किया किसी ऑर्डर को जिससे माइट बी लायबिलिटी अफेक्ट नहीं हो रही होगी, समझ में आ रही बात। Modify, cancel the assessment and direct the fresh assessment. CIT appeal के पास ये पावर नहीं था, सीआईटी अपील को छोड़ के बाकी जितनी अथॉरिटी है सबके पास ये पावर है। समझ में आ रही है बात, जो एओ नहीं है ऑब्वियसली। हाँ ठीक है साहब, आइए एक्सप्लेनेशन वन पे चलते हैं। सबसे पहले एक्सप्लेनेशन वन का फर्स्ट पार्ट जो है ये अब आपके बिल्कुल काम का नहीं है, बेरैक्ट में दिया है इसलिए हम पढ़ लेंगे, लेकिन अब आपके काम का नहीं है। क्या कह रहा है वो मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए क्या ज्वाइंट कमिश्नर द्वारा कोई ऑर्डर पास किया है, क्या उसे 263 में लिया जा सकता है क्या? एक समय था जहां कोर्ट ने बोला था नहीं, ज्वाइंट कमिश्नर कोई ऑर्डर दे रहा है तो उसे कमिश्नर आप कैसे सुधार सकते हैं। याद होगा तो 144 ए के तहत डायरेक्शन इशू होते हैं किसके पास से, जेसी के पास से। मैं आपको याद दिलाता हूं, असेसमेंट में हमने ये सेक्शन पढ़ा था 144 ए, जहां पे जेसी डायरेक्शन इशू कर सकता है कोई केस को कैसे खत्म करना है या कोई केस को किस तरीके से वर्कआउट किया जाएगा। क्या इस डायरेक्शन के खिलाफ 263 हो सकता है क्या? कुछ समय पहले, कुछ सालों पहले खैर ये डिसाइड हुआ था कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बाद में बोला कि यार ज्वाइंट कमिश्नर भी वन ऑफ द एओ है और कोई भी एओ के ऑर्डर के खिलाफ 263 हो सकता है। बाद में एक्सप्लेनेशन स्पेसिफिकली ऐड किया गया और कहा गया कि ये हो सकता है। Getting it और not? So explanation one, an order passed on और before 1st June 2019-88 or by AO shall include the order of assessment made by Assistant Commissioner or Deputy Commissioner on the basis of direction of Joint Commissioner. तो अगर ACDC ने कोई ऑर्डर बनाया as per the directions of JC, क्या उसे 263 के अंदर में रिवीजन किया जा सकता है? बिल्कुल हो सकता है। An order made by Joint Commissioner in exercise of the power or in performance of the function of AO conferred or assigned to him under the order or direction issued by the board or by principal commissioner, chief commissioner, principal director, as authorized by the board in this behalf under section 120. Section 120 के तहत आपको याद होगा तो जुरिस्डिक्शन देने का पावर किसका है? बोर्ड का है। हो सकता है कुछ केसेस में डायरेक्ट जेसी को बोला हो कि ये असेसमेंट आप करेंगे। अगर खुद जेसी ने असेसमेंट किया है और ऑर्डर पास किया है, क्या इसके खिलाफ भी आप 263 में जा सकते हो? आंसर इज यस। सीधे शब्दों में एओ, अगर आप ये पैराग्राफ नहीं भी पढ़ते तो आपको याद होता एओ कौन कौन हो सकता है, जेसी, एसीडीसी, आईटीओ, इन तीन के ऑर्डर के खिलाफ आप वैसे भी 263 में जा सकते हो। तो ये पैराग्राफ कोई काम का नहीं, बी काम का है क्योंकि एक्सप्लेनेशन में है। रिकॉर्ड, ये पहला सवाल था जो हमारे मन में आया था, रिकॉर्ड मतलब क्या, आइए वो देखते हैं। हालांकि एक्सप्लेनेशन पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, रिकॉर्ड का मतलब हर वो रिकॉर्ड जो एओ ने असेसमेंट के अंदर में यूज किया होगा। रिकॉर्ड मतलब एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड, फ्रेश रिकॉर्ड की बात नहीं चल रही है। Fresh record AO CIT appeal accept नहीं, सॉरी सीआईटी एक्सेप्ट नहीं करेगा। The record shall include and have always deemed to have include all records relating to proceeding under the Act which were available at the time of examination, which were available at the time of examination by principal commissioner or commissioner, where an order referred to in the this section is passed by AO. So where any order is passed by AO and has been subject matter of appeal filed on or before or after June 1988, dates बिल्कुल याद मत रखना। The power of CIT under this subsection shall extend and shall always deem to extend to such matter as has not been considered and decided in such appeal. मतलब क्या है? मतलब है डॉक्ट्रिन ऑफ पार्शियल मर्जर, जिसका मीनिंग बड़ा सिंपल है कि अगर वो मैटर, कौन सा मैटर आप उठा सकते हो, कौन से रिकॉर्ड आप उठा सकते हो, वो मैटर जो अपील में गया उसको छोड़ के हम कोई भी मैटर उठा सकते हैं। Such matter as has not been considered and decided by appeal. इसीलिए हम बोल रहे थे बेटा मैटर अगर अपील में चला हो गया तो उसका मैटर, उसका पॉइंट 263 के अंदर में उठाया नहीं जा सकेगा। ये काम का पैराग्राफ है। Where any order referred to in subsection as passed by AO has been subject matter of appeal filed on or before or after 1st June 1998, the power of CIT under this section shall extend and shall deem to have always extended to such matter as has not been considered and decided in such appeal. सीधी बात, अगर दोनों भी पैराग्राफ आप पढ़ो, एक जून दो हज़ार, अ, एक जून 1988 के पहले की बात करता है, जून 1988 के बाद की बात करता है, पर दोनों केस में ये बोलता है अगर वो मैटर अपील में हुआ होगा तो उसका फिर 263 नहीं हो सकता। Getting it और not? So let's say AO ने ऑर्डर पास किया और ए और बी दो इशू है, बी के लिए वो अपील में गया, क्या बी के लिए ही रिवीजन में जा पाएगा या नहीं जा पाएगा? सवाल ही नहीं उठता। खुद होके सीआईटी वो बी वाला मैटर उठा पाएंगे क्या? नहीं सर, सीआईटी ए वाला मैटर उठा पाएंगे। अगर बी वाला मैटर किसके पास होगा? सीआईटी अपील के पास होगा, बिल्कुल चलेगा। पार्शियल मर्जर, वो मैटर जो अपील में है उसको छोड़ के सीआईटी कोई भी मैटर उठा सकता है 263 में, ये बात याद रखिएगा।
तो सर रिकॉर्ड मतलब क्या? रिकॉर्ड मतलब वही रिकॉर्ड जो एओ के पास अवेलेबल था at the time of proceeding of assessment, वही record, no new fresh record. इसका एक्सप्लेनेशन मैंने आगे भी दिया है। एक्सप्लेनेशन 2 टू सेक्शन 263, ये एक्सप्लेनेशन आपको बताता है कि order deemed to be erroneous कब होगा। ये एक्सप्लेनेशन आपको बताता है कब कब हम किसी ऑर्डर को एरोनियस मान सकते। आओ सबसे पहले हमें ऑर्डर ढूंढना था। ऑर्डर का मतलब क्या था? एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड। रिकॉर्ड का मतलब क्या था? एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड। ऑर्डर मतलब जो ऑर्डर एओ ने पास किया होगा। ऑर्डर मतलब एओ ने जो ऑर्डर पास किया होगा। यहां पे कहीं पे भी हमने इंटीमेशन नहीं पढ़ा, a order passed by AO लिखा है, इंटीमेशन नहीं पढ़ा, तो इंटीमेशन कभी भी 263 में नहीं ये किया जा सकता रिवाइज। सो रिकॉर्ड मतलब एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड, ऑर्डर मतलब एओ का ऑर्डर जो इंटीमेशन ना हो। अब हमें तीसरा वर्ड पढ़ना होगा, एरोनियस मतलब क्या, कब हम किसी चीज को एरोनियस कह सकते हैं। आइए एक्सप्लेनेशन 2 टू सेक्शन 263 कहता है कब हम किसी चीज को एरोनियस कह सकते हैं। For the purpose of this section it is hereby declared that an order passed by AO, intimation नहीं बोल रहे, order passed by AO, an order passed by AO shall deem to be erroneous in so far as prejudicial to the interest of revenue in the opinion of CIT. कब कब? Point number A, the order is passed without making the inquiry or verification which should have been made. अगर कभी भी सीआईटी को चेक करके ऐसा लगता है कि एओ ने जो किया है ऑर्डर पास कर दिया, ये कॉम्प्रोमाइज कर दिया, उसने चेक ही नहीं किया सारे रिकॉर्ड, सीधा सीधा बोला होगा एक अमाउंट मेरे को दे दो आपका असेसमेंट मैं कंप्लीट कर देता हूं, उसने चेक नहीं किया होगा रिकॉर्ड्स, वेरिफिकेशन नहीं किए होंगे रिकॉर्ड्स, सीआईटी अब इसको लेगा 263 के अंदर में, वो बोलेगा ये एरोनियस है, प्रिजुडिशियल भी है, मैं इसका 263 कर रहा हूं, और शो कॉज नोटिस सीधा सीधा इशू हो जाएगी। The order is passed allowing any relief without inquiring into the claim. Assessee को कुछ रिलीफ दिए गए पर उसके क्लेम को चेक नहीं किया गया। बहुत सारे केसेस में मैं बताता हूं क्या होता है, आप और मैं ऑफिसर्स में होते हैं, हम लोग क्या करते हैं सर बताइए, डिडक्शन अंडर 80C पूरा का पूरा 1.5 लाख क्लेम कर लेते हैं। कितने खुद केसेस आप लोगों ने भी किए होंगे सर, पर आप सोच के देखिए ना कितनी बार आपने एक्चुअली चेक किया कि उसके पास सच में एलआईसी है या नहीं है, उसकी प्रीमियम रिसीट्स है या नहीं है, उसकी एफडीज चेक करी क्या आप लोगों ने, ओरिजिनल एफडीज। मैक्सिमम टाइम उसने बोला इतनी की एफडी है, अपन लोग मान लेते। वो बोलता है इंटरेस्ट हमने इतना पे किया है साल भर के अंदर में। बहुत सारे ऑफिसर्स में एक रूल है कि वो इंटरेस्ट सर्टिफिकेट चेक करते हैं और उसके बाद ही एटीसी के अंदर में एंड you know principal का डिडक्शन लेते हैं और इंटरेस्ट का डिडक्शन 24 बी के अंदर में लेते हैं, लेकिन बहुत सारे केसेस में नहीं भी होता। तो कहीं भी ऐसा you know CIT को लगा that a particular allowed deduction is allowed but without actually checking He can invoke 263. So first, an order is passed without making inquiry. Second, an order is passed allowing a relief without inquiring into the actual claim. Third, the order has not been made in accordance with any order direction issued by the board. सीधी बात, let's say a notification or circular is simply not followed. कोई डायरेक्शंस दिए थे, कोई नोटिफिकेशन दिए थे बोर्ड ने, और वो बोर्ड का सर्कुलर माने बिना कोई ऑर्डर अगर पास हो गया है तो भाई साहब इसके अगेंस्ट में 263 हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, बोर्ड ने बोला कि बॉस आपको क्या करना है, ये पर्टिकुलर चीज का डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए, आपने उसका डिडक्शन अलाउ कर दिया, बोर्ड के सर्कुलर के अगेंस्ट में चलेगा, 263 ओपन हो जाएगा और इसके तहत असेसी की लाइबिलिटी बढ़ सकती है। और जहां लाइबिलिटी बढ़ेगी वहां OOBH मैंडेटरी, ये हम बरसों से पढ़ते आ रहे हैं। तो सर कब कब एरोनियस माना जा सकता है? माना जा सकता है तीन केसेस में। पहला, जहां पे जहां पे जहां पे ऑर्डर पास हो गया विदाउट इंक्वायरी। दूसरा, आपने रिलीफ दे दिया without any particular checking the claim. तीसरा, आपने कभी भी बोर्ड के ऑर्डर इंस्ट्रक्शन डायरेक्शंस को नहीं माना, नोटिफिकेशन सर्कुलर नहीं माना, 263 हो जाएगा। चौथा, the order has not been passed in accordance with any decision, the order has not been passed in accordance with any decision rendered by jurisdictional high court or Supreme Court in case of assessee or any other person. जहां पे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, आपने वो डिसीजन चेक करे बिना ये काम कर दिया। फॉर एग्जांपल, एक पर्टिकुलर डिडक्शन मिल गया जिसपे जुरिस्डिक्शनल हाई कोर्ट कहता है कि बॉस ये डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए, या सुप्रीम कोर्ट कहता है ये डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए। नया नया एओ आया था, उसने चेक नहीं किया, उसको ये डिसीजन पता नहीं थे, उसने असेसमेंट ऑर्डर पास कर दिया। जब सीआईटी ने चेक किया, उसने बोला आइला ये डिडक्शन तो इसने अलाउ कर दिया, होना ही नहीं चाहिए था। क्या करेंगे? 263 करेंगे। ये चार केसेस में हम मान लेंगे ऑर्डर एरोनियस है। ये चार केसेस में हम मान लेंगे ऑर्डर क्या है, एरोनियस है। एक्सप्लेनेशन टू टू सेक्शन 263। सीधे सीधे शब्दों में बात करूं, क्या क्या याद रखना होगा यहां से? यहां से तीन चीजें याद रखनी होगी। पैरा 263(1 जहां पे वो बोलता है कि आप रिवीजन कर सकते हो। इसका एक्सप्लेनेशन वन का पार्ट बी याद रखना पड़ेगा। रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मतलब क्या? रिकॉर्ड मतलब existing record which are available at the time assessment is made by AO. तीसरा पार्ट याद रखना पड़ेगा एक्सप्लेनेशन टू टू सेक्शन 263 जो कहता है एरोनियस कब कब होगा। चार केसेस में एरोनियस होगा, जहां पे आपने क्लेम दे दिया चेक करे बगैर, दूसरा आपने वेरिफिकेशन करे बगैर कोई असेसमेंट कर डाली, तीसरा आपने नोटिफिकेशन सर्कुलर नहीं माना, चौथा आपने हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट के कोई जजमेंट की इज्जत नहीं करी, क्या हो जाएगा? 263 को बुलावा आ जाएगा। 263 सबसेक्शन 2 किस बारे में बात करता है? बात करता है बेटा टाइम लिमिट के बारे में कि 263 कब तक किया जा सकता है। असेसमेंट में हम लोगों ने पढ़ा था every power comes with a limitation, every power comes with a limitation. तो क्या 263 कभी भी ओपन हो सकता है? 10 साल बाद, 12 साल बाद? आ, आ, आ।
263, no order shall be made under subsection 1। Subsection 1 के तहत रिवीजन का ऑर्डर होता है तो कोई भी ऑर्डर रिवीजन का नहीं पास किया जा सकता after expiry, after expiry of 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was pass, order ought to be revised was pass. तो मान लीजिए, मान लीजिए order of assessment under section 143(3 was passed on 6/6/2019। बताइए रिवीजन कब तक हो सकता है अंडर सेक्शन 263? वर्ड पढ़िए क्या लिखा है, 2 year from the end of financial year in which order ought to be revised was passed. इसका फाइनेंशियल ईयर एंड ढूंढना पड़ेगा। इसका फाइनेंशियल ईयर एंड होगा 31/3/2020 को। यहां से कितने साल ऐड कर देंगे, 2 इयर्स ऐड कर देंगे। क्या डेट आएगी, 31 March 2022 will become the date. Straight away game over. Example लिखना है लिख लीजिए, नहीं लिखना है छोड़ दीजिए। कहाँ लिख सकते हैं, ऊपर स्पेस खाली है वहां लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Done sir, check. 263 सबसेक्शन 3 क्या कहता है, no time limit to give effect to any order. जरा ध्यान से सुनिए, सिंस आपको तो पता है high court supreme court, high court supreme court order दे सकते हैं पूरा का पूरा मैटर को रीचेक करने के लिए। ऐसे केसेस में अगर सीआईटी को रिवीजन का ऑर्डर आया है किसी ट्रिब्यूनल के थ्रू या किसी हाई कोर्ट के थ्रू या किसी सुप्रीम कोर्ट के थ्रू, और ये रिवीजन करने का ऑर्डर आपको आया है अगर कोर्ट के थ्रू या ट्रिब्यूनल के थ्रू, तो ऐसे केसेस में जो 2 इयर्स का टाइम लिमिट है वो अट्रैक्ट नहीं करेगा। फिर उस केस में टाइम लिमिट क्या हो जाएगा, अनलिमिटेड हो जाएगा। उस केस में जो टाइम लिमिट है ये 2 इयर्स वाला सबसेक्शन 2 के अंदर में ये टाइम लिमिट अट्रैक्ट नहीं करेगा, ऐसा कहता है सबसेक्शन 3, जो लॉजिकल है बिकॉज कोर्ट या क्वासी जुडिशियल बॉडी की इज्जत रखनी होगी। So notwithstanding anything contained in subsection 2, क्या कह रहे हैं भाई साहब, जनरली रिवीजन कितने साल के अंदर में होता है, 2 years from the end of financial year in which order is pass. तो जब भी ऑर्डर पास करना होगा 2 साल के अंदर में करना होगा। तो सबसेक्शन 3 कहता है सबसेक्शन 2 में जो लिखा है वो तिल लगाने गया, कोई 2 साल की लिमिट नहीं। कब, notwithstanding anything contained in subsection 2 an order in revision Under this section may be passed at any time, कभी भी हो सकता है, इसके लिए अब कोई टाइम लिमिट नहीं। Can be passed at any time in case of an order passed in consequence और to give the effect to any direction of any tribunal, national tax tribunal, high court और सुप्रीम कोर्ट। Game over. वापस से देखिएगा 263(1, 263(2, 263(3। 263(1 हमसे क्या कहता है? 263(1 हमसे कहता है कि सीआईटी रिवीजन कर सकता है of an order which is erroneous and prejudicial, जिसमें आपकी इनकम क्या की जा सकती है, एनहांस की जा सकती है, मॉडिफाई की जा सकती है, कैंसिल की जा सकती है after giving an OOBH। Explanation 1 कहता है रिकॉर्ड मतलब क्या, एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड जो एओ के पास अवेलेबल होगा। एक्सप्लेनेशन 2 कहता है कब कब हम उसे एरोनियस मान लेंगे। सबसेक्शन 2 कहता है जब भी आपको रिवीजन करना है 263 में maximum time limit is 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was pass. Subsection 3 कहता है कि अगर ये रिवीजन किसी ट्रिब्यूनल, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के हिसाब से हो रहा होगा तो फिर उस केस में 2 ईयर का टाइम लिमिट नहीं होगा, उसके लिए कोई टाइम लिमिट ही नहीं होगा। Game over. Explanation to 263 subsection 3। अब देखिए जरा मीनिंग समझते हैं। In computing the period of limitation for the purpose of subsection 2, जरा ध्यान से सुनिएगा, ये क्यों ऐड किया था सर? होता ये था कि असेसी को हमें सबसेक्शन 1 के तहत अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना होता था। अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड के लिए उसे क्या दिया जाता था? शो कॉज नोटिस इश्यू की जाती थी। अब असेसी क्या करता था? असेसी को पता होता था कि टाइम लिमिट क्या है। असेसी को मतलब उसके जो प्रोफेशनल थे उसको पता होता था time limit is maximum 2 years. वो इस अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड का जवाब ही नहीं देते थे, वो इस अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड का जवाब ही नहीं देते थे। और कई केसेस में ये टाइम लिमिट जो था 2 इयर्स का ये हो गया एक्सपायर, और उसके बाद अब सीआईटी ये कर नहीं पाया। सीआईटी को समझ में आ गया कि ये लोग तो हमें हा हा बेवकूफ बना रहे हैं। उसने सीधा डिपार्टमेंट के पास गया, मिनिस्ट्री के पास गया, मिनिस्ट्री के पास कहा जाके प्रभु पथ प्रदर्शित करो, लॉ में लिखते वक्त तो तुमने लिख दिया कि इसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना है, जब इन लोगों को हम अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देते हैं ये लोग साला रिप्लाई नहीं करते और हमारा टाइम लिमिट क्रैश कर डालते। क्या मतलब आया, तुमने मुझे पावर तो दिए, तुमने मुझे हथियार तो दिए, लेकिन हथियार चलाने के पावर नहीं दिए। ऐसे नहीं, ऐसा करना मैं नहीं खेल रहा। तब जाके एक एक्सप्लेनेशन ऐड हुआ, एक्सप्लेनेशन ऐड हुआ और कहा कि जो सबसेक्शन 2 में 2 इयर्स का टाइम लिखा है, बराबर है, ये टाइम लिमिट काउंट करते वक्त जितना टाइम असेसी को अपॉर्चुनिटी देने में और हियरिंग के लिए लगा उतना टाइम एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। फर्क क्या पड़ा इससे? अब तू कितना भी टाइम ले कोई प्रॉब्लम नहीं है। तू सोचेगा कि मैं 2 साल बाद रिप्लाई करूंगा, तू 2 साल बाद रिप्लाई कर, हमारा टाइम लिमिट ही 2 साल बाद चालू होगा। एक्सप्लेनेशन।
In computing the period of limitation for the purpose of subsection 2, for the purpose of subsection 2 मतलब for the purpose of 2 years, the time taken in giving the opportunity to the assessee to be reheard under the sub proviso of section 129 and any period during which any proceeding under this section is stayed by an order or injunction shall be excluded. Game over. समझ में आया? चलिए सर, सेक्शन यहाँ पे खत्म हो गया। इसके नीचे मैंने सिंप्लीफाइड एनालिसिस डाला है। सिंप्लीफाइड एनालिसिस मतलब ऊपर का जो सेक्शन है उसे बस अच्छे फॉर्म में, चार्ट फॉर्म में यहाँ पे लिख दिया है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। प्लस केस लॉ भी यहाँ पे डाल के रखे हुए। सबसे पहले ये तो पूरा एज इट इज मैंने बेयर एक्ट रख दिया आपके सामने। अब इसे शॉर्ट फॉर्म में पढ़ते हैं वापस से। अगर आप देखोगे तो CIT may call for and examine the records of any proceeding under the act and it may if considered that any order passed by AO is erroneous insofar as prejudicial to the interest of revenue, जो वर्ड काम किया उसको हाईलाइट कर दिया। He may after giving opportunity of being heard pass such order as it deemed fit. Second, 263 cannot be invoked if CIT is merely on the opinion that particular deduction should not have been allowed to the assessee. As in section 147, 263 also revision is not possible on the account of change in opinion. यहाँ पे सिर्फ erroneous होता तो काम नहीं चलता, सिर्फ प्रिजुडिशियल होता 147 ही कर लेते, 263 की जरूरत नहीं होती। यहाँ पे एरोनियस भी होना और प्रिजुडिशियल भी होना, इसीलिए एंड वर्ड है। तीन वर्ड देखिए जो काम के है, एक रिकॉर्ड मतलब क्या, दूसरा ऑर्डर एरोनियस कब कब माना जाएगा, और तीसरा prejudicial to the interest of revenue हम कब बोल सकते हैं। सबसे पहली बात record, record shall include all record relating to any proceeding under this act available at the time of examination by CIT. Where search is conducted during the pendency of revision, then CIT cannot take the material gathered into 263 since it is not a record available. इसको मार्क कीजिए स्टार। ये एक अच्छा केस था, क्वेश्चन था, और इसका मीनिंग समझिए। देखिए, एक असेसमेंट हुई, असेसमेंट के बाद 263 इन्वोक किया किसने, सीआईटी ने। इसी बीच में सर्च हो जाती है और सर्च में मटेरियल गैदर होता है। सीआईटी कहता है कि मैं इस मटेरियल को यूज करूंगा फॉर द पर्पस ऑफ 263। क्या वो ऐसा कर सकता है? आंसर इज नो, क्योंकि जब हम एक्सप्लेनेशन वन में रिकॉर्ड पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा होता है record means record which are available with the AO for the purpose of proceedings. Hence जो during the pendency of 263 record मिले इसे आप न्यू रिकॉर्ड मानेंगे जो आप 263 में यूज नहीं कर पाएंगे। हेंस वहां पे वर्ड क्या लिखा है वापस से पढ़िए, where search is conducted during the pendency of revision, revision pending था, हाँ, रिवीजन से पहले अगर सर्च हुआ होगा तो क्या 263 में आप उसे यूज कर पाओगे? बिल्कुल यूज कर पाओगे, प्रोवाइडेड असेसमेंट में वो यूज हुआ हो।
So where search is conducted during the pendency of revision proceeding, then CIT cannot take that material gathered for the purpose of 263. Order erroneous कब कब माना जा सकता है? आपको नहीं लगता एक्सप्लेनेशन 2 की बात कर रहे हैं? When order is passed without making verification, relief is allowed without any relief allowed with inquiring the, यहाँ पे without होना चाहिए, relief allowed without inquiring the claim, order not passed as per the board direction, not as per the High Court or Supreme Court order. Malabar Industries Supreme Court judgment, एक case where two views are possible and AO has adopted one of the view, it cannot be said to be erroneous. Case क्या था मैं आपको बताता हूं। Let's say एक पर्टिकुलर डिडक्शन था, इस डिडक्शन के लिए दो व्यू पॉसिबल थे, एओ ने एक व्यू अडॉप्ट किया, दूसरा व्यू अडॉप्ट नहीं किया। ये मैटर सीआईटी ने उठाया, सीआईटी ने बोला नहीं नहीं नहीं, तुमने पहला मैटर उठाया दूसरा नहीं उठाया, ये ऑर्डर एरोनियस है, ये गलत है। If the matter is having a two view possible and just because AO adopt another view doesn't means that the order became erroneous. इस erroneous होने के लिए इन चारों में से कोई भी एक चीज होनी जरूरी है। Malabar industry sir exam point of view से याद रखना है, बिल्कुल याद मत रखना। An order can said to be prejudicial. आप देखिए ये ऊपर हमने लॉ पूरा पढ़ के आ गए, बस उसको सिंप्लीफाइड मैनर में पढ़ रहे हैं। कब कब प्रिजुडिशियल माना जा सकता है सर? जब इनकम अंडर असेस हुई हो, लॉस ओवर असेस हुआ हो, टैक्स अंडर पेड हुआ हो, हम मान लेंगे ये प्रिजुडिशियल है। When it is prejudicial, income is under assessed, आपकी इनकम अगर कम असेस हुई है, loss is over assessed, loss ज्यादा असेस हुआ है, income is assessed at a lower rate, income lower rate पे असेस की गई है, या एक्सेसिव लॉस डिडक्शन और relief has been given to assessee, हम मान लेंगे this order is prejudicial to the interest of revenue. The order passed by AO does not include intimation. Under section 263, CIT can revise only the order of AO. Intimation or deemed intimation is not an order and therefore cannot be revised under 263. Simplified analysis. CIT can do following: enhance कर सकता है, cancel and direct fresh assessment कर सकता है, modify कर सकता है, reduce करने की बात कहीं नहीं की गई है। रेमेडीज, अगर आपको 263 पसंद नहीं आया क्या कर सकते हैं? पहला रेक्टिफिकेशन 154 में हो सकता है। सर हाँ हाँ याद करना, सीआईटी भी इनकम टैक्स अथॉरिटी है, अगर इसका ऑर्डर भी एरोनियस रहा, 263 वाला भी ऑर्डर क्या रहा, मिस्टेक अपीयरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड रहा, 154 में जाके सुधार लो, या फिर इसके खिलाफ आप क्या कर सकते हो, आईटीएटी में जा सकते हो 253 में। डायरेक्ट फ्रेश असेसमेंट सीआईटी कर सकता है, यस। सीआईटी अपील कर सकता है, नो। ये बात आपको याद होगी।
If AO has completed the assessment without initiating the penalty proceeding, then the order of AO cannot be said to be erroneous. The CIT cannot set, uh, set aside the order of assessment of AO and direct to initiate penalty proceeding. For the applicability of 263, there are must be two things. It must be erroneous and it should be prejudicial to the interest of revenue. आप वर्ड देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा है, एंड। अब ये केस क्या था? केस ये था कि असेसी के ऊपर पेनल्टी लगनी चाहिए थी, लेकिन एओ ने जब असेसमेंट ऑर्डर पास किया तब उसने रिलीफ दे दिया, बोला मैं पेनल्टी नहीं लगाऊंगा। जस्ट बिकॉज उसने पेनल्टी प्रोसीडिंग इनिशिएट नहीं की, क्या ये 263 के लिए वैलिड हो गया? Answer is no. Sir penalty proceeding initiate नहीं करना ये कोई एरर नहीं है, ये एओ का डिस्क्रिशन है, वो चाहे तो रख भी सकता है चाहे तो हटा भी सकता है, डिपेंड करता है कि वो ये देखता है कि क्या ये जेन्युइन रीजन के कारण कोई डिफॉल्ट हुआ था या सच में असेसी ने जानबूझ के ऐसा किया था, और उस बेसिस पे ये काम होता है। हेंस एरोनियस एंड प्रिजुडिशियल दोनों होना चाहिए, सिर्फ प्रिजुडिशियल होने से काम नहीं चलता। Opportunity of being heard is required to be given by CIT before he passes the order under 263. If the order under 263 is passed without giving an opportunity, then the order is void ab initio. याद आ रहा है आपको? हालांकि जितना टाइम उसको अपॉर्चुनिटी देने के लिए लगेगा उतना टाइम ओवरऑल टाइम लिमिट से एक्सक्लूड किया जाएगा। The order shall be made within 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was passed. However, an order under this section may be passed at any time to give the effect of directions contained in by High Court, Supreme Court या Tribunal. Getting it? The CIT will be competent to revise an order of assessment passed by the AO on all matter except those which has been considered and decided in appeal. Doctrine of partial merger. क्या तुम्हें याद आया मालिक कुछ? वो मैटर जो अपील में गया उसको छोड़ के बचे हुए मैटर 263 में लिए जा सकते हैं। Time limit shall be counted from the date of assessment order and not from the date of rectified order under section 154। याद रखिए ये जो 2 इयर्स का टाइम लिमिट है ये आपके ओरिजिनल ऑर्डर से काउंट किया जाएगा, ना कि रेक्टिफाइड ऑर्डर से 154 के तहत। ये बिल्कुल काम की चीज नहीं है, लॉजिकली है। 154 में सिर्फ आपका ओरिजिनल ऑर्डर क्या किया जाता है, सुधारा जाता है, जो मिस्टेक होती है वो सुधारा जाता है, बट ओरिजिनल ऑर्डर रहता है। हेंस जो टाइम लिमिट काउंट होगी वो ओरिजिनल ऑर्डर से काउंट होगी। ये आया दूसरा केस जिसको आपको कंफर्म याद रखना है, इंपॉर्टेंट।
सर असेसी, असेसी ने रिटर्न ऑफ इनकम भरा, आईसीआईसीआई का केस देखिएगा, रिटर्न भरने पे इसका असेसमेंट हुआ 143(3 के अंदर में, ठीक है। ए असेसी ने रिटर्न भरा, रिटर्न के बाद में असेसमेंट हुआ 143(3 के अंदर में। इसके बाद इसके ऊपर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट हुआ, रीअसेसमेंट हुआ 147 के अंदर में। अब सीआईटी को लगता है that there is erroneous and prejudicial to the interest of revenue, वो 263 ओपन करना चाहता है। 263 सब सेक्शन 2 कहता है टाइम लिमिट कितने इयर्स का है, 2 इयर्स का। लेकिन एक सवाल उठा, ये 2 इयर्स काउंट कहां से करेंगे, 143(3 से या 147 से? आपका ये सवाल सोचिए समझिए, मुझे बताइए क्या जवाब होना चाहिए। असेसी ने रिटर्न भरा, रिटर्न भर के इस पे सबसे पहले असेसमेंट हुई 143 की, 143 के बाद इसका 147 का असेसमेंट हुआ, 147 के असेसमेंट के बाद भी सीआईटी को ऐसा लगता है कि ये ऑर्डर एरोनियस है इन सो फार एज प्रिजुडिशियल भी है। अब 2 इयर्स काउंट करना है, 2 इयर्स काउंट कहां से करेंगे, 143(3 से या 147 से? याद होगा तो पीछे हमने एक केस पढ़ा था जहां पे हमने ये चीज बताई थी कि सर ये जो टाइम लिमिट काउंट होना चाहिए ये 143(3 से काउंट होना चाहिए। सर क्यों ऐसा होना चाहिए? देखिए जस्ट because रीअसेसमेंट हुआ है इसका मतलब ये नहीं कि ओरिजिनल असेसमेंट हट गया है। जस्ट because रीअसेसमेंट हुआ है इसका मतलब ये नहीं कि ओरिजिनल असेसमेंट हट गया, ओरिजिनल असेसमेंट रहता है, रहेगा। और आपने जो इनकम सिर्फ एस्केप हुई है सिर्फ उतना पार्ट आपने क्या किया है वहां एस्केप, वहां 147 में कंसिडर किया है, पूरा का पूरा तो नहीं किया, पूरा का पूरा तो 143 में हुआ होगा। और सेम चीज यहां पे हुई कि टाइम लिमिट ओरिजिनल असेसमेंट से काउंट होगा ना कि रीअसेसमेंट से। Would the period of limitation for an order under 263 be reckoned from original order passed by AO under 143.3 or from the order of reassessment passed under 147, where the subject matter of revision is different from subject matter of reassessment under 147? जबकि पूरा रिवीजन जो असेसमेंट का था 263 का वो 147 से बिल्कुल अलग केस पे था। It was held that period of limitation in respect of order under 263 of a matter which does not form subject matter of reassessment shall be reckoned from the date of original order 143.3 and not from the date of assessment order 147. एक सवाल, सुमित्रा देवी खैरवाल केस याद रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं, इस पूरे चैप्टर में एज ऑफ नाउ एक ही एक ही केस आपको याद रखना है, CIT versus ICICI bank limited.
सुमित्रा खैरवाल जी, क्या केस था मैं आपको बताता हूं। हुआ ये कि असेसिंग ऑफिसर असेसमेंट कर रहा था, असेसिंग ऑफिसर असेसमेंट करते वक्त उसको समझ में आएगा कोई पॉइंट छूट चुका है जो उसने असेसमेंट में कवर नहीं किया, बराबर। अब उसने क्या किया कि बेचारा ऑनेस्ट था और ऑनेस्टी दिखाते हुए सीआईटी के पास गया और सीआईटी के पास जाके बोला कि सीआईटी सर मैं आपको बताता हूं एक जगह जो असेसमेंट छूट चुकी है मैं ही कवर कर लेता, पर मेरा टाइम लिमिट खत्म हो चुका है, बट मैं आपको बताता हूं एक जगह कहां गलती है, आप प्लीज इसका 263 कर लो, देश हित में टैक्स लेके आओ। उसने पॉइंट आउट किया सीआईटी के पास मैटर। जब यह मैटर सीआईटी ने देखा, सीआईटी ने 263 इन्वोक कर दिया। असेसी ने इस 263 को इन्वोक करने को ऑब्जेक्ट किया यह कहते हुए कि ये जो मिस्टेक है या ये जो एरर है या जो prejudicial to the interest of revenue है, ये सीआईटी ने देखना चाहिए था, ना कि उसके सबॉर्डिनेट ने उसे बताना चाहिए था। सिंस सीआईटी ने खुद की कोई मेहनत नहीं करी है, ये 263 लॉजिकल नहीं है, वैलिड नहीं है, इसे बंद होना चाहिए। क्या कहेंगे आप? जरा 263 के वर्ड पे अगर नजर डालें तो ये कहीं लिखा है क्या कि गलती किसने ढूंढनी है? कोर्ट ने भी बिल्कुल यही सवाल किया कि क्या 263 ऐसा कहीं कहता है कि गलती कौन पॉइंट आउट करेगा? 263 तो बस इतना कहता है कि अगर गलती है तो इस गलती को सुधारा जाएगा if it is at the same time prejudicial to the interest of revenue. Prejudicial to the interest of revenue है, है एररनियस है, है, काम खत्म। ये कहीं नहीं बताया कि सीआईटी खुद ढूंढेगा। 263 में ऑर्डर सीआईटी पास करेगा, ये नहीं बताया कि गलती भी उसी को ढूंढनी है। तो सवाल उठा क्या सबॉर्डिनेट ने अगर ढूंढ के निकाला तो क्या 263 वर्क करेगा? आंसर आया यस, कोर्ट ने डिसीजन दिया यस। चेक कीजिएगा, the commissioner can revise the order. याद रखना है केस नहीं, the commissioner can revise the order even where the records are placed before him by his subordinate who points out the error. तो सबॉर्डिनेट भी अगर कोई पॉइंट एरर का शो करता है 263 में तो बिल्कुल वैलिड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा जी, SM oil constructions private limited, oil extractions private limited case क्या था वो एक्सप्लेन करता हूं, बिल्कुल काम का नहीं है case as of now. Sir हुआ ये कि आपको पता है हम लोग असेसमेंट करते वक्त 142 ए वैल्यूएशन ऑफिसर से वैल्यूएशन की रिपोर्ट मांगते हैं, हाँ या हाँ, बिल्कुल सही। एओ ने वैल्यूएशन ऑफिसर के पास वैल्यूएशन रिपोर्ट के लिए केस दिया, हालांकि वैल्यूएशन ऑफिसर को टाइम लग रहा था और एओ का अपना असेसमेंट कंप्लीट करना था, तो एओ ने वैल्यूएशन ऑफिसर के बगैर ही क्या कर दिया, रिपोर्ट के बगैर ही वो असेसमेंट कंप्लीट कर दिया। क्या वो ऐसा कर सकता है? हाँ बिल्कुल ऐसा कर सकता है। वैल्यूएशन रिपोर्ट की रिपोर्ट बाद में आई। अब इस वैल्यूएशन रिपोर्ट के बेसिस पे 263 ओपन करना चाहता है क्योंकि सीआईटी को ऐसा लगता है that the order passed by AO is erroneous and insofar as prejudicial to the interest of revenue.
सवाल उठा कि क्या 263 ओपन किया जा सकता है क्या अगर वैल्यूएशन रिपोर्ट बाद में आई है असेसमेंट कंप्लीट होने के बाद। इस टाइम पे यह हेल्ड हुआ कि वैल्यूएशन के लिए अप्लाई तो हमने ड्यूरिंग द असेसमेंट ही कर दिया था, रिपोर्ट भले ही बाद में आई है पर वैल्यूएशन के लिए अप्लाई तो हमने ड्यूरिंग द असेसमेंट ही कर दिया था। तो हाँ, ये बिल्कुल वैलिड है क्योंकि ये रिकॉर्ड का पार्ट बनती है at the time of proceeding. भले ही रिपोर्ट नहीं आई थी, रिपोर्ट लेट आई थी, पर अप्लाई तो पहले ही हो चुका था। और ऐसे केसेस में अगर रिपोर्ट बाद में भी आती है तो 263 बिल्कुल सही है। Commissioner can revise the order on the basis of valuation report which came to the record subsequent to the assessment. Valuation report form part of assessment record, although it may come subsequent to the assessment. Is that done? आप एक चीज चेक करिए साहब, जब मैंने यहाँ पे बेर एक्ट लिखा, बेर एक्ट के अंदर में इतने केस लॉज और इतने मल्टीपल इश्यूज नहीं कवर होते, इसीलिए हमको कई जगह पे सिंप्लीफाइड एनालिसिस डालना पड़ता है ताकि उसी बेर एक्ट को हम सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखें और साथ साथ में केस लॉज अलग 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 इश्यूज भी क्या कर लें हम लोग डिस्कस कर लें। तो सर ये सारे इश्यूज थे 263 के। मोटे मोटी तौर पे क्या याद रखना है मैंने आपको बता दिया। 263 1 याद रखिए, यहाँ पे रिकॉर्ड का डेफिनेशन याद रखिए, यहाँ पे डीम्ड एरोनियस कब होगा वो याद रखिए, 2 एंड 3 याद रखिए, गेम ओवर। बाकी आपको इतना सब कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, ना इतना टेंशन लेने की जरूरत है। This was 263। Check out 264। पहले कुछ वर्ड पढ़े फिर समझाता हूँ। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। अगर मैं 264 की बात करूं तो ये एक अलग प्रकार का रिलीफ आप बोल सकते हैं असेसी को है। जब हम बात करते हैं कि असेसिंग ऑफिसर के ऑर्डर के खिलाफ हम कहीं पे भी रिवीजन में जाएंगे, so we actually mean to say 264 and not 263. So whenever we talk about that, you know, a relief is available with the CIT appeal and that relief is called as revision, we actually mean to talk about 264 and not 263. By this time you might have come to know about this particular point. Now the second point is 264. What 264 says? 264 says that a CIT may either suo moto or on an application made may provide a relief or pass order against a order which is not prejudicial to the interest of revenue, uh, which is not prejudicial to the interest of assessee. यानी 264 के अंदर में हम कोई भी ऑर्डर पास कर सकते हैं, any order, but that order should not be prejudicial to the interest of assessee. Revision not prejudicial to the interest of assessee. अच्छा, एट द सेम टाइम जब आप 264 के स्टार्टिंग वर्ड पढ़ेंगे, पहली लाइन पढ़ेंगे, तो वहां पे आपको लिखा हुआ है the order other than the order of 263। लेकिन ऐसी कोई लाइन आपने 263 में नहीं पढ़ी, जिसका मतलब क्या है मेरे बच्चे? इसका मतलब यह है कि अगर 264 की बात है तो ध्यान से सुनिए, 263 जहां पे आपकी इनकम बढ़ती ही है, 264 जहां आपकी इनकम कम हो सकती है। ये दो बातें तो बिल्कुल यहां तक के फिक्स है। नाउ द पॉइंट इज, 263, 264। जब हम 264 के इनिशियल वर्डिंग्स पढ़ेंगे तो हमको वहां पे दिखेगा any order other than the order under section 263, जिसका मतलब यह है 263 के बाद 264 पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 264 कहता है any order other than the order of 263, मतलब हम 263, 264 के अंदर में किसी भी प्रकार के ऑर्डर को डील कर सकते हैं, लेकिन वो ऑर्डर 263 में पास हुआ हुआ ऑर्डर नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा अलाउ कर देते तो होता क्या पता है, सबसे पहले ये वो पूरी की पूरी मेहनत करता असेसमेंट में, उससे अगर कोई गलती रह गई है सीआईटी करता 263 में ओपन, और इस गलती को अगेन कम करवाने के लिए आप चल जाते 264 में, जो पॉसिबल नहीं है, बराबर है। 263 के बाद 264 तो पॉसिबल नहीं है, पर क्या 264 के बाद 263 हो सकता है क्या? आंसर इज यस, क्योंकि ऐसा एक्सप्रेसली 264 में प्रोवाइडेड है कि other than the order of 263, पर हमने जब 263 का बेर एक्ट पढ़ा तो वहां पे हमने कहीं पे भी ये नहीं देखा that other than the order of 264, which simply means that 263 के बाद 264 पॉसिबल नहीं है। पर 264 के बाद भी ऐसा हो सकता है that the order is prejudicial to the interest of revenue, और इसे सुधारा जा सकता है 263 के अंदर में। So I can say the power under 263 is more wide than the power covered under 264 as far as department is concerned. Getting it और नॉट? आइए सर, ये एक पार्ट यहाँ पे बना दीजिए ऊपर में, मुझे ऐसा लगेगा कि हाँ भैया आप लोग को समझ में आ गया। ये एक पार्ट यहाँ पे बना के रख दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंटली। अच्छा जी सर, तो रिवीजन करना होता है। अच्छा साहब, रिवीजन जो है ये सुओ मोटो रिवीजन भी हो सकता है बाय द डिपार्टमेंट, या असेसी एप्लीकेशन भी किया जा सकता है। प्रैक्टिकल लाइफ की अगर बात करूं तो आज ये जो एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन ऑफलाइन किया जाता है, ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं है। उम्मीद तो यही करते हैं कि फटाफट ये भी ऑनलाइन प्रोसेस के अंदर में आ जाए तो ज्यादा बेहतर हो जाए। अच्छा जी सर, सर और बताइए सर, 264 के अंदर में आप तभी आ सकते हैं जहां एक भी मैटर अपील के अंदर में नहीं गया हो, यानी 264 talks about total merger and not partial merger. Let's say A and B दो पार्ट थे, आप बी के लिए अपील में चले गए, क्या ए के लिए 264 में आ सकते हैं? आंसर इज नो। यहां टोटल मर्जर कंसेप्ट अप्लाई करता है, जिसका मतलब यह है अगर एक मैटर के लिए भी आप अपील में चले गए तो 264 में आप रिलीफ मांगने नहीं आ सकते, 264 में आप रिलीफ मांगने नहीं आ सकते। इसी के आगे की कुछ बात करते हैं। 264 एक कंप्लीट रिलीफ मैकेनिज्म है एंड लास्ट रिजॉर्ट है। 264 के बाद कोई अपील पॉसिबल नहीं है, ना 264 के अपील के ऑर्डर, 264 के ऑर्डर के खिलाफ कोई अपील पॉसिबल है। यानी 264 एकदम लास्ट रिजॉर्ट है। यानी आपको अगर अग्रीव्ड है तो सबसे पहले अपील में जाइए। 30 दिन, 30 दिन में आप अपील नहीं कर पाए, कंडोनेशन ऑफ डिले दीजिए, वो भी नहीं हो पा रहा तो ही आप 264 में आएंगे। सर 264 में आने के लिए असेसी को एप्लीकेशन कब तक करनी होती है? 1 year from the date of order.
One year from the end of financial year word नहीं है, one year from the date of order, date of order से एग्जैक्ट एक साल के अंदर ही आपको क्या करना होता है, 264 के अंदर में एप्लीकेशन करनी होती है। अच्छा सर, सर 264 के अंदर में क्या सीआईटी के पावर्स क्या है? देखिए इंक्रीज करने के अलावा यहां पे almost every power is given. क्या वो फ्रेश असेसमेंट डायरेक्ट कर सकता है? हाँ, वो बोल सकता है कि आपने असेसमेंट सही तरीके से नहीं किया, फ्रेश असेसमेंट करो। सर क्या रिड्यूस कर सकता है? हाँ, रिडक्शन वाला पावर है, क्योंकि यहां पे वर्ड लिखा है pass any order which is not prejudicial to the interest of assessee. अगर इनकम बढ़ा दिया तो ये prejudicial to the interest of assessee हो जाएगा। हेंस ये पार्ट छोड़ करके कोई भी पार्ट 264 के अंदर में कवर किया जा सकता है। ठीक है सर, तो सर क्या मैं ऐसा कह सकता हूं 263 में पार्शियल मर्जर है और 264 में टोटल मर्जर है? यस। अगर 263 मैटर होता ए और बी, आप बी के लिए अपील में गए, ए के लिए 263 हो सकता है? Yes. When it comes to 264 matter A and B, आप गए बी के लिए अपील में, क्या ए के लिए 264 हो सकता है? Answer is no. 264 is a total merger, या तो सीधा इधर आओ या तो उधर जाओ। और इसीलिए हम कहते हैं न्याय अगर आपको पाना है, कानून आपको चाहिए या कानून से रिलीफ आपको चाहिए, तो दो रास्ते हैं, एक या तो अपील की तरफ मुड़ो, दूसरा या तो रिवीजन की तरफ मुड़ो। जब हम कहते हैं रिवीजन की तरफ मुड़ो, क्या हम 263 की बात कर रहे हैं? ना मुन्ना ना, हम किसकी बात कर रहे हैं? 264 की। सर पर 264 के इस भयानक ऑर्डर के खिलाफ कोई तो रिलीफ हमें दिया होगा ना? जी हाँ, इनकम टैक्स का कोई रिलीफ नहीं है, पर हाँ आप हाई कोर्ट के सामने जा सकते हैं, एक रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं जब भी आपको सही लगे। इसीलिए आप देखेंगे कि पहले के चैप्टर में हमने 263 से आईटीएटी में गए और 264 से डायरेक्ट हाई कोर्ट में गए। तो अगर आपको 264 का ऑर्डर यू नो अग्रीव्ड लगता भी है तो एक ही जगह आप जा सकते हो और वो जगह है हाई कोर्ट, बट उसमें भी सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ होना जरूरी है। Let us check provision. In case of any order other than the order of 263, बराबर है, आपने इसे ऊपर लिखा होगा, इसे एरो करके ये वाला पॉइंट आपने यहां डाला होगा, ये लिख लेना। और अगर कोई इसे थ्योरेटिक में लिखना चाहता है तो वो भी लिख दे। <coughs> Revision under section 264 is not possible after revision under section 263, but revision under 263 is possible after revision under section 264. चाहे तो ये वर्ड इंसर्ट कर दें, वैसे भी हम लिखेंगे तब ये से लिख ही लेंगे पूरा का पूरा।
सर एक और सवाल, क्या इंटीमेशन यहां पे रिवाइज हो सकता है? देखेंगे, आइए पहले वर्ड पढ़िए। In case of any order other than the order under which 263 applies, passed by authority subordinate to him, the PCIT or CIT may either on his own or application made. एक मिनट समझिएगा, ऐसा कोई वर्ड 263 में नहीं था। इसी का क्या मतलब हुआ? 263 सुमोटो होता है और 264 एप्लीकेशन देने पे भी हो सकता है। So the CIT or PCIT may either on his own motion or on application made by assessee for revision call for the records of any proceeding under this act which any order has been passed and may make such inquiry or cause such inquiry to be made subject to the provision of act, may pass such order thereon, not being an order prejudicial to assessee as it think fit. जैसे उनने लिखा not being an order prejudicial to assessee, income can't be increased. एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई, क्या बोला उन्होंने? इनकम बढ़ाई नहीं जा सकती, not prejudicial to the interest of assessee लिखा है, ठीक है। So in case of any order other than the order of 263, 263 के अलावा कोई भी ऑर्डर जो असेसिंग ऑफिसर ने पास किया है, इंटीमेशन की बात नहीं कर रहे, कोई भी ऑर्डर जो पास किया गया है इसे क्या किया जा सकता है? रिवाइज किया जा सकता है। लेकिन रिवीजन भी इस प्रकार का होगा, it should not be detrimental to assessee. 264 subsection 2 क्या करता है? टाइम लिमिट देता है कि कब तक आपको ये रिवीजन का एप्लीकेशन करना है, राइट। The CIT or PCIT shall not on his own motion revise any order if the order is made more than 1 year previously. तो सर क्या बोला है? सर मैक्सिमम एक ईयर का, एक प्रीवियस ईयर का अगर आपने किया होगा तो उससे ज्यादा का आपका नहीं हो सकता रिवीजन। 264 सबसेक्शन 3, 264 सबसेक्शन 3 क्या कहता है? In case of an application for revision under this section by the assessee, the application must be made. Word देखिए क्या लिखा है, the application must be made within 1 year from the date on which the order in question was communicated to him. Word देखिए क्या लिखा है, तो सर वर्ड एक और बार देखते हैं, the application must be made within 1 year from the date on which the order in the question was communicated to him. तो जिस दिन, जिस दिन साहब उसको ये ऑर्डर मिला वहां से एग्जैक्टली एक साल के अंदर में ये क्या हो जाना चाहिए, एप्लीकेशन हो जाना चाहिए।
और on the date on which otherwise came to know about it whichever is earlier. तो जिस दिन उसको कम्युनिकेट हुआ या जिस दिन उसको पता चला which ever is earlier, वहां से एक साल के अंदर में क्या करना होगा, एप्लीकेशन कर देना होगा। Provided that the CIT or PCIT may, if so satisfied that the assessee was prevented by sufficient cause for making the application within that period, may admit an application made after the expiry of that period. In fact, after the expiry of that period के बाद भी हो सकता है if there is a sufficient cause for not doing it within that particular period. यानी condonation of delay के साथ आप ये काम कर सकते हैं। चेक कीजिएगा, सबसेक्शन 1, सबसेक्शन 2, सबसेक्शन 3, यहां तक के करते हैं। सबसेक्शन 1 बताता है पावर कि आप ऐसा कोई रिवीजन कर सकते हैं। सबसेक्शन 2 बताता है ओन मोशन में रिवाइज नहीं कर पाएंगे under this section if the order has been made for more than 1 year previously. फिर हम लोगों ने बताया सबसेक्शन 3 जो कहता है कि एप्लीकेशन अगर करना है तो एप्लीकेशन करना होगा विद इन 1 ईयर। एप्लीकेशन भी कब करना होगा, विद इन 1 ईयर ही करना होगा, हालांकि बिलेटेड एप्लीकेशन भी एक्सेप्ट किया जा सकता है। 264 सबसेक्शन 4 पढ़िए, पहले पढ़िए फिर बताते हैं। अगर आप इसे खुद होके पढ़ेंगे तो मैं बिलीव करता हूं कि आपको ये बिल्कुल नहीं समझने वाला है। यस, आपको नहीं समझने वाला है, या माइट भी आप इंग्लिश के शब्दों में पढ़ करके भूल जाएंगे, लेकिन मैं आपको ऐसा करने नहीं दूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रोविजन आई क्यों। अब सुनिए ये प्रोविजन आई क्यों। जो सबसेक्शन 4 है, और ये बहुत लॉजिकल, बहुत ज्यादा सेंसिबल प्रोविजन है, बराबर है। होता क्या था जरा समझिए, क्या होता था जिसके कारण सबसेक्शन 4 को लाना पड़ा और ये जरूरत पड़ गई। ये था असेसी, बराबर है, ये था असेसी। अब असेसी क्या करता था, अपना रिटर्न ऑफ इनकम भरता था। इस रिटर्न ऑफ इनकम के बेसिस पे 143(3 होता था, that is assessment हो जाता था। लेट्स से आपका जो असेसमेंट ऑर्डर था ये पास हुआ लेट्स से ऑन 1/6/2020, आपका असेसमेंट ऑर्डर क्या हुआ, पास हुआ 1/6/2020। अब अगर आप लॉजिकली देखे जाए तो 30 दिन के अंदर में आपको क्या करना होता था, 30 दिन के अंदर में आपको सीआईटी अपील के पास जाना है अगर आपको अपील करना है तो। Do you agree? Yes. तो 30 दिन के अंदर में आपको जाना है सीआईटी अपील के पास, विद इन 30 डेज आपको जाना है सीआईटी अपील के पास। अब क्या होता था जरा समझना, असेसी क्या करता था, 15/6/2020 को किसके पास चल जाता था, सीआईटी के पास चल जाता था। 264 का एप्लीकेशन लेकर के बोलता था मेरे को 264 में रिवीजन कर दो।
बराबर है। सीआईटी ना आओ देखता था ना ताओ देखता था, इस एप्लीकेशन को वो एक्सेप्ट कर देता था, बराबर। यहां जैसे ही उसने एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर दी, अभी भी आप देखेंगे करीब 15 दिन असेसी के बाकी है। असेसी क्या करता था, एक और एप्लीकेशन सीआईटी अपील के पास डाल देता था। मतलब अगर उसको यहां से न्याय ना भी मिले तो उसको न्याय कहां से मिल जाएगा, यहां से मिल जाएगा। इसको दो तरफ से कर्ब अप किया गया। पहला कंसेप्ट ऑफ पार्शियल मर्जर लेकर के आए। दूसरा क्या कहा गया, दूसरा ये कहा गया सबसेक्शन 4 इंसर्ट किया गया और कहा गया कि सर जब तक 30 दिन कंप्लीट नहीं हुए 264 में एप्लीकेशन तब तक एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। 264 में एप्लीकेशन तब तक एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा जब तक के अपील का टाइम लिमिट खत्म ना हो गया हो। और अगर ये एप्लीकेशन पहले ही एप्लीकेशन हो गया है तो असेसी एक्सप्रेसली लिख करके देगा कि वो अपना राइट टू अपील वेव करता है, और इसलिए सबसेक्शन 4 को लाया गया। ये लॉजिक है सबसेक्शन 4 को लाने के पीछे। तो सबसेक्शन 4 लाने के पीछे क्या लॉजिक था? सबसेक्शन 4 लाने के पीछे लॉजिक ये था कि पहले असेसी कहां चल जाता था, अपील में जाने से पहले 264 में चल जाता था, और बाद में वो कहां जाता था, अपील के अंदर में जाता था। बाद में गवर्नमेंट को समझ में आया ये लोग तो हमें हा हा बेवकूफ बना रहे हैं। उन्होंने बिल्कुल सबसेक्शन 4 लेके आया और कहा कि बेटा हम तब तक 264 में एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तब तक 264 में एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करेंगे जब तक या तो अपील करने का time limit that is 30 days खत्म ना हो गया हो, या दूसरा असेसी ने खुद होके एक्सप्रेसली वेव ना कर दिया हो। अब अगर 15 जून को एप्लीकेशन डालना है, बिल्कुल डालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा I expressly waive off my right. समझ में आ रही बात? अब पढ़िए, अब समझ में आएगा आपको ये सबसेक्शन 4। अदरवाइज आप सिर्फ इसे प्लेन रीडिंग करके हटा देते थे, आपको समझ में भी नहीं आता था ये ऐसा मीनिंग है इसका। चेक करिए साहब आप, द पीसीआईटी और CIT shall not revise any order, कोई ऑर्डर रिवाइज नहीं करेंगे under 264 under this section in the following cases. 264 के तहत कोई रिवीजन नहीं होगा जब तक कि ये फॉलोइंग केसेस होंगे। पहला, where appeal against the order lies to deputy commissioner appeal और कमिश्नर अपील्स और appellate tribunal but has not made and the time within which such appeal may be made has not expired. मतलब जब तक ये टाइम आपने एक्सपायर नहीं हुआ तब तक आप 264 के अंदर में नहीं आ सकते। सर पर एप्लीकेशन देना गलत तो नहीं है ना? बिल्कुल गलत नहीं है। मैं आपको बताता हूं, इसे हम लीगल शब्दों में कहते हैं या आप यू नो प्रोफेशनल लैंग्वेज में कहते हैं प्री मैच्योर एप्लीकेशन। दिस अगर आप यू नो सीआईटी के पास जाएंगे 264 का एप्लीकेशन लेकर के, वो इसे प्री मैच्योर लिख देता है, वो पेंसिल से लिख देता है प्री मैच्योर। वो क्या करेगा मैं आपको बताऊं, माइट भी आज जब आप लेके जाएंगे वो आपको एक्सप्रेसली नहीं नहीं बोलेगा, वो आपके इस एप्लीकेशन को रख देगा और उसके ऊपर पेंसिल से लिख देता है प्री मैच्योर, बराबर है। अब इस प्री मैच्योर का मतलब क्या होता है, उसको पता है कि अब तक टाइम खत्म नहीं हुआ है, वो लेगा अपनी सेफ कस्टडी के अंदर में रख देगा, लेकिन इसके ऊपर काम करना वो बिल्कुल अपील के टाइम लिमिट के बाद ही शुरू करेगा। This is the practical approach he follows.
क्यों? क्योंकि सबसेक्शन 4 कहता है आप तब तक केस नहीं उठाएंगे जब तक कि अपील करने का, सीआईटी को अपील करने का या डेप्यूटी कमिश्नर को अपील करने का या ट्रिब्यूनल को अपील करने का टाइम लिमिट जब तक खत्म नहीं हुआ है। So point number 1, the time within which such appeal may have not been expired, or in case of appeal to commissioner appeal or tribunal, the assessee has not waived the right to appeal. समझ में आ रही है बात? ये है दो सिचुएशन। तो पॉइंट नंबर वन, पॉइंट नंबर 1 कहता है कोई, कोई एप्लीकेशन 264 में एक्सेप्ट नहीं होगी, प्रीमैच्योर एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं होगी। कब तक नहीं होगी? दो सिचुएशन, पहला जब तक उसका टाइम लिमिट 30 डेज का टाइम लिमिट खत्म ना हुआ हो, और दूसरा असेसी ने एक्सप्रेसली वेव ऑफ ना किया हो इस राइट को। Point number 2, where the order is pending on appeal before the deputy commissioner appeal. अगर मैटर अपील के अंडर में है तो वैसे भी उसका रिवीजन नहीं हो सकता। 264 बात करता है अबाउट टोटल मर्जर। अगर ए और बी मैटर है, बी मैटर के लिए भी आप अपील में चले गए तो 264 कहता है ए मैटर के लिए भी आप यहां आने का नहीं, आना है तो कंप्लीटली इधर आओ, नहीं तो उधर जाओ, ये धंधे बंद करो, you know I like you as a friend वाले धंधे बंद करो, या तो कंप्लीटली इधर या तो कंप्लीटली उधर, बिल्कुल ये तड़पाने का कोई लॉजिक नहीं है। Where the order has been made subject of an appeal to CIT appeal or the appellate tribunal. चाहे आप डिप्टी कमिश्नर अपील के पास जाएं या अपीलेट ट्रिब्यूनल सीआईटी के पास जाएं, अगर आप अपील के अंदर में चले गए तो 264 के अंदर में नहीं आ सकते। तो 264 में कब कब नहीं आ सकते ये बात लिखी है आपके 264 सबसेक्शन 4 में। पॉइंट नंबर 1, जब तक आपका पीरियड एक्सपायर नहीं हुआ है। पॉइंट नंबर 2, आपने एक्सप्रेसली वेव ऑफ नहीं कर दिया अपना राइट। पॉइंट नंबर 3, अगर ये मैटर डिप्टी कमिश्नर के पास है, सीआईटी अपील के पास है या ट्रिब्यूनल के पास है तो इसके लिए आप नहीं आ सकते। लॉजिकली बी और सी के अंदर में आप लिख सकते हैं टोटल मर्जर, आप यहां पे लिख सकते हैं टोटल मर्जर। Done sir. तो आइए 264 के सारे सबसेक्शन को वापस पढ़ते हैं। 264.1 हमें कहता है कि सीआईटी पीसीआईटी के पास ऐसा कोई पावर है रिवीजन करने का। सबसेक्शन 2 कहता है कि सुमोटो अगर करना है तो अप टू 1 ईयर आपको करना होगा। एप्लीकेशन अगर देनी है तो अप टू 1 ईयर आपको क्या करनी होगी, एप्लीकेशन देनी होगी, ऐसा कहता है सबसेक्शन 3। हालांकि belated application for sufficient and good reason accept हो सकते हैं। सबसेक्शन 4 कहता है चार सिचुएशन, टेक्निकली तीन जो यहाँ पे लिखी है मैं इसको चार कह रहा हूं, तीन सिचुएशन के अंदर में आप क्या नहीं करेंगे, आपका एप्लीकेशन 264 में एक्सेप्ट नहीं हो सकता, दैट इज रिवीजन अंडर 264 नहीं हो सकता। Is that done? अब आते हैं सबसेक्शन 5 के ऊपर जो कहता है फीस कितनी होगी। देखिए अगर आपको रिवीजन करना है तो 500 रुपए का एक चालान बना करके देना पड़ता है, that is the fees for the purpose of revision. यहां इनकम वाइज फीस नहीं बदलती, रिवीजन अगर करना है 264 में 500 rupees is the fees. Sir 263 की फीस कितनी है? नालायक, 263 सुमोटो होता है और सुमोटो के लिए कोई फीस नहीं लगती।
So every application by assessee लिखा है, देख लीजिए यहाँ पे सुमोटो वर्ड नहीं है, एवरी एप्लीकेशन बाय असेसी लिखा है, यानी असेसी कर रहा होगा तो ही फीस है, सुमोटो डिपार्टमेंट कर रहा होगा तो कोई फीस नहीं है, वो खुद का फीस लेके खुद को तो दे नहीं सकते। I hope you are understanding this. So every application by assessee for revision under this section shall be accompanied by a fees. Bracket में लिख दीजिए no fees for suo motu revision. Done. अब आते हैं सबसेक्शन 6 के ऊपर। सबसेक्शन 6 क्या कहता है? सबसेक्शन 6 कहता है एप्लीकेशन तो 1 ईयर में करना है, ऑर्डर कब तक पास करेंगे? ऑर्डर पास करने का टाइम लिमिट लिखा है two forty, uh, 264 सबसेक्शन 6 के अंदर, जो कहता है जिस साल आपने एप्लीकेशन की उस फाइनेंशियल ईयर एंड से 1 ईयर के अंदर में आपको आपका डिसीजन मिल जाएगा। चेक कीजिएगा, on every application by assessee for revision under this subsection after 1998 an order shall be passed within, order कब तक पास किया जाएगा ये वर्ड याद रखिए, डेट्स याद रखने की जरूरत नहीं। An order shall be passed within 1 year from the end of financial year in which application is made. यानी क्या मैं कह सकता हूं एप्लीकेशन देने का मैक्सिमम टाइम लिमिट भी 1 ईयर है और जिस साल आपने एप्लीकेशन दी वहां से एक साल के अंदर में, 1 year from the end of financial year. ध्यान से सुनिए, एप्लीकेशन करने का टाइम लिमिट क्या है? ऑर्डर से एक साल, ऑर्डर से एक साल, फिर जिस साल आपने एप्लीकेशन दी उस फाइनेंशियल ईयर एंड से एक साल के अंदर में आपका क्या आ जाएगा, रिवीजन आ जाना चाहिए, ऐसा कहता है सबसेक्शन 6। अच्छा जी सर, सर एक्सप्लेनेशन ऐड किया गया two forty, uh, 264 सबसेक्शन 6 को कहा गया कि जब ये 1 ईयर का टाइम लिमिट काउंट होता रहेगा उस टाइम पे अगर कोई अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया होगा या कोई कोर्ट का इंजंक्शन या स्टे ऑर्डर आया होगा, उतना पीरियड ओवरऑल टाइम लिमिट में से क्या किया जाएगा, एक्सक्लूड किया जाएगा। So in computing the period of limitation, time taken in giving the opportunity and any period during which the proceeding is stayed by order of court shall be excluded. Shall be what? Excluded. अच्छा जी, ठीक, जिस तरीके से 263 हो सकता है किसी order of tribunal, high court या सुप्रीम कोर्ट, उसी तरीके से अगर हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि असेसी के साथ हार्डशिप हुई है तो 264 के अंदर में रिवीजन करने का ऑर्डर भी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या फिर ट्रिब्यूनल की तरफ से आ सकता है। और अगर ऐसा कोई टाइम, अ, ऑर्डर आपको हाई कोर्ट की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से या ट्रिब्यूनल की तरफ से आता है तो फिर 264 करने को कोई टाइम लिमिट नहीं होगा। Similar provision was there in 263, similar provision is there in 264।
Subsection 7, notwithstanding anything contained in subsection 6। आ हा हा, वर्ड क्या लिखे हैं देखिए, 6 कहता है कि जब भी आपको, अ, यू नो एप्लीकेशन दी गई, एप्लीकेशन के फाइनेंशियल ईयर एंड से 1 ईयर के अंदर में ऑर्डर पास करना है, हम उसे ओवररूल करते हैं। और क्या लिखते हैं, an order in revision under subsection 6 may be passed at any time, may be passed at any time in consequence or to give the effect of any finding or direction contained in the order of any tribunal, High Court, Supreme Court. सात सबसेक्शन साहब। Explanation. An order by PCIT or CIT declining to interfere shall, for the purpose of this section, deemed not to be an order prejudicial to assessee. बहुत जबरदस्त एप्लीकेशन, बहुत जबरदस्त। ये एक्सप्लेनेशन क्यों ऐड किया गया मैं आपको बताता हूं। देखिए होता क्या था, आपने एप्लीकेशन किया 264 के अंदर में, सीआईटी ने बोल दिया मैं इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, असेसी को यही अग्रीव्ड फील हो गया और इसके खिलाफ वो दूसरे सीआईटी के पास चले गया और 264 मार दिया। बोला कि बॉस सीआईटी ने मेरा एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं किया, I feel aggrieved, this order is prejudicial to the assessee, मैं इसके खिलाफ क्या करना चाहूंगा, एक और अपील करना चाहूंगा। 264 दूसरे सीआईटी के पास जाके एक्सप्लेनेशन ऐड किया गया, कहा गया सर अगर सीआईटी पीसीआईटी आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देते हैं, इसे प्रीजुडिशियल टू असेसी नहीं माना जाएगा। So an order by PCIT or CIT declining to interfere shall for the purpose of this section be deemed not to be an order prejudicial to assessee. ये prejudicial order नहीं माना जाएगा अगर CIT cancel करता है, कैंसिल अगर बोलता है मैं इंटरफेयर नहीं करूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, इंटरफेरेंस फिर नहीं होगा। Explanation 2, for the purpose of this section DC appeal shall deem to have authority subordinate to principal commissioner और commissioner. Deputy commissioner एक सबॉर्डिनेट अथॉरिटी माना जाएगा जो इनके साथ मिलकर के काम करेगा या इन्हें सबॉर्डिनेशन देगा, सपोर्ट देगा जहां जहां पे भी लगता है। खैर ये सिर्फ एक पार्ट इन्होंने दिया है। तो 7 सबसेक्शन थे, आइए इसे सिंप्लीफाइड वे में समझते हैं। हमने इसे भी सिंप्लीफाइड वे में डाला है। In case of any order other than the order of which 263 apply passed by an authority subordinate to commissioner, he may either on his own motion or on application made for revision call for the records and pass such order as may deem fit and may make further inquiry. Right? Meaning an order of assessing officer which has been revised in 263 cannot be revised in 264. However, after revision of 264, 263 is possible. आपको नहीं लगता ये वही चमत्कारी लाइन है जो मैं आपको कह रहा था?
Key notes under 263 only order of AO can be revised, intimation हो नहीं सकता। Hence intimation or deemed intimation is not an order and therefore can't be revised under 264. The CIT under 264 can declare an assessment as void ab initio, बिल्कुल सही है, void ab initio declare किया जा सकता है क्योंकि ये प्रेजुडिशियल नहीं होगा असेसी के लिए, तो बिल्कुल हो सकता है। CIT under 264 can cancel or set aside the order of AO and direct him to make fresh assessment and such direction shall not be prejudicial to assessee. तो एक फ्रेश असेसमेंट करने बोल सकता है और ये प्रिजुडिशियल नहीं माना जाएगा। CIT decline to interfere does not amount to prejudicial to the interest. Done. Under 264 no order prejudicial can be passed. Commissioner cannot revise 264 till the time limit for completion of appeal is not over. जैसा कि मैंने कहा था कोई ऑर्डर 264 में रिवाइज नहीं हो सकता जब तक कि time limit to complete an appeal that is 30 days complete नहीं होता। Under 264 CIT can entertain a fresh ground and evidence as well, बिल्कुल कर सकता है क्योंकि यहां पे लिखा है pass such order after inquiry as it deem fit. तो क्या फ्रेश एविडेंस 264 के अंदर में लाए जा सकते हैं? बिल्कुल, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Time limit under 264 suo moto 1 year from the date of order ought to be revised. Application made अगर किया है तो 1 ईयर के अंदर में एप्लीकेशन हो जाना चाहिए और 1 ईयर के अंदर में जहां पे एप्लीकेशन किया वहां से पास हो जाना चाहिए। बस चार्ट बना करके लिखा हुआ है और कुछ नहीं। He may admit an application after the expiry of 1 year, बिल्कुल हो सकता है belated application if there was a sufficient cause. Revision under 264 is not possible if appeal has been filed to CIT appeal on any issue, any issue, any issue, any issue. The revision under 264 is possible if the assessee has not filed an appeal to CIT appeal. बिल्कुल वही बात वापस लिखी हुई है, बस वर्ड बदल दिए गए हैं। The time period for filing an appeal to CIT appeal has expired, and where the time limit for filing appeal has not expired, the assessee should have waived his right to appeal to CIT appeal. Then and only then क्या किया जा सकता है, आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो सकता है। Application shall be accompanied by a fees of 500 rupees. No appeal is possible against the order of 264. एक बार 264 के अंदर का ऑर्डर पास हो गया तो इसके खिलाफ आप कोई अपील फाइल नहीं कर सकते। Order under 264 can be challenged in High Court through a writ petition and thereafter Supreme Court through a special leave petition. क्या 264 के खिलाफ आप ITAT में जा सकते हैं? आंसर इज नो। जाना है तो सीधा हाई कोर्ट या तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर में जाना होगा। If there is a mistake apparent from record, काम की चीज, if there is a mistake apparent from record, क्या सीआईटी उसे सुधार सकता है 154 में? यस, सीआईटी एक अथॉरिटी है और अथॉरिटी का अपना ऑर्डर 154 के अंदर में रेक्टिफाई कर सकती है। तो क्या सीआईटी अपना ऑर्डर जो उसने 264 में पास किया है इसमें अगर मिस्टेक अपीरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड होगा तो क्या वो सुधारा जा सकता है? यस, बिल्कुल सुधारा जा सकता है। So mistake apparent from record under section 264 can be done by passing an order under section 154. Is that done? चलिए, ये क्वेश्चन आपको थियरी में पूछते हैं, what is the difference between 263 264। चलिए मेरे साथ बात करेंगे आप, हम ऐसी डिफरेंस ढूंढ लेंगे, कोई जरूरत नहीं आपको इस टेबल की, हम ऐसी डिफरेंस ढूंढ लेंगे, बस आपको मेरे साथ जवाब देना है। भले मैं आपके जवाब सुन नहीं सकता, पर आप मुझे जवाब अगर वहां बैठे बैठे भी दे रहे हैं तो मैं दिल से मान लूंगा कि आपने जवाब दिए हैं और ये सही है। और अगर आपके सारे जवाब सही हो गए तो अपनी पीठ थपथपाना, बोलना I am proud of you. ठीक है, सबसे पहले बताइए 263 सुमोटो और application made, suo motu, 264 suo motu as well as application made, this will be the first thing. बताइए 263 क्या है? Prejudicial to the interest of revenue. 264 prejudicial to the interest of assessee. Third, third 263 deals with partial merger, 264 deals with total merger. Fourth, after 264, 263 is possible. After 263, 264 is not possible. पांचवा, time limit. This order under 263 can be passed up to 2 years. Can be passed up to 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was passed. Whereas, whereas in 264 order can be passed within 1 year from the end of the year in which application is made. Getting it or not? तो ये एक और टाइम लिमिट है। आप अब इसे पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा हमने क्या-क्या बातें करी। मतलब अगर आप नहीं भी किया और आपने मेरा पूरा लेक्चर भी बहुत ज्यादा ध्यान से सुन लिया होगा तो प्रभु ये आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसी आप रिवीजन बाहर निकाल दोगे। एक लास्ट रिवीजन है वो भी बता देता हूं। 263 के खिलाफ आप कहां जा सकते हो? आईटीएटी में जा सकते हो। 264 के खिलाफ अगर आपको जाना भी है तो आप आईटीएटी में नहीं जा सकते, आपको सीधा हाईकोर्ट के अंदर में जाना होगा। ये एक और डिफरेंस है जो आपको लिख सकते हो आप लोग, और भी कई लिख सकते हो, मैंने इतना लिखा है। This is a theory question asked few times in the examination.
डॉक्ट्रिन ऑफ पार्शियल मर्जर, इसके पहले हम लोगों ने इसको पढ़ा है लेकिन कभी भी एक्सप्रेसली बुक में लिखा हुआ नहीं देखा था। यहां मैंने उसको कवर किया है क्योंकि यहां आपको समझेगा। क्या आप मुझे बता सकते हैं तीन वो सेक्शन जहां पे पार्शियल मर्जर है? सबसे पहले 147, दूसरा 154, तीसरा 263। इन तीनों में पार्शियल मर्जर है। टोटल मर्जर कहां है? सिर्फ एक सेक्शन में, 264। गेम ओवर। आइए, where the matter has been decided in any appeal revision, such matter cannot be decided by lower authority, rest other matter can be decided by such lower authority. In 263, 154 and 147, doctrine of partial merger has been affirmed. Case यहां पे बिल्कुल वही एग्जांपल के तौर पे दिया हुआ है, ए बी सी डी, जरा ध्यान से सुनिएगा। AO in an assessment under 143.3 disallowed the deduction, disallowed the deduction A and B. पहले ये रीड कीजिए, मैं आपको समझाता हूं, चेक कीजिएगा। The AO in the assessment under 143.3 allowed the deduction A and B and disallowed C, D and E. Assessee filed an appeal to CIT appeal on C and D. The CIT allows C, D, E. It is later on found by CIT that deduction A, B, C and E are not allowable to assessee. Can CIT invoke section 263 and disallow the deduction? CIT can disallow A and B under 263. He cannot disallow the deduction under C and E. Sir क्यों? Because हम C, D और E के लिए कहाँ चले गए थे? अपील में चले गए थे, A और B के लिए नहीं गए थे। तो A और B का मैटर तो 263 में रेज हो सकता है, पर E वाला मैटर 263 में रेज नहीं हो सकता। That is what we called as a partial merger. अब आते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ टोटल मर्जर, जो कहां अफर्म्ड है? सिर्फ और सिर्फ एक सेक्शन के अंदर में अफर्म्ड है और वो है 264, और कहीं पे भी टोटल मर्जर का आपको देखने को नहीं मिलेगा। The AO in assessment under 143.3 disallowed the deduction A and B. The assessee applied for the revision under 264 to CIT. AO want to rectify the order under 154 related to the matter of A. A cannot do so. Doctrine of total merger applies.
कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे, ये एक चार्ट आपको बना करके दिया है, इसको आप डालिए सेल्फ रीड में। आप अगर इसको एक बार भी पढ़ लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ आपके नॉलेज पर्पस के लिए दिया है। पार्शियल मर्जर तीन जगह, टोटल मर्जर एक जगह। डन सर। तो सर 264 के खिलाफ हमारे पास क्या रेमेडीज अवेलेबल है? टेक्निकली कुछ नहीं, जाना है तो सिर्फ हाई कोर्ट, इसके अलावा कोई रेमेडी अवेलेबल नहीं है। हाँ, मिस्टेक अपीयरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है, 154 कर लो, इसके अलावा कुछ नहीं। No appeal can be filed either by assessee either by department, कुछ नहीं हो सकता। Even no appeal against the refusing of 264। 264 में अगर आपका रिवीजन करने से मना भी कर दिया तो इसके खिलाफ भी आप नहीं जा सकते। एक्सप्लेनेशन में हमें पढ़ा था, this will not be treated as order prejudicial to assessee. Rectification under 154 can be done if there is a mistake apparent from record. Only remedy is writ petition. Writ petition करना है कर लो, इसके अलावा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। टन टना। Difference between set aside and cancel order, दोनों के बीच में कई बार बच्चे पूछते हैं सर सेट असाइड करना क्या और कैंसिल करना क्या। सेट असाइड जब भी वर्ड यूज होता है इसका मतलब आपको एओ पहले वाले को हटाएगा और बोलेगा वापस से फ्रेश करो। कैंसिल ऑर्डर अगर आपका कर दिया तो इसका मतलब है फ्रेश असेसमेंट का कोई स्कोप ही नहीं, आपका असेसमेंट ही कैंसिल कर दिया पूरा का पूरा, आपको फ्रेश असेसमेंट करने का भी कोई स्कोप नहीं दिया। तो ये भी सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए मैंने आपको डाल के रखा है, ऐसा कोई क्वेश्चन आपको आएगा नहीं। There is a scope for fresh assessment, there is no scope of fresh assessment. साथ साथ में कुछ केस लॉज है, ध्यान से सुनिए। सर्कुलर से रिलेटेड कुछ केस लॉज है, हालांकि आज आप इसे पढ़ें नहीं पढ़ें एक बात है। देखिए, Delhi flour mills company, circular are not binding on court. याद होगा तो हमने चैप्टर नंबर वन में पढ़ा था that circulars are binding only to department, not binding on any court और ट्रिब्यूनल्स। क्या कोई लेजिस्लेटिव प्रोविजंस को अमेंड किया जा सकता है through a circular? Supreme Court observe that CBDT does not have a power to amend legislative provision as per section 119 by issuing a circular. The Supreme Court accordingly quashed the circular for being ultra vires. So generally circular ultra vires नहीं हो सकते क्योंकि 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 it was held in SV Gopala and others case that circular ला करके कोई अमेंडमेंट नहीं लाया जा सकता।
CIT versus ICICI bank, ये केस हम पहले ही पढ़ चुके हैं, 263 से रिलेटेड था। टाइम लिमिट कहां से काउंट होगा, 143 या 147, 143 3 से टाइम लिमिट काउंट होगा। वो केस एक डिटेल के अंदर में यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है। Sumitra Devi Khairwal and SM oil construction, ये रिपीटेड है यहाँ पे क्योंकि केस लॉज में सब एक साइड रखता हूं तो वो यहाँ पे वापस रिपीटेड है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हाँ, ये हम जरूर पढ़ेंगे, CIT versus Fortaleza developer, clearly पढ़िए, बताता हूं क्या लिखा है। क्या कहना है, केस वही है जो हम आज बात करते हैं। आज जो आप लॉ पढ़ते हैं कि अगर कोई भी मैटर अपील में गया है तो वो मैटर रिवीजन में नहीं आ सकता, उसके पीछे का बेस लॉजिक है सीआईटी वर्सेस फॉर्टेल्जा डेवलपर 2015। यही वो जजमेंट था जिसने एक नींव रखी आज के इस लॉ की कि अगर मैटर अपील ने डिसाइड कर लिया है फिर वो मैटर कहां नहीं ला सकते आप, 263 में इन्वोक नहीं किया जा सकता, जहां से डॉक्ट्रिन ऑफ पार्शियल मर्जर 263 में अफर्म किया गया था। यही वो केस है, जरा पढ़िएगा। Can CIT invoke revisionary jurisdiction under 263 when the subject matter of revision has been decided by CIT appeal and the same is pending before tribunal? अगर मैटर CIT appeal ने डिसाइड कर लिया है तो क्या 263 में उसे इन्वोक किया जा सकता है जब तक कि ट्रिब्यूनल का ऑर्डर नहीं आया है? आंसर इज नो। अगर मैटर अपील में है तो यहां आ ही नहीं सकता, और यही वो केस था जिसने आज जो आप ये लॉ पढ़ रहे हैं वो बनाया है। When the order of first appellate authority is complete and appeal is pending before tribunal, the commissioner is precluded from invoking 263 for revision for the very same matter decided by first appellate authority. Since the law provides that commissioner under 263 can revise only those matter which has not gone for appeal. Accordingly, High Court held that the order passed by AO got merged with the order of first appellate authority. The same issue can't be revised by invoking the revisionary jurisdiction under 263. Game over. Multiple choice question as well as some question, few for your practice, few unsolved. आप देखेंगे करीब करीब 5 क्वेश्चंस यहाँ पे अनसॉल्व रखे हैं एंड 2 क्वेश्चन हमने यहाँ पे सॉल्व रखे हैं। ठीक है सर, सबसे पहले सॉल्व क्वेश्चन को देखते हैं। Read the question.
It's a very good question asked in May 2015. Question क्या है? राम प्यारे लिमिटेड के केस में असेसमेंट कंप्लीट होती है 143 सबसेक्शन 3 के अंदर में, एंड असेसी प्रेफर करता है एक अपील बिफोर सीआईटी अपील, और इससे रिलेटेड अब आपसे दो क्वेश्चन पूछे गए, एक 263 से रिलेटेड होगा, एक 264 से रिलेटेड होगा, ताकि दोनों एक एक क्वेश्चन देकर के आपको एक ही साथ दोनों के पावर्स पूछ लिए जाएं। चेक कीजिएगा। The assessment of Ram Pyare Limited was completed under 143.3 with an addition of 15 lakh to the returned income. The assessee company preferred an appeal before CIT appeal which is now pending. तो सीआईटी अपील के सामने कोई मैटर पेंडिंग है, ठीक है। In the backdrop, answer the following. Can assessee seek company revision under 264 in respect of matter other than those preferred in appeal? बताइए क्या मैटर 264 में लेके आ सकते हैं other than the matter which are preferred in appeal? Answer is no. Why? 264 के अंदर में टोटल मर्जर वर्ड अफर्म्ड है, जिसका मतलब ये होता है अगर एक भी मैटर के लिए आप कहां चले गए, अपील में चले गए, कोई भी मैटर के लिए 264 में आ सकते नहीं। चेक कीजिएगा आंसर क्या लिखना होगा हमें, 264 सबसेक्शन 4 जो रिस्ट्रिक्शन लगाता है कि कब अपील यहां पे एक्सेप्ट नहीं होगी, और वहीं पे हमने ये लिखा था The commissioner shall not revise order under 264 where such order has been the subject matter of appeal. लीजिए साहब। Thus, the concept of total merger would apply in case of 264. Therefore, under 264, commissioner cannot revise an order which is pending before CIT appeal, even if revision pertains to a matter other than the matter covered under an appeal. It should be other than, not other than. It should be other than the matter, mm, other than the matters covered in appeal. Question पहला बहुत इजीली आपका जवाब आ जाएगा। क्वेश्चन दूसरा, can commissioner make a revision under 263 bond in the respect of matter covered in appeal and other matter? Answer is no. इसका जवाब अगेन नो आएगा या पार्शियली नो आप कह दीजिए। जो मैटर अपील में है वो मैटर छोड़ के अदर मैटर 263 में आ सकता है, बिकॉज यहां पे doctrine of partial merger affirm किया गया है। क्या लिखना होगा? 263 का ही पावर लिखना होगा। The commissioner has power to decide an order, to decide an order which is prejudicial to revenue even if the order is subject matter of appeal before CIT appeal. However, the power of CIT under 263 shall extend only to matter which has not been considered and decided by appeal. Here again, doctrine of partial merger would apply. In case where appeal is pending, not yet decided, CIT cannot exercise its revisionary jurisdiction In respect of those which are subject matter of appeal. तो जो सब्जेक्ट मैटर ऑफ अपील हो गए उस पे 263 नहीं हो सकता, अदर देन दैट 263 हो सकता है। इतना इजी क्वेश्चन था मई 2015 में। सर कितने मार्क्स को आया होगा ये? मुझे लगता है 6 मार्क्स बहुत हो गए, 3 एंड 3, 3 एंड 3 से ऊपर का ये आ नहीं सकता। 4 मार्क के लिए भी आता तो मैं इसे एकदम वेल एंड गुड कहता, ये 4 मार्क के ऊपर का कंसेप्ट भी नहीं है। एक ही कंसेप्ट आपको याद रखना है, total merger partial merger, game over. उससे ऊपर का तो 4 मार्क्स भी मेरे हिसाब से बहुत सफिशिएंट होंगे अगर इसको 4 मार्क अलॉट किया होगा तो। प्रैक्टिकली आई डोंट नो इसको कितने मार्क्स अलॉट किए गए थे 2015, मतलब वे बैक क्वेश्चन है। डन सर। प्रॉब्लम नंबर 2 देखिए, रीड इट आउट। बहुत घुमाया गया है, कई जबरदस्त खिचड़ी रखी गई है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना तो मजा आ जाएगा चैप्टर में। क्या आपको नहीं लगता ये केस वही आईसीआईसीआई बैंक वाला केस है जहां पे पहले 143.3 हुआ और इसके बाद 147 हुआ, तो समय कहां से रिकून किया जाएगा? 2 इयर्स। हमने सबसे पहले लिखना होगा कि जब भी ऑर्डर पास करना होगा time limit is 2 years from the end of financial year in which order ought to be revise was pass. हालांकि in case of ICICI bank हमने ये देखा था जो ओरिजिनल टाइम लिमिट है ये 143.3 से काउंट किया जाएगा, ना कि 147 से, रीअसेसमेंट से। Getting it और not? Under 263 provides that no revisional order shall be made after the expiry of 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was passed. The issue under consideration is whether the period of limitation for an order under 263 has to be reckoned from original order passed or from the order of reassessment under 147. The facts are similar to in the case of CIT versus ICICI Bank Limited, wherein the above issue came up before the Bombay High Court.
Wherein it was held that in such cases where the subject matter of revision was not same as subject matter of reassessment, जब दोनों मैटर अलग-अलग होंगे तो टाइम लिमिट कहां से काउंट किया जाएगा? ओरिजिनल असेसमेंट से एंड नॉट रीअसेसमेंट। सर हालांकि मुझे एक बात बताइए, जो मैटर रिवाइज कर रहे हैं और रीअसेसमेंट वाला मैटर अगर सेम रहता तो, अगर मैटर सेम रहता तो 147 से काउंट किया जाता। सिंस अगर मैटर सेम नहीं है तो ओरिजिनल से काउंट करना होगा। In this case, the period of limitation as referred in 260C with, uh, 263 is with reference to assessment in which claim of the assessee as to deduction under 36(1 on account of provision of bad debts in respect of foreign exchange rate difference was considered. These issues were not subject matter of reassessment, which were only in respect of special reserve created by bank. Accordingly, applying the rationale of the Bombay High Court cited above, the period of limitation shall be reckoned with reference to original assessment order and not from the order of reassessment. Therefore, in this case, the revision proceedings are barred by limitation and the original assessment was passed in 2017 and revision order should have been passed by 2020. However, the revision order was passed on 31st August 2020, hence the same is barred by the limitation. बताइए, दो क्वेश्चन हम लोगों के सॉल्व थे, दोनों क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन क्वेश्चन। आपको लगता है ऐसा कोई मैटर है जो हमने इसमें डिस्कस नहीं किया? Almost every matter has been discussed. Unsolved पे चलते हैं, अपना धर्म निभाते हैं। Question number 1, mark this question as important. यहां पे आपको 264 सबसेक्शन 4 की झलक देखने को मिलेगी, चेक कीजिएगा, ये क्वेश्चन मॉड्यूल में भी है। An assessee who has served with the order of assessment under 143(3 on 1/1/2021 has filed an application against this order before CIT under 264 on 11/1/2021. Stop. आपको नहीं लगता 11 दिन के अंदर ही उसने एप्लीकेशन कर दी? However, CIT refused to entertain the application on the pretext of premature application. Assessee seek your opinion. बिल्कुल सही है CIT. It's a premature application, application accept होना ही नहीं चाहिए। हालांकि एक जनरल प्रैक्टिस ये कहती है कि सीआईटी क्या करेगा, उसे लेगा, अपने पास रख लेगा और बाद में आपको देगा। तो कोई एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं हो सकता जब तक कि टाइम लिमिट तो फाइल एंड अपील खत्म ना हुआ हो या असेसी ने एक्सप्रेसली वेव ऑफ ना किया हो। क्या लिखना होगा? सेक्शन 264 सबसेक्शन 4 लिखना होगा। आइए लिखते हैं।
प्रॉब्लम नंबर 1, जैसा कि मैंने कहा था चैप्टर चालू होगा और आज ही खत्म हो जाएगा। थे ही दो section. As per section 264 subsection 4, CIT cannot revise the order under section 264 unless, point number 1, time limit to file an appeal is not over and assessee has not waived off his right to file an appeal. Here, application for revision under section 264 is received within 11 days, which is premature because the time limit to file appeal is not over, that is 30 days. Further, assessee has not waived off the right to file appeal. Hence, CIT was correct to reject the application. Practical aspect, ये आप एग्जाम में नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, आपके लिए बता रहा हूं मैं। CIT will keep the application in safe custody till the time limit for filing an appeal is over. Practical ground, practical reality, practical solution. Done sir. First question done हो गया साहब। दूसरा question, problem number 2. The assessment for the assessment year 17-18 was complete under section 143.3. Considering various claims so made by assessee in December 2018. ठीक है साहब। Subsequently, this was reopened under 147 on certain issues, but excluding the claim of assessee as to lease equalization fund. बच्चों को प्योर कंफ्यूज करने की कोशिश लीज इक्वलाइजेशन फंड के नाम से। कई बच्चे ने पढ़ा नहीं होता ना उसने देखा हुआ होता है, लेकिन आपका क्वेश्चन यहां छिपा ही नहीं, क्वेश्चन आपका छिपा है यहां। वैसे भी 143 और 147 आ गया तो आपको यहां तक के तो समझ में आ गया होगा क्वेश्चन क्या है। टाइम लिमिट रिकून कहां से करना, ओरिजिनल असेसमेंट से या रीअसेसमेंट से। The order of reassessment was passed in 2019 November. ठीक है। The CIT under 263 pass an order in April 2021 rejecting the claim of assessee. The assessee challenged the action of CIT is not sustainable because the same was barred by limitation. बताइए, बिल्कुल हो सकता है barred by limitation, क्योंकि टाइम लिमिट कहां से काउंट किया जाएगा, ओरिजिनल असेसमेंट से टाइम लिमिट काउंट किया जाएगा, ना कि रीअसेसमेंट से। लिखना क्या होगा, सबसे पहले तो टाइम लिमिट लिखना होगा 2 इयर्स का, सीआईटी वर्सेस आईसीआईसीआई बैंक का केस आपको देना होगा, एंड फाइनली कंक्लूजन लिखना होगा। ये लीज इक्वलाइजेशन फंड का इस पूरे प्रॉब्लम से कोई लेन देन नहीं, लेकिन जिस साल जिस अटेम्प्ट में ये क्वेश्चन आया था बच्चे एकदम डर गए, <coughs> एक्सक्यूज मी, बच्चे एकदम डर गए कि सर ये लीज इक्वलाइजेशन फंड क्या है। मैंने बच्चों को याद दिलाया, मेरे कुछ बच्चों को, मैं बोला काहे डर रहे हो, पहले प्रॉब्लम तो देखो, ये लीज इक्वलाइजेशन फंड सिर्फ घुमाने के लिए दिया है, ये लोग तो हमें हाँ बेवकूफ बना रहे, क्वेश्चन यहां छुपा था। समझ में आ रही बात?
तो सर आइए क्वेश्चन देखते हैं, आंसर लिखते हैं। Problem number 2, CIT under section 263 shall pass revision order within 2 years from the end of financial year in which order ought to be revised was passed. In case of CIT versus ICICI Bank, the issue arises as to reckoning the period of limitation and it was held by court that where subject matter of assessment and reassessment are not same, the time limit shall be counted from original order and not the reassessment order. Hence, in the above case, the time limit shall be counted from original order and not reassessment order.
Done sir. चलिए, नहीं नहीं मैं अभी क्वेश्चन आगे के सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, डोंट वरी। मैं जानता हूँ आपको ब्रेक की जरूरत है और आपको ब्रेक मिलेगा साहब। यहाँ पे तीन क्वेश्चन बाकी है, problem number 3, problem number 4, problem number 5, ये तीन क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। हम एक काम करते हैं, सबसे पहले ब्रेक के बाद आते हैं और ब्रेक के बाद आकर के नया चैप्टर शुरू कर देते हैं मेरे हिसाब से। और at the end, at the end, wait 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 wait, एक पंगा हो गया सर। पंगा ये हो गया, हमने 263, 264 लिखा ही नहीं, उसके पहले हमने प्रॉब्लम सॉल्व कर दिए। तो क्या करना होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे और उसके आगे 263, 264 लिख डालेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चैप्टर के आगे जाकर के देख लेना। अब ये हो चुका है, मेरे को याद था प्रोविजन करने के बाद, बट फ्लो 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 के अंदर में हम लोग आगे आ गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे अगर आप देखें तो आप नहीं लिखे तो भी चल जाएगा, क्योंकि इतना छोटा सा मैटर है और यहाँ पे सिंप्लीफाइड एनालिसिस भी दिया है। तो एक काम कर लो, मत लिखो, लिखने पे भी टाइम बिल्कुल मत वेस्ट करो अभी इस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए जहां हम एक्चुअली भूल गए। पर आप एक काम कर सकते हैं, नोट्स में लिख सकते हैं 263, 264 कंप्लीटली रेफर फ्रॉम नोट्स। एक काम कर लो, हम टाइम वापस से वेस्ट नहीं करते, लिख लो कंप्लीटली रेफर फ्रॉम नोट्स। और हम लोग ब्रेक के बाद आकर के क्या कर लेते हैं सर, ब्रेक के बाद आकर के हम लोग एक नया चैप्टर चालू करते हैं फ्रेश मूड से, और इसके जो क्वेश्चन है एट द एंड आज के लेक्चर में एट द एंड में कर लेंगे या बचे हुए कल कर लेंगे। डन सर, आप एक ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक के बाद मैं आपको मिलता हूं वापस से। जी welcome after the break, let us start. 263 का कुछ क्वेश्चंस बाकी है, 264 के कुछ क्वेश्चंस बाकी है, ये क्वेश्चंस खत्म कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। मेरा प्लान ये था कि मैं डायरेक्टली नया चैप्टर चालू करूं, फिर मैंने सोचा यार तीन क्वेश्चन तो बाकी है, तीन क्वेश्चन के लिए कहां हम लोग नया टॉपिक चालू करते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो फटाफट क्वेश्चन निपटाते हैं और फिर ही नए चैप्टर के ऊपर जाते हैं, राइट। <clears throat> वैसे भी नया चैप्टर जो होने वाला है वो सर्च एंड सीजर होने वाला है, और सर्च एंड सीजर के लिए आपका माइंड फ्रेश होना बहुत जरूरी है। तो मैंने सोचा कि चलो जितना टाइम है ये खत्म कर दें और आपको बेसिक्स ऑफ सर्च थोड़ा सा बता दें, और प्रोविजन सर्च के जो चालू करें वो कल से चालू करें। So let us start.
हमने ऑलमोस्ट कितने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, दो क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। मैं हूं पेज नंबर 17 के ऊपर, 7.17 के ऊपर। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। मई 2017 में आएगा एक क्वेश्चन, यस और no. Mrs Santosh filed a return of income for the assessment year 1920 declaring a total income of 3.15 lakh. ठीक है। The return was processed under 143.1 and later the case was selected for scrutiny in 143.2 was issued. ठीक है साहब। The AO, after being satisfied with the replies given for the inquiry, completed the assessment by by accepting the declared income. ठीक है। Subsequently, commissioner invoked revisionary jurisdiction under 263, holding that the AO has not made inquiry properly and is invoking of revisionary jurisdiction justified or not. अच्छा, जरा समझिए केस क्या हुआ है। केस को एक बार फिर से पढ़िए, आपको समझ में आएगा क्वेश्चन क्या है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझा होगा तो केस एक बार फिर से पढ़िए। केस कहता है सबसे पहले आपने रिटर्न भरा, रिटर्न के बाद में आपका प्रोसेसिंग हुआ 143.1 के अंदर में, और फिर इसी बेसिस पे आपको स्क्रूटनी नोटिस दे दिया गया 143.2 के अंदर में। और इसके बाद क्या हुआ, AO after being satisfied with the replies given for the inquiry, AO ने जितनी इंक्वायरी करी उसके अगेंस्ट में उसको सेटिस्फाई रिप्लाई मिल गया। सबसीक्वेंटली कमिश्नर ने 263 इन्वोक किया। सबसे पहले देखते हैं 263 के तहत पावर क्या है। 263 के पावर है कि अगर कोई भी ऑर्डर पास हुआ है which is erroneous and prejudicial to the interest of revenue, then 263 can be invoked wherein assessee can either enhance, modify और cancel the assessment, sorry set aside the assessment and direct fresh assessment. ये पावर 263 के अंदर में लिखा है। फिर एक्सप्लेनेशन कहता है 263 का कि बॉस कब हम लोग, एक्सप्लेनेशन 2 कहता है कब हम लोग एरोनियस मान सकते हैं। पहला केस, अगर एओ ने कोई भी ऑर्डर पास किया है without before giving any inquiry और इन्वेस्टिगेशन, अगर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी के बगैर कोई एओ ने ऑर्डर पास किया है तो हो सकता है। दूसरा, कोई रिलीफ दिया गया है without actually taking the claims, yes और नो। कोई ऑर्डर पास किया है without giving the without following the instructions और guideline given by the board, तो ऐसे केसेस में क्या किया जा सकता है, उसे एरोनियस या डीम्ड एरोनियस माना जा सकता है और फिर prejudicial to the interest of revenue को देख के 263 किया जा सकता है। अब इस केस में क्लियर कट बोला है कि बॉस वो सेटिस्फाइड था और उसने सारे रिप्लाईज देखे थे, इंक्वायरी की थी। अगर हम ये अज्यूम कर लें कि बॉस इंक्वायरी जो हुई थी, यहां पे तो लिखा है AO is being satisfied with the reply given for inquiry, completed the assessment by declaring the income.
स्टिल 263 ओपन किया, तो हो सकता है जो इंक्वायरी उसने की वो इंक्वायरी प्रॉपर नहीं होगी। और अगर हम इस अजम्पशन पे चलें कि इंक्वायरी तो हुई थी लेकिन एओ ने इंक्वायरी पूरी प्रॉपर नहीं करी थी, तो मेरे हिसाब से 263 जो ओपन किया वो वैलिड है। हाँ, अगर इंक्वायरी कंप्लीट इंक्वायरी थी तो फिर 263 ओपन होने का कोई सवाल उठता नहीं। तो अगर इस अजम्पशन से सॉल्व करें कि इंक्वायरी एक प्रॉपर इंक्वायरी हुई थी तो फिर नहीं हो सकता, अदरवाइज ये चीज हो सकती थी। तो हमें दोनों एंड के ऊपर रिप्लाई लिखने पड़ेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। 263 लिखना होगा सबसे पहले, जो हमें बताएगा कि उसका पावर क्या है। Problem number 3, section 263 which deals with the power of CIT to pass revision order if the order passed by subordinate is erroneous insofar as prejudicial to the interest of revenue. The CIT may call for records and after giving opportunity of being heard pass such order as he deemed fit. An order shall be deemed to be erroneous if, point number A, order was passed without making inquiry or verification.
Point number B, the order is passed allowing the relief without inquiring into the claims, assuming inquiry was properly made by AO, not properly made by AO. Invoking 263 is not justified. Inquiry तो हुई थी पर ढंग से नहीं हुई थी। Invoking 263 is justified. लीजिए साहब, उसने बोला है इंक्वायरी हुई थी, बट फिर भी 263 अगर इन्वोक हुआ था तो ये माना जा सकता है कि अच्छी से हुआ था या नहीं हुआ था, उस बेसिस पे किया जा सकता है। Done sir, okay sir. Question number 4 पे आइए sir. The AO made two addition in assessment of Rohit and company. दो एडिशन किए गए, किसके केस में किए गए? रोहित एंड कंपनी के केस में किए गए। Sole proprietorship firm, disallowance under 43B was 10 lakh and unexplained cash credit was 80 lakh. To be honest, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इन दो चीजों के मीनिंग आपको पता होने जरूरी नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम वहां है ही नहीं। The firm filed an appeal before CIT appeal in respect to second addition only. मतलब हमने सिर्फ फर्म के अनएक्सप्लेन्ड कैश क्रेडिट के अगेंस्ट में सीआईटी अपील में गए। CIT appeal confirm the addition. Further, the assessee has filed an appeal to appellate tribunal with respect to addition of unexplained cash credit against the order of CIT appeal. हम सीआईटी अपील में गए, सीआईटी अपील में केस हार गए, हम ट्रिब्यूनल के पास गए इसी चीज को लेकर के। The appellate tribunal also confirmed the addition. Appellate tribunal में कंफर्म कर दिया। He then preferred the revision petition before CIT under 264 for disallowance under 43B. बताइए, दो मैटर थे, दो मैटर में से एक मैटर के लिए आप कहां चले गए? अपील में चले गए, अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास चले गए। अब दूसरे मैटर के लिए क्या आप सीआईटी में जा सकते हैं ये बोल करके कि भैया मैं वहां से हताश हो चुका हूं, आप मुझे रिलीफ दीजिए? आंसर अभी से कह देता हूं नो, क्योंकि 264 में पार्शियल मर्जर अफर्म होता है। 264 सबसेक्शन 4 यहां लिखना होगा। The petition has been rejected on the ground that assessment was a subject matter of appeal before appellate tribunal. Is the petition maintainable? May 2018 का क्वेश्चन है, मतलब अभी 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 कुछ सालों पहले आया हुआ ओल्ड सिलेबस के अंदर में क्वेश्चन था। क्या जवाब देना होगा? 264 सबसेक्शन 4 लिखना होगा, डॉक्ट्रिन ऑफ टोटल मर्जर का हवाला देना होगा, मैटर ओवर। चलिए साहब आइए लिखते हैं। प्रॉब्लम नंबर 4, पेज नंबर डाल दीजिएगा। As per section 264, the CIT subsection 4 डाल दीजिए, oblique PCIT shall have no power to revise an order which is the subject matter of appeal before CIT appeal or tribunal, even if the relief claimed on petition is different from appeal. In case of section 264, total merger is affirmed.
where total order merge with the order of higher authority. Hence, revision petition under section 264 is not maintainable. लो साहब, बहुत हार्ड क्वेश्चन, मैं जानता हूं बड़ा हार्ड क्वेश्चन है, आप नहीं झेल पाएंगे इतने हार्ड क्वेश्चन, बट आप देख लीजिए साहब, क्या ये सच में उतने हार्ड अब लग रहे हैं? डन सर, बहुत हार्ड है ना, बहुत हार्ड हो रहा है ना Direct Tax. मैंने आपको वादा किया था सर दिन का सबसे फेवरेट लेक्चर होगा और मुझे उम्मीद है कि ये चल रहा है, अलॉन्ग विद प्रॉब्लम्स चल रहा है सर। आइए fifth and the last question. Om Enterprises, a partnership firm, filed its return for the assessment year. The assessment was carried out under 143.3, was completed on 15 June, and AO makes two addition to the income, namely addition of 3 lakh for unexplained cash credit and addition of 3 lakhs under 40 AIA due to non-furnishing. To be honest, ये आपको अभी जानने की जरूरत नहीं, लॉजिकली आगे बढ़िए। The assessee being aggrieved contested that the addition of 8 lakh under section 68 and made an appeal to CIT appeal. The appeal was decided in January 21 against the assessee. Now the assessee seek your advice as to whether it should apply for revision under 264 for, for rectification under 154 to the AO as regards to disallowance under 40 AIA advice. May 2018 new syllabus.
आप ही जवाब दीजिए, मैं नहीं जवाब दूँगा सर। एक मैटर के लिए वो सीआईटी अपील में चले गए हैं, क्या 264 के अंदर में आ सकते हैं क्या? आंसर इज नो। क्या 154 में जा सकते हैं क्या? जा सकते हैं, only if there is a mistake apparent from record. Mistake apparent from record होगा, बिंदास जाइए, क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि 264 के ऑर्डर में खुद सीआईटी कौन होते हैं? इनकम टैक्स अथॉरिटी होते हैं, जो 154 में अपनी कोई मिस्टेक क्या कर सकते हैं, सुधार सकते हैं। तो सर 154 में जा सकते हो only if there is a mistake apparent from record. 264 में तो जाने का सवाल ही नहीं उठता, because 264 talks about total merger. आप देख, खुद देख लीजिए 264 से टोटल मर्जर से रिलेटेड कितने क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर में आए हैं, आपको खुद ही पता चल जाएगा सर। आइए लिखिए, काम खत्म करते। Excuse me, don't worry, normal सर्दी है। चलो sir, similar type of question, problem number 5, under section 264। Exam में अंडर सेक्शन मत लिखना, पूरे वर्ड लिखना अंडर सेक्शन, राइट। यहाँ पे टाइम के कमी के कारण हम लोग लिख रहे हैं, ये बात याद रखना। अंडर सेक्शन 264 PCIT oblique CIT, ये भी जितने कोशिश हो पूरा लिखना। Can revise an order passed by subordinate provided it is not a subject matter of appeal before CIT appeal or tribunal. <coughs> Even if relief claimed in appeal is different. The concept of total merger is affirmed under section 264 where order of authority merge with the order of higher authority. Under section 154, If there is mistake apparent from record, then a rectification can be passed. And the concept of partial merger would apply under section 154. Hence, Om Enterprises can seek for 154 but cannot seek for 264. बहुत हार्ड। डन है सर जी। चलिए साहब, पांच अनसॉल्व्ड, दो सॉल्व्ड, सात क्वेश्चन इस चैप्टर से, seven question we have considered here. आइए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे चल लेते हैं। पेज नंबर थर्टीन पे आ जाइए, ताकि अच्छा मैं आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्यों दिया उसके पीछे का भी एक लॉजिक है। मैंने आ, बहुत सारे रेफरेंस बुक देखी है, बिलीव मी, बट कहीं पे भी एमसीक्यू कवर नहीं किया गया और मैंने कवर किया, उसका लॉजिक क्या था। दो मैं भी सेपरेटली एमसीक्यू बुक आप लोग को दे रहा हूं, लेकिन प्रॉब्लम जो मैंने देखा है, जो CA Final वाला बच्चा होता है उसके पास पढ़ने के लिए इतना सारा मटेरियल होता है, तो वो सेपरेटली एमसीक्यू बुक पढ़ता नहीं और वो उसको प्रैक्टिस ही नहीं करेगा। And I can not I can not take the risk. Yes sir, मैं बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता आपके एमसीक्यू को मैटर को रिलेटेड। यस और नो। मैंने एमसीक्यू बुक के अंदर में ऐसे एमसीक्यू डाले हैं जो मल्टीपल चीजों से रिलेटेड है, एक चीजों से रिलेटेड नहीं है। इसीलिए आप अगर एमसीक्यू बुक खोल के देखोगे तो उसमें सबसे बेहतरीन क्वेश्चन डाल करके रखे हम लोगों ने। यस yes, मैंने इसके पहले, मैं आपको खुद बताता हूं, इसके पहले वाले जो एडिशंस थे उसके अंदर में बहुत सारे एमसीक्यू डाल रखे थे, इवन छोटे छोटे भी एमसीक्यू मैंने डाल रखे थे, लेकिन इस बार मैंने उसमें से बहुत सारे काट छाट काट छाट कर दिया, क्योंकि मेरे को ऐसा लगा कि फाइनल लेवल पे नंबर ऑफ एमसीक्यू से ज्यादा क्वालिटेटिव एमसीक्यू ज्यादा इंपॉर्टेंस रखेंगे, looking towards the past examination. तो मैंने इस बार एमसीक्यू बुक के अंदर में और जबरदस्त चेंज किया, क्वेश्चनेयर के अंदर में और जबरदस्त चेंज किया, और मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि एमसीक्यू बुक जो आप उठाओगे वो सीधा एंड में उठाना। मैं वैसे भी उसको रिलीज बाद में ही करने वाला हूं। एमसीक्यू बुक जो उठाओगे वो सीधा एंड में उठाना, उसके पीछे का सिंपल सा लॉजिक ये है क्योंकि अब जो मैंने एमसीक्यू फ्रेम करे हैं या जो एमसीक्यू लिए हैं वो दो से तीन कंसेप्ट को मिला करके पूछे गए एमसीक्यू है, तो इतने इजी एमसीक्यू नहीं होंगे। हेंस इजी वाले एमसीक्यू मैंने यहां रख दिए बुक के अंदर में और टेक्निकल एमसीक्यू मैंने वहां रख दिए, सो that आपका इजी और यू नो कॉम्प्लिकेटेड एमसीक्यू दोनों एक साथ हो जाए। ऑब्जेक्टिव इस तरीके से था। So where the matter of the order has been subject matter of any appeal, other subject matter of order cannot be revised under 264। बिल्कुल ट्रू है, because doctrine of total merger would apply. If the assessee files an application to PCIT for revising the order under 264, the revisionary order has to be passed within one year from the end of financial year in which application is made. आपको याद आ रहा है सर? Yes. The concept of total merger was applicable in case of 264 and partial merger is applicable in case of three sections. कुछ अगर आपको याद हो तो ये आंसर आपका आना चाहिए। सर यहाँ पे 147 भी तो होगा, बिल्कुल होगा 147 भी, पर ऑप्शन में नहीं दिया है, तो this is the best possible answer. Total merger 264, partial merger in 263 and 154. This is the suitable answer C.
When the matter of order, MCQ fourth, when the matter of order has been subject matter of any appeal, any other matter of that order cannot be revised under 263. False. Doctrine of partial merger है 263 में, तो जो मैटर अपील में गया उसको छोड़ के दूसरा मैटर 263 में हो सकता है, 264 में ऐसा पॉसिबल नहीं है। Last MCQ, which of the following can be filed without fees? Appeal against the AO to commissioner appeal, fees लगता है। अपील टू आईटीटी, फीस लगता है। Memorandum of cross objection and application for revision under 264, इसको भी फीस लगता है। And answer is C, memorandum of cross objection को कोई फीस लगता नहीं। So this was a mixed MCQ of appeal as well as revision. मालिक डन, यहां तक के seven topics we have done, we have completed seven topics till now. So lecture number 14, seven topic we have done. कैसा लग रहा है सर आपको, मुझे यहाँ पे नंबर पे मैसेज करके जरूर बताइएगा। टॉपिक में अगर कोई डाउट होगा तो मैं आपके मैसेज का इंतजार करूंगा। उम्मीद है आप मैसेज भेजने के बाद थोड़ा पेशेंस रखेंगे, एटलीस्ट एक दो दिन का, मैं आपके डाउट जरूर क्लियर करते जाऊंगा। डन सर, मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? चार्ट के ऊपर चलते हैं, चार्ट के ऊपर असेसमेंट के वापस चलिए, वहां जाकर के कुछ और पढ़ना अभी जरूरी है। यस और नो। नेक्स्ट टॉपिक पे जाने से पहले सबसे पहले घर से निकलते ही, कुछ दूर चलते ही सबसे पहले क्या होगा बॉस, रिटर्न भरा जाएगा सेल्फ असेसमेंट टैक्स के बाद। इसके बाद आपका समरी असेसमेंट होगा, समरी असेसमेंट के बाद आपका 142(1 के तहत इंफॉर्मेशन मंगाई जाएगी। उस बेसिस पे आपके इधर रेगुलर असेसमेंट होगा या तो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होगा। ऑर्डर निकलेगा 156 के अंदर में। ऑर्डर आपको पसंद आया, ऑर्डर आपको पसंद नहीं आया, पसंद आया पे कर खत्म कर, पसंद नहीं आया तो तीन रास्ते हैं, अपील, रिवीजन, रेक्टिफिकेशन। अब समझा वो चार्ट क्या बनाया गया था, अपील, रिवीजन, रेक्टिफिकेशन। अब जब हम बात करते हैं रिवीजन की, बताइए 263 होगा या 264? करेक्ट, 264 होना चाहिए, वो 263 नहीं हो सकता। Getting it और not? So appeal, revision, rectification, ये तीन रास्ते हैं आपके पास न्याय पाने के, बराबर है। इन फ्यूचर आगे जाइए, इन फ्यूचर आपके खिलाफ कुछ मिला, कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, मैटर ओवर। इन फ्यूचर आपके खिलाफ अगर कुछ मिल जाता है, छोटा मिला या बड़ा मिला, छोटा मिला इनकम एस्केपिंग असेसमेंट करके मैटर खत्म कर देंगे। लेकिन अगर बड़ा मिला तो फिर सर्च सीजर वाले सेक्शंस आते हैं, पावर वाले सेक्शंस आते हैं, और वही हमारा है नेक्स्ट टॉपिक। अगर आपको याद होगा तो चार्ट के अंदर में, वही असेसमेंट चार्ट के अंदर में क्या-क्या बचा है, एक बार चार्ट जाके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। एक हमारा बचा है सेटलमेंट कमीशन, दूसरा बचा है एएआर जो सबसे पहले लिखा है ऊपर, तीसरा सर्च एंड सीजर वाला मैटर बचा है, और चौथा एक जो पार्ट वहां पे नहीं लिखा है जहां से मॉड्यूल 2 की शुरुआत होती है वो होता है क्लबिंग। पिछले बार तक के क्लबिंग जो रखता था मैं वो मॉड्यूल 2 के अंदर में रखता था, इस बार से मैंने यहां रख दिया और यहां से हम लोग उल्टा लिंक लगाएंगे मॉड्यूल 2 की। डन। और कुछ मिसलेनियस टॉपिक है जो इसी से रिलेटेड है वो भी हम लोग देखेंगे। तो इतने ही टॉपिक आपके मॉड्यूल 1 के अंदर में बचे हुए हैं और फिर मॉड्यूल 1 क्या हो जाएगा आपका, ओवर हो जाएगा। डन साहब, चलिए साहब निकालिए नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका सर्च एंड सीजर। बुक निकालिए जरा, search and seizure. Colour combination देखिए सर, ब्लैक रखा गया है, सर्च एंड सीजर, काला धन। कलर कॉम्बिनेशन कुछ जगह पे सोच समझ के रखे गए हैं। हमारी जो डीटी टीम है ये बहुत सोच समझ करके रखती है और उनको बड़ा प्ले करने में मजा आता है इन कलर्स के साथ, और वो मेरे को बताते भी है खुश होकर के कि सर देखो हम लोगों ने ऐसा किया है। Yes we have a team, जो टीम हमारे साथ वर्क करती है। इनफैक्ट वी स्मार्ट में हर टीचर के साथ एक टीम है जो वर्क करती है उनके साथ साथ, नहीं तो इतना सर पॉसिबल ही नहीं है कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा नोट्स निकले, क्वेश्चन आंसर्स के रिप्लाई हो, बहुत सारा चीज होती है। मतलब ये लेक्चर यहां से लेकर के आप तक के पहुंचाने के लिए बहुत ज्यादा प्रोसेस है और बहुत ज्यादा मेहनत लगती है साहब। लेकिन मैं खुश हूं, मेरी टीम बहुत अच्छे से वर्क कर रही है। चलिए टॉपिक है सर्च एंड सीजर, गलत है नाम, टॉपिक का नाम होना चाहिए search and survey. Yes, seizure एक पावर है, बट you know traditionally से ही ये लिखते आ रहा है सर्च एंड सीजर, इसी के लिए मैंने भी इस टॉपिक का नाम सर्च एंड सीजर रख दिया। हालांकि इस टॉपिक का नाम होना चाहिए सर्च एंड सर्वे। एकदम प्रैक्टिकल बात बताता हूं, अगर आप देखोगे तो एक बहुत बड़ी लिस्ट आपको यहां पे दिखती है सेक्शंस की, और है भी और होनी भी चाहिए। एक बहुत बड़ी लिस्ट है यहां पे सेक्शंस की। कुछ बातें और पिछले मॉड्यूल के हिसाब से अगर इस मॉड्यूल में आप देखेंगे तो कुछ कुछ सेक्शंस जो थे वो मैं कहीं और कवर करता था और अब मैंने उसको यहां ला लिया और मुझे लगा कि ये बहुत ज्यादा सेंसिबल है, लॉजिकल है इन सेक्शंस को यहां कवर करना। जैसे कि अगर आप नीचे आएंगे तो यहां देखेंगे 69, 69 ए बी सी वाली सीरीज। पहले मैं इसे पीजीबीपी के साथ कवर किया करता था, कुछ पार्ट इसका कैपिटल गेन के साथ कवर किया करता था, मैंने इसे ऑल टुगेदर उठा करके यहां ला लिया ताकि मैं बोला कि यहां से आपको इसे एक्सप्लेन कर सकूं। आप देखेंगे एक बहुत बड़ी लिस्ट है, हाँ है, वाई? बिकॉज इसके साथ साथ आपका क्या होता है, प्रॉब्लम ये होता है कि आ, ये जो टॉपिक है ये बहुत सारे पावर्स रखता है और सबसेक्शंस के अंदर में बहुत सारे गेम है। बिल्कुल साहब। साथ ही साथ में अगर आप देखेंगे तो यहां पे एक और सेक्शन कवर किया है 285 BA SFT। इसके पहले मैं ये मॉड्यूल 3 के अंदर में कवर किया करता था अब तक के, पर इस बार से मैंने इसे यहां कवर करना चालू किया। मुझे लगा कि इसका एक्सप्लेनेशन अगर मैं यहां देता हूं तो बच्चों को बहुत लॉजिकली समझ में आएगा। तो कुल मिलाकर के अगर आप पिछले नोट्स अगर आप पिछले नोट्स से कंपेयर करेंगे तो यहां पे ये एडिशन है जो मैंने किया हुआ है, बताना मेरी जिम्मेदारी है, मैं बता रहा हूं, क्योंकि ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ऐसा मैं इसलिए भी बता रहा हूं क्योंकि कई बार ऐसा होता है इसके पहले बच्चा क्या करता है, सिर्फ बुक्स लेता है हमारे रेफरेंस के लिए और उसके बाद उसको लगता है कि नहीं यार मुझे अब लेक्चर भी लेने की जरूरत है, तो फिर वो आता है सर मेरे को लेक्चर चाहिए, तो फिर उसको you know क्या होता है, फिर वो बुक कंपेयर करता है कि उस बुक में तो इतना था, इस बुक में तो इतना है, ये कैसा बुक्स चेंज हुई है क्या, तो इस लॉजिक से हमें बताना पड़ता है। एक अमेंडमेंट, अमेंडमेंट कहां हुई है, 133 ए सर्वे के अंदर में क्या की गई है, अमेंडमेंट है, तो चैप्टर के अंदर में एक अमेंडमेंट है फाइनेंस एक्ट 20 से देखेंगे। आइए समझते हैं क्या सेक्शन है।
लेकिन उससे पहले आप एक चार्ट बनाइए मेरे साथ। ये चार्ट बनाना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आप एकदम फ्री फ्लो में चैप्टर से बाहर निकले। जैसे ही आपने ये स्पेस देखा, स्पेस फॉर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यहां आप एक चार्ट बनाइए। ये चार्ट मैंने बना करके रखा ब्रेक के अंदर में, और आप अभी बनाइए। वेरियस सेक्शन को चार पार्ट में डिवाइड कीजिए और इसे नंबर दीजिए। इसे 1 दीजिएगा, इसे 2 दीजिएगा, इसे 3 दीजिएगा और फिर यहां पे फोर्थ दीजिएगा। ये आपको बताया हुआ है कौन सी चीज कहां पे है। बहुत आराम से लिखना, मेरे पास भरपूर टाइम है, मैं एकदम आराम से इस चैप्टर के अंदर में जाऊंगा, एक एक पॉइंट डिस्कस करेंगे। सर्च सीजर लाइफ में पहली बार कर रहे हो, आर्टिकलशिप में भी करने नहीं मिला होगा, इसीलिए बहुत आराम से जाएंगे। एक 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 यू नो तार ओपन करने पड़ेंगे। और यहां सबसे बड़ा गेम ही सबसेक्शंस का है। हाँ, सेक्शंस का नहीं, इस चैप्टर में सबसे बड़ा गेम सबसेक्शंस का है। एक सबसेक्शन कुछ और बात बोलता है, दूसरा सबसेक्शन कुछ और ही बात बोलता है, और इसलिए आपको सबसेक्शंस लिखने बहुत अच्छे से जरूरी है। तो ये जो पेज है, इस पेज का इस्तेमाल ये चार्ट बनाने के लिए कीजिए, मजा आ जाएगा। बराबर है। मैं आपको साथ साथ में बोलने भी वाला हूं। सबसे पहले वेरियस लिखिएगा, इसके चार पार्ट बनाइएगा और फिर एक एक को मैं एक्सप्लेन करता हूं। राइट, लीजिए सर, आपके लिए हाजिर है। सबसे पहले वेरियस सेक्शंस चार पार्ट में डिवाइड कीजिए, 131, 132, 133 अदर रिलेटेड, ऐसे चार पार्ट दीजिए इसे। सबसे पहले आते हैं 131 पे। 131 के नीचे लिखिए discovery and production of evidence, discovery and production of evidence. इसके नीचे और तीन पार्ट बनाइए, 131 1, 131 2, 131 3, ऐसा तीन पार्ट। 131 1 में लिखिए power of IT, power of authority है ये, लिख दीजिए पावर ऑफ आईटी। 131 सबसेक्शन 2 में लिखिए power in DT double A, it's D not B, power in DT double A, double taxation avoidance agreement. And 131 subsection 3 में लिखिए impounding of books of account.
डन। 131 सबसेक्शन 3 पे लिखिए impounding of books of account. फिर आइए 132 पे, 132 में लिखिए सर्च, इसके नीचे दो पार्ट बनाइए, 132A 132B दो पार्ट बना के रख दीजिए, इसके नीचे कुछ मत लिखिए। हाँ, पर स्पेस जरूर छोड़ना है कुछ लिखने के लिए, हम लिखेंगे, अभी नहीं लिख रहे हैं। 132A 132B। तीसरे पार्ट पे आइए 133, इसे चार पार्ट में और डिवाइड कीजिए, 133, 133B, 133C और फिर 133A। जैसा बोल रहा हूं वैसा लिखिए, ऐसा मत कीजिएगा 133A के बाद 133 के बाद 133A, नहीं, जैसा लिखा है चुपचाप बिल्कुल वैसे ही लिखिए। 133 power to call information, 133 power to call information, 133B power to collect information, 133B power to collect information, 133C power to collect information from prescribe authority, 133A survey, survey के अंदर और तीन पार्ट बनाइए, नॉर्मल सर्वे 133A1, TDS survey 133A2, and 5 expenses survey. 133A5 expenses survey, EXP survey लिखा है, expenses survey. If it is done, other related में जाइए, वहां पे लिखिए 153AC assessment, 153A oblique C assessment, 292C presumptions, 69 series and 285 SFT। उम्मीद है कंप्लीट हो चुका होगा। चार्ट से आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि ये एक बहुत बड़ी चीज है। ऑब्वियसली आपने पेज टर्न करके ही चार्ट बनाया होगा, उम्मीद करता हूं। चार्ट से आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि बहुत बड़ी चीज है और यहाँ पे सबसेक्शंस बहुत सारे हैं जिसमें पावर बहुत अलग-अलग है। आइए सबसे पहले टॉपिक का आपको इंट्रोडक्शन देता हूं। सर्च एंड सीजर नाम के लिए है, बोलने के लिए टॉपिक होना चाहिए सर्च एंड सर्वे। इसे पढ़ा किस तरीके से जाए, जब भी आप इस टॉपिक को पढ़ते हैं मेरे हिसाब से सबसे पहले 131 पढ़िए आप। 131 पढ़ने से पहले यहाँ पे आपका 285 स्ट्राइक करेगा, वो पढ़ना होगा हमें। फिर 131 पे जाएंगे, 131 पे जाने के बाद 133 पे आएंगे और एंड में हम 132 के ऊपर जाएंगे। हालांकि क्रोनोलॉजी कहती है, आप क्रोनोलॉजी समझिए, क्रोनोलॉजी कहती है 131, 132, 133, गलत, 131, 133, 132। This is how the chapter should run और हम इसी तरीके से इस चैप्टर को रन करेंगे ताकि हमें बहुत अच्छे से इंसाइट मिल जाए। सर्च, चलिए बात करते हैं ऐसी चीज जो आई थिंक आप में से बहुत कम लोगों ने सर्च एक्चुअली देखी होगी या बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनने सर्च के असेसी के ऊपर एक्चुअली काम किया होगा। अगर काम करेंगे तो इतनी नई चीजें देखने को मिलेगी और आपको फिर ओरिजिनली पता चलेगा एथिक्स क्या होता है। यस, बहुत अच्छी चीज होती है। मैं खुशनसीब था, मैंने आर्टिकलशिप में दो सर्च वाले केसेस के ऊपर काम किया जहां पे हम लोगों ने सर्च अटेंड भी करी, हालांकि अंदर से अटेंड नहीं करने बोलते हैं, सर्च होने वाला था उस पार्ट और उसके बाद वाले पार्ट के अंदर में, और असेसमेंट के टाइम पे इसके ऊपर काम भी किया। फिर प्रोफेशनल लाइफ में भी इसके ऊपर काम किया तो और ज्यादा मजा आया कुछ क्लाइंट्स के बेसिस पे।
इसमें आपका मोटिवेशन बता दूं मैं, क्योंकि मोटिवेशन रहता ही रहता है। फीस क्या होती है सर? फीस तगड़ी मिलती है, तगड़ी मतलब खिलाना भी तगड़ा होता है और खाना भी तगड़ा होता है। यस, सर्च के अंदर का काम वैसा ही होता है। इंडिया में बहुत कम लोग हैं जो स्पेशलाइज्ड है सर्च के ऊपर, और सर्च बहुत टाइम कंज्यूमिंग एक्टिविटी है, इसलिए इसके ऊपर फीस बहुत ज्यादा मिलता है। आपका इसमें राइटअप बहुत अच्छा होना चाहिए और लिटरल सेंस में, मतलब एकदम स्लैंग लैंग्वेज में आके बोलो, आपके अंदर में you know slang में बोलते हैं जैसा अपन, बकर करने की कैपेसिटी बहुत ज्यादा होनी चाहिए कि आप कितने ज्यादा बहाने बना सकते हैं, कितना ज्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं चीजों को। अगर आपके अंदर में ये पावर है तो आई थिंक आप सर्च के लिए बने हो। मेरे को ऐसा लगता है कि मैं ये, ये चीज के अंदर में अच्छा हूं तो मैं उसके अंदर में होता हूं, इसलिए मुझे पता है। तो सर ऑफिसर्स के अंदर में भी काम होता है। सबसे पहली बात, सर्च क्या किसी भी एसएससी के ऊपर उठ करके कर दिया जाता होगा क्या? राइट, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, करीब करीब आधी घंटे का मैं एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको, लेकिन ये आधी घंटे का एक्सप्लेनेशन ये पूरे चैप्टर के अक्रॉस पे रन करेगा। ये आधी घंटे का एक्सप्लेनेशन बहुत ईमानदारी से सुनना है, और भले ही 1.3 की स्पीड पे सुनो, लेकिन 1.3 की स्पीड पे इसको सुनना जरूर, इसको स्किप नहीं करना। सबसे पहली बात, क्या ऐसे किसी आदमी के ऊपर उठ करके क्या सर्च कर दिया जाता होगा क्या? आंसर इज नो। बहुत ज्यादा सोच के समझ के किसके गिरबान में हाथ डाल रहे हो उसके ऊपर। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर सर्च हो रही है तो आप ये बात तो समझ लीजिए कि वो कहीं से भी सीधा नहीं हो सकता और वो आदमी कहीं से भी एथिकल नहीं हो सकता। एक बात। दूसरी बात, सर्च करते टाइम, सर्च करने से पहले, सर्च करने के बाद क्या होता है, ये सब एकदम आपके मन में आ रहा होगा कि हाँ भाई बहुत अच्छा सुनने को मिलेगा, पूरा डिटेल सुनने को मिलेगा, ध्यान से सुनना। सर्च किसी भी आदमी के ऊपर हो सकता है क्या? नहीं सर, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। सर्च अगर गलत हो गया, पहले ये सुन लो तो आपको क्लियर का पता चल जाए। मान लीजिए किसी भी ऐसे आदमी के ऊपर सर्च कर दिया जहां जाकर के कुछ नहीं मिला, तो बहुत लफड़े हो जाएंगे। और मैं आज आपसे कहूंगा कि आगे के प्रोविजन कल पढ़ने से बेहतर अगर पॉसिबल है, टाइम है लाइफ में, तो आज प्लीज फास्ट फॉरवर्ड के ऊपर रेड मूवी देख लेना जो अजय देवगन साहब की थी। उसमें से कई चीजें ऐसी है जो सही है और कई चीजें पिक्चराइज्ड है जो प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं होता। पर हाँ, आज अगर वो मूवी देख लोगे अजय देवगन साहब की तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपको पता चल जाएगी। और जब मैं कल आपको ये टॉपिक के अंदर में एक्सप्लेनेशन देते रहूंगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ ऐसा हुआ है और ऐसा नहीं, क्योंकि मैं इस लेक्चर के अंदर में वो रेफर करूंगा। तो इस लेक्चर के अंदर में मैं खुद आपको रिकमेंड कर रहा हूं कि प्लीज जाइए वो मूवी देखिए, कैसे भी देखो लेकिन आज वो मूवी देखना। अगर आपने किसी के ऊपर रेड कर दिया, मान लीजिए सर्च मतलब रेड, इसे अलग शब्दों में रेड कहा जाता है, आपने किसी के ऊपर रेड कर दिया और रेड में अगर आपको कुछ नहीं मिला तो पहले कॉन्सिक्वेंसेस सुनिए। कॉन्सिक्वेंसेस एक, सामने वाला व्यक्ति मानहानि का दावा ठोकेगा और वो अमाउंट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पे करनी होगी।
इसीलिए ऐसे ही मुंह उठा के किसी के ऊपर सर्च नहीं किया जाता। दूसरी बात, सर्च एओ को लग रहा है इसलिए नहीं होता, हायर अथॉरिटीज के पास जाना होता है। हायर अथॉरिटीज अगर इसकी अप्रूवल दे तो जाके आप उस आदमी के ऊपर सर्च कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। और यही वो रीजन है कि हायर अथॉरिटी सब कुछ चेक करेंगे, एविडेंस चेक करेंगे और उसके बाद आपको अप्रूवल देंगे, नहीं तो मानहानि का दावा आएगा और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को मुंह की खानी पड़ेगी। दूसरा, आपकी नौकरियां चल जाएगी, जिसने अप्रूवल दिया, जिसने रेड किया, सबकी नौकरियां खतरे में आ जाएगी, क्योंकि सामने वाला तो सीधा सीधा बोलेगा negligence of duty, negligence of duty के तहत केस ठोकेगा सबके सबके ऊपर और जिंदगी बर्बाद हो सकती है। तीसरा, सामने वाला हो सकता है आपको जेल के एक्सटेंड तक के लेकर के जाए या आपके ऊपर दूसरे पॉलिटिकल पार्टी या अदर लोगों से उसके रिलेशन हो, ऐसे संबंध you know आपके ऊपर लगा सकता है, आरोप लगा सकता है, तो हो सकता है आपको इसके ऊपर you know explanation देना पड़े। कई बार रेड में अगर आपको कुछ नहीं मिला तो उसके लोग भी आपको पकड़ के मारेंगे। हाँ, ये होता है, क्योंकि जब आप रेड मूवी देखेंगे उसकी अगर सच्चाई अगर आपको जाननी हो तो आप देख लीजिएगा, कभी गूगल करके देख लीजिएगा, he was a steel king. And यहां तो बताया नहीं इस मूवी के अंदर में, इस मूवी के अंदर में हीरोइक पिक्चर दिखाया, लेकिन इसके पीछे का फैक्ट ये है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वालों के कपड़े तक उतार दिए गए थे, उन्हें मारा गया था, असॉल्ट किया गया था और कपड़े भी उतारे गए थे। आप सर्च कीजिएगा आपको पता चलेगा, गूगल सर्च कीजिए आपको पता चल जाएगा। हाँ हाँ, पिक्चर में हीरोइक दिखाया गया है, जैसा कि मैंने बोला कि आपकी उसमें कुछ चीजें सही है कुछ चीजें गलत है, तो हाँ हीरोइक बहुत अच्छे से दिखाया गया है, पर आपने वो चीज देख लेना। बट फैक्ट ये है कि सर कपड़े भी उतारे थे और लोगों ने मारा भी था बहुत, क्योंकि वो उस एरिया के बाहुबली थे। तो ये थे कुछ साइड इफेक्ट सर्च अगर सक्सेसफुल नहीं हुआ तो। अब जब सर्च सक्सेसफुल होता है तो इसके पहले क्या होता है? क्या सर्च हो जाता है डायरेक्ट? नहीं, सबसे पहले होता है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना। इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के कई सोर्सेज है, ऐसे ही आदमी पे नहीं सर्च किया जाता, इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है। इंफॉर्मेशन कैसे कलेक्ट होती है सर? सबसे पहला, हो सकता है इस असेसी के ऊपर पहले कभी असेसमेंट्स हुए हो, तो असेसमेंट्स के बेसिस पे you know आपके क्या होते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है। दूसरा दूसरा इस असेसी के खिलाफ किसी दूसरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में कई ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं, वहां से पता चलता है। तीसरा, SFT, statement of financial transactions. अगर असेसी एक लिमिट के ऊपर ट्रांजैक्शन करता है तो हर दूसरा असेसी जहां पे ये ट्रांजैक्शन किया है, लेट्स से बैंक के थ्रू या इन्वेस्टमेंट किया है, तो उन लोगों की जिम्मेदारी होती है कि आप तक के इंफॉर्मेशन पहुंचाए। आप मतलब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। यस, अगर आप कभी आपने ध्यान दिया होगा, एक लिमिट के ऊपर आप अमाउंट डिपॉजिट करते हैं या आपकी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री होती है, so on and so forth, आपसे पैन नंबर लिया जाता है, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन रिपोर्टेबल ट्रांजैक्शन बनते हैं और इन सब की रिपोर्ट जाती है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट फिर क्लोजली नजर रखता है कि आखिर ये आदमी के पास इतना पैसा आ कहां से रहा है।
इस बात पे भी ध्यान रखा जाता है। तो इंफॉर्मेशन पाने के कई सोर्स हैं। सबसे पहले इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है, एक असेसमेंट के थ्रू इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है, दूसरा एसएफटी के थ्रू इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है, तीसरा किसी और का असेसमेंट कर रहे थे उस असेसमेंट के अंदर में इस असेसी के बारे में पता चला, यहां से इंफॉर्मेशन मिलती है। चौथा, आपके पैन के अगेंस्ट में या आधार के अगेंस्ट में, आप जहां जहां जाते हैं आज पैन या आधार देना होता है, इसके अगेंस्ट में क्या होता है, स्ट्राइक होता है। Yes, there is a process, striking process होता है, उसके थ्रू इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है। रिसेंट एमओयू जो 2020 में लाए गए हैं सेबी एंड सीबीआईसी के साथ, सीबीडीटी का क्या हुआ है, एमओयू साइन हुआ है for exchange of information. Google पे जाके देखिएगा ये एमओयू साइन हुआ है। यस, सेबी के साथ भी ये इंफॉर्मेशन का एमओयू साइन हुआ है और साथ साथ में सीबीआईसी, मतलब अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को आपके हर शेयर ट्रांजैक्शन के डिटेल्स भी मिल जाएंगे जब जब भी उनको लगे। साथ ही साथ में आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस, जीएसटी में आपने क्या सेल्स दिखाया है, क्या नहीं दिखाया है, कितना क्रेडिट लिया है, कितना नहीं लिया है, उसके डिटेल्स भी मापदंड यहां से मिल जाएंगे, राइट। तो इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो सकती है। तो सबसे पहले सेक्शंस आते हैं, इंफॉर्मेशन आपसे कलेक्ट की जाती है, इस इंफॉर्मेशन को एनालाइज किया जाता है और चेक किया जाता है कि कुछ छोटा है या बहुत बड़ा कुछ मिल सकता है। छोटा होगा 147 करके खत्म कर देते, उस टैक्स को लेकर के आ जाते। लेकिन अगर असेसमेंट यू नो इंफॉर्मेशन चेक करते वक्त पता चल रहा है कि इस, ये तो बहुत बड़ा मगरमच्छ है, ये तो बहुत बड़ा आसामी है जो कई सालों से टैक्स इवेड कर रहा है, फिर उसके ऊपर सर्वे किया जाता है। 131 में आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है। 133 के अंदर में आपसे इंफॉर्मेशन, सॉरी 131 में पावर रखते हैं, 133 के अंदर में इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है। यस, साथ ही साथ में 133 ए, ये अगर इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो गई तो एक बार फिर फिजिकली भी जाकर के आते देखने के लिए कि ये बंदे का सही में ट्रांजैक्शन कैसा है। You know आदमी लगाए जाते हैं। हाँ, जैसे आपने वो देखा होगा ना क्राइम पेट्रोल, किसी बंदे को पकड़ने के लिए उसके पीछे गवाह लगाए जाते हैं, ठीक उसी तरीके से सूरत का एक केस बताता हूं सर आपको। सूरत का एक केस आपको अगेन गूगल पे देखने को मिल जाएगा, जहां पे रेड मारने से पहले एओ ने, मतलब खुद ऑफिसर ने, इनकम टैक्स ऑफिसर ने एक भिखारी बन के 30 दिन तक ऑब्जर्व किया था उस दुकान वाले को। It was a diamond merchant. 30 दिन तक भिखारी बन के ऑब्जर्व किया था सिर्फ और सिर्फ उसके दुकान के सामने बैठ करके कि ये किस तरीके का ट्रांजैक्शन करता है और क्या करता है, और यू नो जिस तरीके से कच्चे माल का पकड़ा या छोड़ा जाता है वो सारी चीजें सारा सारा। और जिस दिन एक बड़ा कंसाइनमेंट रिसीव होने वाला था ठीक उसी दिन रेड मारा। तो ऐसा ही होता भी है, सर्वे होता है, सर्वे के तहत आपके इन, आपके प्रीमाइसेस के ऊपर इनकम टैक्स के ऑफिसर्स आते हैं, आते हैं सारी चीजें चेक करते हैं, स्टॉक कितना है, इन जनरल सेल्स कितना होता है, कैश कितना होता है, सारी चीजें चेक करते हैं। उस तक कुछ नहीं किया जाता, सिर्फ आएंगे इंक्वायरी करेंगे। कई बार कस्टमर बन के आते हैं, हाँ कई बार कस्टमर बन करके आते हैं और फेक परचेस किया जाता है ताकि आप किस तरीके के ट्रांजैक्शन कर रहे हैं ये पता चल जाए।
कई बार, और अलग-अलग तरीके होते हैं सर, हर बार मतलब आप जब भी रेड की कहानी सुनेंगे तो बिल्कुल नई तरीके की कहानी होगी और बिल्कुल अलग तरीके का माहौल के अंदर में किया गया होगा। हालांकि रेड एक ऐसी चीज है जिसमें हाई प्रोफाइल लोग इन्वॉल्व होते हैं, इसीलिए ये केसेस बहुत ज्यादा बाहर नहीं आते, दबा दिए जाते हैं साहब, बिल्कुल दबा दिए जाते हैं, इसीलिए बहुत ज्यादा बाहर नहीं भी आते। तो सबसे पहले आपके पास पावर है, ऐसा 131 कहता है। 133 के तहत इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, सर्वे किए जाते हैं, और सर्वे करने के बाद अगर सारी चीजें आपको लगी कि सब कुछ है तो फिर होता है सर्च, फिर होता है सर्च। इसीलिए थर्ड पार्ट पे आता है सर्च। सर्च के अंदर में क्या किया जाता है जरा ये देखिए, और कुछ बातें आपको यहां पे सर्च से रिलेटेड जाननी जरूरी है। आज जब आप मूवी देखेंगे तो इन बातों को ध्यान दीजिएगा। पहला, सर्च जो होती है ये किसी निर्धारित दिन पे होती है जो ऑर्डर में लिखा होता है। ऑर्डर किसके पास से आता है? हायर अथॉरिटीज के पास से आता है। सर्च जनरली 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 तभी होती है जब इसके पहले असेसी के ऊपर असेसमेंट हो गए हो, ताकि इंफॉर्मेशन और ज्यादा पुख्ती हो जाए। हालांकि जरूरी नहीं है कि इसके पहले आपके ऊपर असेसमेंट हो ही, राइट। उसके बगैर भी अगर कभी भी डिपार्टमेंट को शक हो गया that there is a huge tax evasion, तो फिर 133 लाया जा सकता है। सर्च जो की जा सकती है ये किसी भी प्रीमाइसेस पे की जा सकती है, एनी प्रीमाइसेस, एनी प्रीमाइसेस, इस वर्ड के ऊपर फोकस कीजिए। सर्च जो कंडक्ट होती है ये टीम के तहत कंडक्ट होती है। हालांकि ये बातें आपकी किताबों में नहीं लिखी है, पर मैं मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आप सबके साथ शेयर कर रहा हूं। सर टीम जो होती है इसके अंदर में कौन होते हैं? सबसे पहली बात, कुछ बड़े ऑफिसर्स रखे जाते हैं ताकि you know वहां आकर के सामने वाला अपने पावर को यूज ना करे। सर्च ऐसे ही कंडक्ट नहीं होती, सर्च वारंट इशू होते हैं। सर्च वारंट का मतलब क्या है? जो हायर अथॉरिटी है इस सर्च वारंट के साइन करती है कि इस असेसी से रिलेटेड हर प्रीमाइसेस के ऊपर सर्च की जा सकती है। सर्च एक साथ कई ठिकानों पे की जा सकती है, मतलब जितने भी ठिकाने होंगे उन सभी की बातें ऑर्डर के अंदर में लिखी हुई होती है, उन सभी प्रीमाइसेस के ऊपर एक साथ सर्च हो सकती है। सर्च में कितने लोग जाएंगे ये डिपेंड करता है सामने वाला जिसके ऊपर सर्च करने जा रहे हैं उसका वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन कितना बड़ा है और ब्रांचेस कितनी सारी है जो सर्च के अंदर में हो रही है। कुछ और बातें, सर्च के अंदर जब आप जाते हैं तो आप साथ साथ में पुलिस कांस्टेबल्स को भी लेके जाते हैं, जिनमें महिला कांस्टेबल होना भी बहुत जरूरी है। ये किताब में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये सब मैं आपको बता रहा हूं, मेरी किताब में भी नहीं है। क्यों लेके जाते हैं मैं आपको बताता हूं होता क्या है। सर मान लीजिए एक अलमारी है, अलमीरा है, अलमीरा आपको ओपन करने के लिए जाना है। अब क्या होता है पता है, उस घर की महिला सीधा, देखिए घर की महिला या कोई भी महिला देश की, ये हमेशा इनके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है अपने घर को बचाना, अपने घर को, पति को बचाना। अब क्या होता है पता है, कई बार ऐसा हुआ है, इसके लिए ऐसा होता है कि आप जैसे ही वो खोलने जाएंगे, जो भी महिला रहेगी जिसके पास उसकी चाबी होगी या घर की जो ओनर रहेगी, वो सीधा सामने आकर के खड़े हो जाएगी। व्हाट she will do, एक फॉल्स क्लेम, सीधा पल्लू बाजू कर दिया या कपड़े फाड़ दिए, ये ऑफिसर यहां पे मेरे साथ बदतमीजी कर रहा है। अस, रेड गई एक तरफ, पूरा मैटर एक तरफ, वहीं पे आपके झगड़े शुरू, रेड गई एक तरफ। ये सिर्फ और सिर्फ भटकाने की कोशिश है। ऐसे लिए पुलिस कांस्टेबल लेकर के जाते हैं, क्योंकि हाथापाई वाले काम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं करेगा। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाले आके खड़े हो जाएंगे, बोलेंगे साहब प्लीज प्रोसीड, साहब प्लीज प्रोसीड। इसीलिए महिला कांस्टेबल को भी, क्योंकि महिलाओं की चेकिंग सिर्फ महिलाएं करेंगी और पुरुषों की चेकिंग सिर्फ पुरुष करेंगे। तो सर कुछ बड़े ऑफिसर्स को लेकर के जाते हैं, बचे हुए इनकम टैक्स ऑफिसर्स लेकर के जाते हैं, साथ साथ में आप महिला और मेल कांस्टेबल्स को भी लेकर के जाते हैं। मजिस्ट्रेट आते हैं, यस मजिस्ट्रेट आते हैं, या फिर जो फर्स्ट कैटेगरी ऑफिसर्स होते हैं या एक रसूख रखने वाला जो व्यक्ति होता है उस एरिया का, उसे बुला लिया जाता है कि साहब आप आ जाइए, आप आ जाइए। Generally you know government college के प्रिंसिपल या कोई उस कॉलेज के डीन हो गए, या ऐसे ही ए ग्रेड ऑफिसर्स को साथ में बुलाया जाता है एज अ विटनेस कि आप सामने रहिए और आपको भी एज अ विटनेस हम लोग बुला रहे हैं। आप इनकम टैक्स के बिहाफ पे जाते हैं और वहां पे देखते हैं और आपके विटनेस में ही ये सारा काम होता है। उस पर जब you know पूरा कॉपी बनता है, पंचनामा बनता है, तो उस पर आपके भी सिग्नेचर लिए जाते हैं एज अ विटनेस। तो ऐसे एक मजिस्ट्रेट को भी बुलाया जाता है। कुछ चीजें लेकर के जाते हैं, कुछ औजार लेके जाते हैं, उनमें से एक पहला कैश काउंटिंग मशीन लेके जाते हैं जब सर्च करने जाते हैं तो। सर मतलब मैं बोल रहा हूं ना, मैं लकी था जब मेरे को ये सब देखने को मिला, सो दैट मैं आपको ये चीजें बता रहा हूं। कैश काउंटिंग मशीन लेकर के जाते हैं, साथ साथ में you know आपने कभी वो देखा है, uh, अगर कोई मर्डर हो गया, लाश हो गया, तो वो पीली पट्टी लगाते हैं that it's a crime scene should not come, वो लेकर के जाते हैं। व्हाइट कपड़ा और सील लेकर के जाते हैं किसी एरिया को सील करने के लिए, राइट right? इसके बाद में एक वेइंग मशीन लेकर के जाते हैं चेक करने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर गोल्ड मिला तो कितना गोल्ड है वहां पे रखने के लिए, वो चेक करने के लिए लेकर के जाते हैं। यस, पारस पत्थर वगैरह, एक आदमी जिसको इस बात का नॉलेज है is it a gold और नॉट, वो वहां पे होता है। साथ साथ में एक शीट लेकर के जाते हैं, क्या क्या मिला उसकी पूरी रिकॉर्डिंग होती है, बाकायदा सारी चीजें लेकर। ट्रंक्स लेके जाते हैं चीजें रखने के लिए, चीजें रखने के लिए ट्रंक्स लेकर के जाते हैं। साथ साथ में आ, और क्या लेकर के जाते हैं सर, और भी चीजें होती है, जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं तो कुछ औजार, फावड़ा हो गया, सब्बल हो गई जिससे खोदा जा सके, हथौड़ी हो गई, ऐसी कुछ चीजें लेकर के जाते हैं, क्योंकि कटर्स हो गए, चाकू हो गए, कैंची हो गई, ये अपना अपना पूरा मटेरियल वहां पर लेकर के जाते हैं, ताकि वहां पे कुछ भी काटना पड़ सकता है, कुछ भी निकालना पड़ सकता है, किसी एरिया में भी जाना पड़ सकता है, तो ये सारी प्लस साथ साथ में कुछ सेफ्टी की चीजें भी वो लोग लेकर के जाते हैं। Not talking in that sense but talking in a good sense कि वो लोग लेकर के जाते हैं। अच्छा जी, इसके साथ साथ क्या होता है मैं आपको बता दूं, इसके साथ साथ आ, विटनेस के साथ साथ एक और वैल्यूएशन ऑफिसर को भी लेके जाते हैं। वैल्यूएशन ऑफिसर क्या करता है, वहां पे चीजों की वैल्यू को असर्टन करता है टेंटेटिव बेसिस पे जब तक के पॉसिबल हो। याद रखें लॉ के अंदर में रेड चालू करने का कब है ये लिखा है, रेड खत्म कब करने का ये नहीं लिखा है। हाँ, ये एक प्रॉब्लम है, मतलब रेड कब चालू होनी चाहिए इस बारे में लिखा है, रेड कब चालू होनी चाहिए इस बारे में लिखा है। जैसे लॉ में लिखा है आफ्टर सनराइज बिफोर सनसेट, चालू होने का टाइम है, खत्म होने का टाइम नहीं है। तो आपको ऐसा हो सकता है कि रेड कहीं तीन दिन चल रही है, चार दिन चल रही है, ऐसा भी हो सकता है चार दिन कंटिन्यूस रेड हो रही है। तो ये होता है क्योंकि अगर सब्सटेंस मिल रहा है, मिल रहा है, मिल रहा है तो फिर कंटिन्यूस भी होता है, पुलिस बल साथ में होता है सर। जब रेड हो रही होगी, जब रेड हो रही होगी तो सर ना कोई व्यक्ति अंदर आ सकता है ना कोई व्यक्ति बाहर जा सकता है, unless and until there is emergency. कुछ एक्सेप्शंस रखते हैं और वहां जो अथॉरिटी होती है वो इसके आगे का डिसीजन देती है। ना कोई अंदर आ पाएगा, काम वाली बाई ये वो कुछ नहीं, सबको बोलते हैं ओके टाटा बाय बाय, अभी कोई नहीं। इनफैक्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट या उसका एडवोकेट भी नहीं जा सकता, उसको बोला जाता है बेटा सब बाहर, रेड कंप्लीट होने दो, उसके बाद आपको जो करना है आप करना, इस टाइम पे यहां आके कोई बीच में बकबक नहीं चलेगी। समझ में आ रही है बात? तो आप सिर्फ बाहर जाकर के खड़े रह सकते हो, या तो आप शांति से बोलो भैया कंप्लीट कर लो, जो होगा बाद में देखेंगे। जब रेड करने के लिए अंदर जाता है सबसे पहले वारंट दिया जाता है कि ये देखिए सर वारंट है, नहीं तो सामने वाला ये बोलेगा चल बेटा मेरे को भी पहले कानून पता है, चल पहले वारंट लेकर के आप फिर देखेंगे। उसको तुरंत जाकर के एक वारंट की कॉपी दे दिया जाता है और उस वारंट की कॉपी पे साइन किया जाता है कि हाँ हम अब रेड इनिशिएट कर रहे हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद घर के हर व्यक्ति को क्लियर कट इंस्ट्रक्शन होती है, आप सभी लोग एक जगह पे आकर के बैठ जाइए, राइट, हमको जब जब भी लगेगा हम आपको लेकर के चलेंगे। दूसरी बात, रेड चालू करने से पहले सामने वाला खुद होकर के बोल देता है कि सर आप हमारे, मुझे और मेरे सारे ऑफिसर को चेक कर सकते हैं कि हमारे जेब में कुछ नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि बाद में विफल ना हो, इसीलिए कुछ गोल्ड, कुछ एक्सेसरीज या कुछ चीजें हम नहीं जेब में छुपा के लाई हो ताकि मानहानि का दावा ना आए। इसीलिए सामने वाले को बोला जाता है कि सर आप एक काम कीजिए, मैं और मेरी पूरी टीम को आप अभी ही चेक कर सकते हैं अगर आपको करना है तो, बराबर है। उस टाइम पे भी महिला महिलाओं को और पुरुष पुरुष को चेक करेंगे। दूसरा, साथ साथ में सबको बोला जाता है एक जगह आओ, एक जगह आकर के बैठ जाओ, बराबर है। सभी से उनके मोबाइल डिवाइस और जितने घर में कम्युनिकेशन डिवाइस है उसे तुरंत हटा दिया जाता है। फॉर एग्जांपल लैंडलाइन, लैंडलाइन से कनेक्शन निकाल के बाहर कर देंगे, मोबाइल का कनेक्शन, मोबाइल सारे एक तरफ ला देंगे, बंद नहीं करते, बंद नहीं करते, साइलेंट कर देते, बहुत ज्यादा बज रहा होगा तो बोल देते बंद कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, रेड चल रही है, जो होना है हो जाएगा, इमरजेंसी गई तिल लेने, वहां पे सब बंद कर दीजिए। इनफैक्ट बच्चा अगर बाहर भी जा रहा है, लेट्स से उसका स्कूल है, एग्जाम है, जाने देते हैं, पर फिर उसके पूरे बैग की चेकिंग होती है। हमारे क्लाइंट के केस के अंदर में बच्चे के स्कूल बॉक्स की भी चेकिंग हुई थी कि भैया इसमें कहीं डायमंड का सेट वेट कुछ डाल के निकालना लेके जाए, देख लेते छोड़ देते कि भैया ठीक है जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सारे कम्युनिकेशन डिवाइस को लाया जाता है, लैपटॉप्स जितने भी होंगे, डेस्कटॉप्स जितने भी होंगे, सारों को लेकर के आओ, लेकर के आओ, और सब हम लेकर के जाएंगे जो कुछ भी होगा। जितनी अकाउंट्स की किताबें हैं जिनमें हिसाब लिखा होगा वो सब पकड़ा जाता है। कहीं पे भी आपको लग रहा है कि कुछ चीजें खोद के निकालनी चाहिए, बिल्कुल खोद करके निकाली जा सकती है। किसी ने ज्यादा मचमच किया तो उसको शांत कराया जाता है, कांस्टेबल है, आप नहीं मारते। पिक्चर में आड़ी टेढ़ी चीज कुछ भी दिखाया जा सकता है, यहां नहीं होता। स्पेशल 26 भी आपने देखी होगी, बराबर है, पर उसमें भी कुछ चीजें गलत बताई हुई है, मैं आपको बताऊंगा समय के साथ साथ। इसके बाद क्या होता है, लेट्स से घर के अंदर से कैश निकला, ये कैश को कलेक्ट करके लाते, जिधर भी निकला निकाल के लाया, रखा जाता है। सामने के सामने मजिस्ट्रेट बैठे हुए होते हैं या जो ए ग्रेड ऑफिसर होते हैं वो बैठे हुए होते हैं, घर के ओनर बैठे हुए होते हैं, उनके सामने एक एक रुपया गिना जाता है कैश मशीन में डाल के। वहां पे बैठ के कैश मशीन में डालते, धनाधन धनाधन गिनते, और एक आदमी सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड करता रहता क्या क्या मिला है। आई होप अब आप समझे कि क्यों ये सब लेकर के जाते हैं, समझ में आई बात। फिर कुछ गोल्ड मिला, गोल्ड को लाया, तुरंत वेट किया, कितने किलो गोल्ड है, कितने किलो चांदी है, डायमंड्स क्या है, कैसे हैं, एक आदमी को लेके जाते हुए चेक करते कितने कैरेट का है, क्या है, सारी चीजें धन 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 लिखे जाते। प्रॉपर्टी के पेपर आए, ला रे भाई। कई बार अब ऐसा भी होता है कि जेरोक्स मशीन या प्रिंटिंग मशीन भी तुरंत वहां पर पे लेकर के जाते हैं। हाँ, छोटा जेरोक्स मशीन या प्रिंटिंग मशीन लेकर के जाते हैं कि भैया आ जा, यू नो सब कुछ कंसिडर करेंगे तेरे इसमें, तो वो भी चीजें होती है। सर इसके बाद क्या होता है, सब कुछ एक एक चीज कवर करके लेके आते हैं। रेड के दौरान कई यू नो एक्सप्लेनेशन भी मांगे जाते हैं, अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग जगह लेकर के जाते हैं, राइट। आप रेड मूवी में ये देखेंगे और बोला जाता है ये ऐसा ऐसा ट्रांजैक्शन हुआ था, तेरे को क्या लगता है, और उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाता है, हर व्यक्ति का अलग स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाता है। रेड के दौरान आपसे कुछ नहीं हो, आपको हम हर चीज यहां से अब उठा करके लेके जाएंगे। स्टॉक इन ट्रेड को छोड़ करके, स्टॉक इन ट्रेड को छोड़ करके हर सामान आप उठा करके लेके चल जाते हो। सीजर होता है, सीजर मतलब पूरा पैक किया जाता है और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट यहां से लेकर के चले जाता है, बराबर। जाने से पहले कुछ चीजें होती है, जाने से पहले जो कुछ मिला है, अगर आपका रेड खत्म हो गया तो जितना जो लिखा था क्या क्या मिला क्या क्या नहीं मिला, इसे हम कहते हैं पंचनामा। हाँ, ये एक स्लैंग वर्ड है पंचनामा, राइट। इसे ऑथराइजेशन फॉर सर्च भी कहा जाता है। पंचनामे पे मजिस्ट्रेट का साइन लिया जाता है, दो विटनेस का साइन लिया जाता है, जिसके घर पे रेड हुई उसका साइन, जिसने कंडक्ट किया उसका साइन, ये सारे विटनेस के साइन लिए जाते हैं। इसका एक कॉपी तुरंत सामने वाले को पकड़ा दिया जाता है, लीजिए साहब ये ये आपके घर से मिला है, ऑथराइज्ड है, साइन स्टैम्प स्टीम्प होता है, सारी चीजें लेकर के चले जाते हैं। सर तो क्या ये कभी वापस नहीं आता? गलत, ये तो सिर्फ रेड हुई है। अब रेड के बाद चालू होता है पूरा गेम असेसमेंट का। ड्यूरिंग द रेड आपको किसी से कुछ कहने को नहीं मिला, मतलब आप कहेंगे अरे ये ये सेट मेरा नहीं था, ये तो मेरी सिस्टर का था, वो यहां पे रख के गई थी। प्रिजम्पशन 292 सी, ये वो सेक्शन है, यहां पे देखिए 292 सी, ये वो सेक्शन है जो कहता है रेड या सर्वे के दौरान जो कुछ मिला ये आपका माना जाएगा।
सर पर ये तो मेरी बहन का है। देखेंगे आज आपके घर पे मिला, ऐसी कौन सी बहन है जो अपना गोल्ड डायमंड का सेट आपके यहां छोड़ करके जा रही है? ऐसी बहनें हमको तो कभी नहीं मिलती, उल्टा लेके जाती है चुड़ैल कहीं की। तो द पॉइंट इज, जो मिला सब आपका है, बाद में एक्सप्लेनेशन दे देना। यहां से जैसे उठा करके लेके जाते, यहां से आपके असेसमेंट शुरू होते and now the assessment is 153A and 153C। 153A कहता है कि जिसके घर पे रेड हुई उसके ऊपर असेसमेंट। इस असेसमेंट के दौरान क्या होता है, अगेन आपको एक लव लेटर भेजा जाता है और बोला जाता है चलो बेटा रिटर्न भरो। अब रिटर्न, हाँ, 153A के तहत पिछले 6 असेसमेंट ईयर के मैंडेटरी रिटर्न भरवाए जाते हैं। अब ये रिटर्न आपसे क्यों भरवाए जा रहे हैं? एक तरीका है अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देने का, ताकि अब तो आप डिनाई नहीं कर सकते कि कोई आप ही के घर पे मिला है ये सारी चीजें। आप अपने पिछले 6 साल के रिटर्न भरिए। आप 6 साल के रिटर्न भरते हैं और जैसे ही आप रिटर्न भरते हैं इसके बाद आपको 143 सबसेक्शन 2 का एक नोटिस आता है और आपके ऊपर असेसमेंट शुरू की जाती है। आपके ऊपर असेसमेंट शुरू की जाती है। इसके बाद 143(2 तो आपको याद ही होगा, आपको किसी पर्टिकुलर दिन पे बुलाया जाएगा और अब हर एक चीज का धीरे धीरे एक्सप्लेनेशन चालू करते हैं। पहला एक्सप्लेनेशन, आपके घर से 22 करोड़ रुपए कैश मिले हैं, काइंडली एक्सप्लेन ये आया कहां से है। दो बातें होंगी, आपने एक्सप्लेन किया, एक्सप्लेन नहीं किया। अगर आपने एक्सप्लेन कर दिया तो ठीक है, अप्रोप्रिएट हेड में एडजस्ट किया जाएगा। अगर आप एक्सप्लेन नहीं कर पाए या जो एक्सप्लेनेशन दिया वो एओ के समझ में नहीं आया तो वो सेक्शन 69 लगाता है आप पे। आइए 69 पढ़िए, आपको समझ में आएगा। Section 69, unexplained investment, unexplained money, unexplained expenditure, ये सारी चीजें अनएक्सप्लेन्ड में डाल देता फिर वो कि असेसी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया या जो असेसी का एक्सप्लेनेशन है ये एक्सप्लेनेशन सही एक्सप्लेनेशन नहीं है, स्ट्रेट डाल दिया जाता है और आपकी इनकम को असेस किया जाता है, आपका टैक्स निकाला जाता है। असेसमेंट के दौरान आप कहते हैं सर मैं आपको तब भी बोल रहा था, मैं अब भी बोल रहा हूं, ये मेरा नहीं है, मेरी सिस्टर का है। सिस्टर का है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सिस्टर के ऊपर असेसमेंट चालू होगी 153C, जिसके ऊपर रेड हुई 153A। आपने बोला ये मेरा नहीं है, ये मेरे दोस्त का है, ये मेरी बहन का है, ये इसका है, ये उसका है, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसकी भी असेसमेंट हम ओपन करेंगे 153C। मतलब गलत करने वाला भी फंसेगा, इसने जिसका नाम लिया उसकी भी असेसमेंट ओपन हो जाएगी 153C के अंदर। हेंस दो असेसमेंट होती है, 153A, 153C। और ये असेसमेंट कब तक खत्म होगी, इसका टाइम लिमिट लिखा है 153B में। ये असेसमेंट कब तक खत्म होगी, इसका टाइम लिमिट लिखा है 153B के अंदर में।
असेसमेंट की जाती है और असेसमेंट करने के बाद आपका फाइनल टैक्स निकाला जाता है। दो बातें होंगी, ये फाइनल टैक्स आपने पे किया, ये फाइनल टैक्स आपने पे नहीं किया, बराबर। फाइनल टैक्स आपने पे कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं, जितना असेट्स आपका सीज किया था ये रिलीज कर दिया जाता है। याद आ रहा है हम सर्च में चीजें उठा के लेके आ गए थे। आपने अगर बकाया टैक्स पे कर दिया कोई प्रॉब्लम नहीं, लीजिए आपके असेट, खुश रहिए, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। अगर आप बकाया टैक्स पे नहीं करते अलॉन्ग विद द पेनल्टी, क्योंकि पेनल्टी आएगी अंडर रिपोर्टिंग और मिस रिपोर्टिंग की, हाँ पेनल्टी आएगी अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग की, तो ऐसे केसेस में, ऐसे केसेस में क्या किया जाता है, आपके जो असेट है उसे सेल किया जाता है। हाँ ये आएगा 132B application of seized assets, कि आपके जो असेट सीज किए गए हैं इसको अब अप्लाई किया जाता है। अब आपके असेट बेचा जाता है, पैसे लिए जाते हैं, इनकम टैक्स अपने पूरे सेटलमेंट करता है और उसके बाद बचा हुआ असेट या पैसा आपको वापस कर दिया जाता है। इतना बड़ा मैकेनिज्म है सर, इतना बड़ा मैकेनिज्म है सर। एक आदमी पे कितने बार रेड हो सकती, कहीं कोई चीज नहीं लिखी हुई है। इनफैक्ट हर साल भी हो सकती है, यस, हर साल भी हो सकती है, yes. There is a person in Chhattisgarh, मैं उसका नाम नहीं बता सकता because of my other obvious reason, आप लोगों ने ऑडिट पढ़ा ही होगा। हर टू इयर्स में उस बंदे के ऊपर रेड हो जाती है, उसके ट्रांजैक्शन ही इतने स्ट्राइक करते हैं हर टू इयर्स में, और कुछ ना कुछ मिलता ही है, पर वो आदमी भी बाज नहीं आता, डिपार्टमेंट भी बाज नहीं आता। सर्च कीजिएगा, छत्तीसगढ़ का एक बहुत बड़ा व्यक्ति है, हर साल रेड हो सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहां इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सर शक आया रेड हो सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। साहब हम तो उस देश के अंदर में रहते हैं जहां फाइनेंस मिनिस्टर के यहां भी रेड हो गई, पी चिदम्बरम साहब ईडी के अंदर में फंसे हुए, फाइनेंस मिनिस्टर रहे थे एक टाइम के ऊपर, काफी रुतबा, उनके यहां भी रेड हुई। तो सर ये आप छोड़ दीजिए कि किसके यहाँ हो सकती है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट किसी को स्पेयर नहीं करता, चाहे आप फाइनेंस मिनिस्टर ही क्यों ना रहे हो। ईडी के केस के अंदर में फंसे, इनकम टैक्स के केस के अंदर में वो और उनके लड़के को फंसाया गया, तो सर ये होता है, ये होगा ही। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट किसी को स्पेयर नहीं करता। और इन सेक्शंस के अंदर में जो पावर दी है ये ह्यूज पावर है, एकदम क्रू, मतलब क्रूअल पावर जिसे मैं बोल सकता हूं ना, एकदम क्रूअल पावर है। आप पढ़ के देखोगे ना, एकदम क्रूअल पावर है। सर्च सर क्या सिर्फ बिल्डिंगें सर्च की जाती है? नहीं, एनी प्लेस। मान लीजिए आपका एक यॉट है, आप बहुत अमीर है, आप अंबानी है, समझ में आ रही है, यॉट है, सर्च किया जा सकता है। शिप है आपकी, सर्च किया जा सकता है। वेसल है आपका, सर्च किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर्च किधर भी हो सकता है।
मान लीजिए कोई लॉक है, ब्रेक किया जा सकता है, पहले आपसे प्यार से चाबी मांगते हैं, चाबी आपने नहीं दी, ब्रेक किया के निकाल सक-, निकाल सकते हैं। सर मान लीजिए मैंने पैसा, आप लोगों ने कभी सुना है पैब्लो एस्कोबार के बारे में? अरे साहब, मतलब जिसको पसंद है पाब्लो एस्कोबार, आप लोगों ने देखा होगा तो सर आप मेरे से कोइंसाइड कर दे, मैं मतलब फैन हूं सर उस आदमी का, आदमी का ही फैन हूं। आप लोगों ने अगर अभी तक के देखा होगा या नहीं देखा होगा, मनी हेस्ट भी आप लोगों ने देख लिया होगा मैं उम्मीद करता हूं। तो सर बिल्कुल उसी तरीके की पाब्लो एस्कोबार की सीरीज सर जरूर देखना, बहुत मजा आएगा, बराबर है। पाब्लो एस्कोबार एक ड्रग डीलर थे एंड, uh, मतलब मेरे को वो निगेटिव कैरेक्टर बहुत पसंद है, I don't know because money involve, तो अपना इंटरेस्ट वैसे ही आ जाता है, right. So, he was a drug dealer, और अगर आप उनकी स्टोरीज सुनोगे ना एक से एक, या आप वो सीरीज देख लोगे तो आपको मजा आ जाएगा। नेटफ्लिक्स पे है आई गेस, हाँ नेटफ्लिक्स पे है, तो एक बार आप वो देख लीजिए सर, अलग लेवल का, मतलब आदमी ने पूरा गंद मचा रखा था, इतना पैसा कि करीब ढाई हजार डॉलर पर मंथ के सिर्फ रबर बैंड लगते थे पैसे बांधने के लिए। इतना पैसा ड्रग से कमाया, इतना पैसा। पैब्लो एस्कोबार सर जरूर सर्च कीजिए, और मतलब नहीं देखा होगा ना आपको सर, मेरे मतलब मेरे को एकदम आप नाम रखोगे सर क्या बताया चीज बताइए, पैब्लो एस्कोबार। ऐसे ह्यूज, अ, जिनके ये होते हैं, सारी चीजें कवर होती है, पावर है, अथॉरिटी है, बहुत सारी चीजें हैं। अच्छा जी सर, सर मुझे एक और बात जाननी है, आ, क्या इन सेक्शंस के अंदर में ये भी पावर है कि, अ, यू नो ऐसा भी होता होगा कि सर्च कहीं किसी के यहाँ कंडक्ट किया, खिला पिला करके केस खत्म कर दिया? 99.9% चांसेस है नो, क्योंकि जब रेड की बात आती है तो मैटर बड़े ऊपर तक जाता है। जब रेड की बात आती है तो मैटर बहुत ऊपर तक जाता है, और इतने ऊपर तक जब मैटर जाता है तो पॉसिबल नहीं है, और इतने सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं रेड के अंदर में तो सबको भी अमाउंट देना पॉसिबल नहीं है। हाँ, हालांकि आप रेड मूवी देखेंगे आज तो आपको दिखेगा कि वो सबको बोलता है मैं सबको इतने इतने अमाउंट दे दूंगा, logically speaking not possible. Sir guns वगैरह लेके जाते हैं, आप क्यों लेके जाएंगे सर, कांस्टेबल है ना, आप नहीं लेके जाते, जो है वो लेकर के जाते हैं। तो ऐसी कई चीजें हैं, आप देखेंगे इस सेक्शन के अंदर में सभी का एक मोटा मोटी तौर पे मैंने आपको रेफरेंस दे दिया। कल प्रैक्टिकली आज भले ही टाइम हो गया है, मैं आज आपको थोड़ा सा जल्दी छोड़ रहा हूं as compare to my normal time जितना मैं ले रहा हूं, मैं आपको छोड़ रहा हूं। जा करके आज आप मस्त मूवी देखिएगा, मूवी देखने के बाद कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व कीजिएगा। कल आएंगे, कल मिलेंगे और आप और मैं करेंगे सर्च और रीड, बहुत मजा आएगा। आउटर लाइन मैंने आपको दे दी, कल इसका डिटेलिंग करेंगे sir. Done done, thank you so much, bye बोलो बच्चों।